Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके और हमारा नाम रोशन कर सकें। सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी, आप सुनेंगे अपनी शिप्रा मैम की जबानी। और आज हमें क्या पढ़ना है वो पीछे देख के आप समझ गए होंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं पॉलिनेशन के बारे में। मैम पॉलिनेशन क्यों पढ़ा रही हो? अरे भैया, इसके लिए हम लोगों को फिर से उसी वही कहानी पढ़नी पड़ेगी। इस चैप्टर में, चैप्टर नंबर टू में, class 12th Biology में पहली चीज जो हमने कंप्लीट की वो था फ्लावर, ठीक है। फ्लावर के बाद हमने कंप्लीट किया माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, ठीक है। क्या कंप्लीट किया हम लोगों ने बच्चों? माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। हम लोगों ने कंप्लीट किया पोलन ग्रेन, ठीक है। हम लोगों ने कंप्लीट किया और क्या बच्चों बोलो मेरे साथ, स्टेमन। इसके बारे में ये दूसरा टॉपिक था, डन है। उसके बाद हम लोगों ने कंप्लीट किया मेगास्पोरोजेनेसिस, मेगास्पोरोजेनेसिस, ठीक है। और हमने क्या कंप्लीट किया? एम्ब्रियो सैक, ठीक है, एम्ब्रियो सैक। और हमने कंप्लीट किया बच्चों क्या? आपका पिस्टल। ये कहानी हमने लास्ट क्लास में पढ़ी। हमने सब बना लिया है, पर अभी हम फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप फर्टिलाइजेशन करना चाहते हैं तो आपको करना पड़ेगा पॉलिनेशन, ठीक है। आपने मेल बना लिया, आपने फीमेल गैमेट बना लिया, भैया इस प्रोसेस से आप क्या बनाते हो? इससे मैम हम बनाते हैं फीमेल गैमेट। इससे हम क्या बनाते हैं मैम, बोलो मेरे साथ, इससे हम बनाते हैं मैम फीमेल गैमेट, ठीक है। और इससे क्या बनाते हैं, बोलो मेरे साथ, ठीक है, बोलो मेरे साथ, जय हिंद, ठीक है, मेल गैमेट। अब हमने बना तो लिया है मेल एंड फीमेल गैमेट, पर कहानी ये है कि क्या ये अपने आप ही फर्टिलाइजेशन हो कर लेंगे, क्या इनके पास कोई अंतरात्मा है? तो फर्टिलाइजेशन कराने से पहले हमको कराना पड़ेगा पॉलिनेशन। आइए देखते हैं पॉलिनेशन क्या होता है। देखो देखो बच्चों, पॉलिनेशन का सिर्फ और सिर्फ मतलब पता है क्या है? पॉलिनेशन का मतलब ये होता है कि हमें किसी भी तरीके से पोलन ग्रेन को स्टिग्मा के ऊपर लैंड कराना है, ठीक है। जैसे मान लो ये अपना एक, ये है अपना कोई एक पौधा है, ठीक है, जिसके ऊपर यहाँ पर कोई एंथर लगा हुआ है, ठीक है। सपोज that यहाँ पर कोई एंथर लगा हुआ है। अब ये एंथर बच्चों क्या प्रोड्यूस कर रहा है? बहुत सारे पोलन ग्रेन प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। ये बहुत सारे भूतिया बोट को देखो कैसे पगला रहा, लाल काला हरा नीला, यहाँ ये बहुत सारे पोलन ग्रेन प्रोड्यूस कर रहा है। अब यहाँ पर एक पिस्टल बैठा हुआ है और वो गाना गा रहा है, पंछी बन उड़ के फिरो मेरे सजन के इंतजार में। और ये जो है ये है इसका स्टिग्मा, ठीक है। सो दिस इज व्हाट मेरे बच्चों, ये है इसका स्टिग्मा। यहां से ये पोलन ग्रेन आए और यहां पर लैंड हो जाए, दिस इज द पॉलिनेशन, ठीक है। सो Landing of, landing of, I hope कि मेरी वाहियात राइटिंग, हैंड राइटिंग आपको समझ में आ रही होगी। लैंडिंग ऑफ, ठीक है, landing of pollen grain, pollen grain from, from anther, anther to stigma of female by various means, means called pollination. ठीक है, I know मेरा हैंडराइटिंग थोड़ा अजीब है, पर आप समझो क्योंकि मैं अलग-अलग लिखने की कोशिश कर रही हूँ। समझे आप क्या है पॉलिनेशन? पॉलिनेशन वो प्रोसेस है जिसमें हम एंथर से पोलन ग्रेन को उठाकर किसी भी माध्यम से, वाटर से, अ, अपने आप, हवा से, अ, मधुमक्खियों से, किसी इंसेक्ट के पंजों पे चिपक कर उसके थ्रू आपको स्टिग्मा में पहुंचा देते हैं। So this is the pollination. Done है, बस इतना ही है पॉलिनेशन। अब आओ, पॉलिनेशन अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं, ठीक है। Pollination, there are N number type of pollination, ठीक है। ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूँ मैं, टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन बताती हूँ, पर उसके बाद फिर उसके बाद मैं आपको एक कंसेप्ट बताती हूँ। पॉलिनेशन समझ गए, आपको पोलन ग्रेन ले जाना है और स्टिग्मा के ऊपर लैंड करा देना है, बस समझ में आई बात। This is pollination, done हो गई इतनी बात। आपको क्या करना है बच्चों, आपको पोलन ग्रेन लेके जाना है और स्टिग्मा के ऊपर लैंड करा देना है, डन। अब इसके अलग-अलग टाइप हो सकते हैं, जैसे कि सबसे पहला टाइप जो हम डिस्कस करेंगे इस क्लास में वो है ऑटोगैमी, ठीक है। सबसे पहला टाइप जो हम डिस्कस करेंगे इस क्लास में वो है ऑटोगैमी। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे जाइटोनोगैमी, ठीक है, इसके बारे में। और थर्ड हम डिस्कस करेंगे जीनोगैमी के बारे में, जीनोगैमी, ठीक है। सो ये तीन टाइप के पॉलिनेशन हम आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। पर हमें इन तीनों पॉलिनेशन को डिस्कस करने से पहले एक कंसेप्ट को लर्न करना जरूरी है। जब तक हम कंसेप्ट लर्न नहीं करेंगे हमको कभी भी नहीं समझ में आएगा, ठीक है। अब आपको मैं एक, आ, कंसेप्ट सिखाती हूँ, बीमो, ठीक है। बीमो याद रखिए। मैम ये क्या है, है? बीमो का मतलब होता है जो बाइसेक्सुअल है, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, मोनोशियस कहते हैं, मोनोशियस। बाइसेक्सुअल का क्या मतलब होता है? बाइसेक्सुअल का मतलब होता है male and female, male and female remain in, remain in same body. समझ आई बात? क्या बोला मैंने? बीमो, बीमो, बीमो याद रखिएगा, बीमा, बीमा नहीं याद रखना है हमको, बीमो याद रखना है। बीमो का मतलब, बीआई का मतलब है बाइसेक्सुअल और एमओ का मतलब है मोनोशियस। सो आपको ये बात याद रखनी है, बीमो का मतलब है बाइसेक्सुअल मोनोशियस। जब मेल और फीमेल एक ही बॉडी में रहते हैं या एक ही किसी पार्ट में, जैसे फ्लावर है तो फ्लावर, एक फ्लावर में मेल और फीमेल दोनों पाए जा रहे हैं, तो इसे हम बाइसेक्सुअल या मोनोशियस फ्लावर कहते हैं, ठीक है। दूसरा आपको क्या याद रखना है, यूनिडियो। ओ मैम ये क्या बोल रही हो आप, यूनिडियो ये क्या होता है वो देखो बच्चों मेरे। यूनिडियो का मतलब है यूनिसेक्सुअल और डायोशियस, यूनिसेक्सुअल और डायोशियस। ये क्या बोल दिया, ध्यान से सुनो। जब when, when male and female, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूं मैं, when male and female found in, found in different body, समझ में आई बात? तो अगर मेल फ्लावर अलग है, फीमेल का फ्लावर अलग है, तो इसे हम क्या कहते हैं, यूनिसेक्सुअल और डायोशियस। ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बाई से मोनो याद रखो, बाई से लोग डाई को, बाई सेक्सुअल तो डायोशियस है, नो, इससे याद नहीं रखना। बाई को उल्टा कर दो, बाई को डाई, बाई के साथ डाई को जोड़ना आसान है, पर आपको जोड़ना नहीं है, बाई के साथ मो-, मोनो को जोड़ना है और यूनी के साथ डाई को जोड़ना है, मतलब जस्ट उल्टा कर। बाई के साथ डाई जोड़ने का बहुत मन करेगा आपको, बाई के साथ डाई, बाई के साथ नहीं, बाई के साथ मोनो, यूनी के साथ डाई, ठीक है। अब आओ <coughs> अब आपको कुछ चीजें बताती हूँ, ध्यान सुनो। टाइप्स ऑफ फ्लावर के बारे में बताती हूँ मैं। Types of flower, types of flower, क्योंकि ये कंसेप्ट आपको पढ़ना है। एंड प्लांट, आपको प्लांट और फ्लावर का कंसेप्ट एक सिखाती हूँ, आ जाओ मेरे साथ। ये एक फ्लावर है, समझो बात को, ठीक है। सपोज that थोड़ा अच्छे से और बनाती हूँ उसको, ला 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 ला, ठीक है। ये एक फ्लावर है बच्चों, ठीक है, ये कोई फ्लावर है, मैम हमें तो नहीं दिख रहा, ये थैलेमस है ना, रिसेप्टिकल। अब इस फ्लावर के ऊपर हमारे पास स्टिग्मा ल-, ये लगे हुए हैं आपके स्टेमन, ये स्टेमन लगे हुए हैं, ठीक है। और इसी फ्लावर के ऊपर यहाँ पर लगा हुआ है आपका ओवरी, ठीक है। इसी फ्लावर के ऊपर बच्चों क्या लगा हुआ है आपका ओवरी, मतलब पिस्टल, ठीक है। तो ऐसा फ्लावर, ऐसा फ्लावर जिसमें आपको मेल और फीमेल दोनों पार्ट दिखाई देते हो, ऐसा ये आपका वो है फ्लावर है, ठीक है। ऐसा फ्लावर जिसमें मेल और फीमेल दोनों दिखाई दे, तो क्या कहते हैं उसको, बोलो रे, याद करो क्या बोला मैंने, जिसमें मेल और female remain in the same body. अगर आपको स्टेमिन दिखाई दे रहा है, this is the stamen ना, और आपको यहाँ पिस्टल दिखाई दे रहा है, दोनों सब एक ही फ्लावर में दिखाई दे रहे हैं पिस्टल, ठीक है। अगर आपको स्टेमिन और पिस्टल सेम फ्लावर में दिखाई दे रहे हैं तो ये कौन सा फ्लावर है, बोलो मुझे। मैम ये सीधी सीधी बात है, ये क्या है, बीमो, बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल मोनोसियस फ्लावर है, मोनोशियस फ्लावर है ये, समझ गए। इसमें मेल और फीमेल सेम बॉडी में, ठीक। अब हो सकता है, ध्यान से सुनो, हो सकता है, अच्छा ये प्लांट ये हो गया, अब ये मान लो एक प्लांट है, प्लांट बना दूं यहाँ पे, ये प्लांट है। अब इस प्लांट में, ठीक है, ये देखो, ये तो हो गया फ्लावर की कहानी। ये जो प्लांट है, इस प्लांट में भी तो यही फ्लावर लगे हैं जिसमें मेल और फीमेल दोनों हैं, तो ये प्लांट भी कैसा हुआ रे, ये तो हुई फ्लावर की कहानी, ठीक है, ये इसको मिटाती हूँ, ये तो हुई फ्लावर की कहानी कि इस प्लांट में जो फ्लावर लगा है वो कैसा है, इस प्लांट में जो फ्लावर लगा है वो बाइसेक्सुअल है, पर इस प्लांट में कोई और फ्लावर भी तो नहीं लगा है, इस प्लांट में तो यही फ्लावर लगा है ना, तो ये प्लांट भी कैसा हो गया है, ये प्लांट भी हमारा बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल मोनोशियस हो चुका है। ये प्लांट भी हमारा बाइसेक्सुअल मोनोशियस है। दूसरी कंडीशन देखते हैं। अब अगर ये हुआ एक कंडीशन बच्चों, ठीक है, अब मान लो कि किसी एक हमारे पास, अ, रिसेप्टिकल में सिर्फ और सिर्फ एंथर जुड़ा है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ क्या जुड़ा है, एंथर जुड़ा है। यहां पर हमारे पास एक और थ-, यहां पर हमारे पास मेरे लल्ला एक और थैलेमस है जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या जुड़ी हुई है, ओवरी जुड़ी हुई है, मतलब आपका, अ, पिस्टल जुड़ा हुआ है। तो एक हमारा प्लांट या फ्लावर ऐसा है जिसमें सिर्फ और सिर्फ पिस-, जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या जुड़ा हुआ है, पिस्टल जुड़ा हुआ है, और एक फ्लावर हमारे पास ऐसा है जिसमें सिर्फ और सिर्फ स्टेमन जुड़ा हुआ है। तो ऐसे फ्लावर जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही सेक्स पाया जाता हो, इन्हें हम कैसे क्या कहते हैं बच्चों, ma'am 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 ma'am, इन्हें हम क्या कहते हैं, यूनिडियो, मतलब फ्लावर, यहाँ पे लिखती हूँ, इन्हें हम कहते हैं कौन से फ्लावर बच्चों, इन्हें हम कहते हैं दोनों को ना, इन दोनों को हम कहते हैं यूनिसेक्सुअल। ध्यान से देखो, इन दोनों फ्लावर को हम कहते हैं यूनिसेक्सुअल डायोशियस। ध्यान से देखो, यूनिसेक्सुअल डायोशियस फ्लावर, भूत चढ़ रहे इसको फिर से, है ना, dioecious flower, unisexual dioecious flower, ठीक है, यूनिसेक्सुअल डायोशियस फ्लावर, डन हो गया। यार ये क्यों मर रहा है, डन। आप समझो, अब मैंने एक प्लांट बनाया, ध्यान से समझना, सपोज that कि मैंने यहाँ पर एक प्लांट बनाया, दो प्लांट बनाने मुझे, ये तो फ्लावर की बात हो गई बच्चों, ठीक है, ये मैं दो फ्लावर बना, प्लांट बना रही हूँ, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास ध्यान से देखना, इस डंडी पर, इस डंडी पर जो फ्लावर लगे हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ स्टेमन पाए जा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर जो फ्लावर लगे हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ स्टेमन पाए जाते हैं, और इसी पेड़ में यहाँ पर एक फ्लावर लगा हुआ है जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या पाई जा रही है, पिस्टल पाई जा रही है और कुछ नहीं पाया जा रहा, ठीक है। बहुत ही गंदे बनाया मैंने। एक प्लांट ऐसा है, ठीक है, एक प्लांट ऐसा है जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या पाया जा रहा है, पिस्टल।
ठीक है, यहाँ पर एक प्लांट ऐसा है जिसमें सिर्फ और सिर्फ मेल पाया जा रहा है, ये हो गया आपका एंथर। एक ऐसा ही प्लांट और है जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या पाया जा रहा है, पिस्टल, ठीक है, ये ओके, सिर्फ और सिर्फ पिस्टल, ओके डन। आगे की बात करते हैं, ठीक, ध्यान से सुनो। अब एक ऐसा प्लांट हमको ये समझ में आ गया कि किसी, अगर हमारे पास मेल और फीमेल फ्लावर अलग अलग है, जैसे पपाया में ऐसा होता है, तो हम इसे कहते हैं यूनिसेक्सुअल डायोसियस फ्लावर। पर अगर मान लो बच्चों, अगर मान लो, ध्यान से सुनो, एक ही प्लांट में, प्लांट तो एक ही है, वन प्लांट, ठीक है, ये क्या है बच्चों, वन प्लांट। अगर एक ही प्लांट में मेल फ्लावर अलग हो, ध्यान से सुनो, मेल फ्लावर अलग हो और फीमेल फ्लावर भी अलग हो, ठीक है, मेल और फीमेल फ्लावर अलग अलग हो, तो इस पेड़ में फ्लावर तो अलग अलग है ना, तो इस पेड़ की कहानी में फ्लावर कैसा हो जाएगा बच्चों, flower ma'am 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 flower तो हमारा जो है वो क्या हो जाएगा, फ्लावर हो जाएगा हमारा यूनिसेक्सुअल, यूनिसेक्सुअल, ठीक है जी, इसी को हम क्या कहते हैं, यूनिडी डायोशियस। फ्लावर तो हमारा यूनिसेक्सुअल डायोशियस हो जाएगा। पर प्लांट कैसा होगा बच्चों, प्लांट में तो दोनों दोनों फ्लावर एक ही प्लांट में है ना, तो प्लांट हमारा कैसा हो जाएगा, बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल मोनोशियस। ठीक है, कंसेप्ट क्लियर हो रहा है आपको, ये कंसेप्ट आपको क्लियर हुआ। बीमो से याद रखना कि बाइसेक्सुअल मतलब दोनों सेक्स एक ही बॉडी में। अगर किसी प्लांट में, अगर किसी प्लांट में मेल और फीमेल भले ही अलग अलग फ्लावर में हो, पर है तो वो एक ही प्लांट में, तो प्लांट कैसा हुआ, बाइसेक्सुअल। पर अगर फ्लावर अलग अलग हैं, मेल अलग फ्लावर है, फीमेल अलग फ्लावर है, तो ऐसे फ्लावर क्या हो गए, फ्लावर तो भैया यूनिसेक्सुअल है ना। तो यहाँ पर फ्लावर और प्लांट की कहानी बेटा अलग अलग हो जाती है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो फ्लावर कैसे हैं, यहाँ पर फ्लावर अलग अलग है, तो यहाँ पर भैया मैम फ्लावर तो यूनिसेक्सुअल है, फ्लावर यूनिसेक्सुअल है, यूनिसेक्सुअल को यूनिडियो डायोशियस है, फ्लावर यूनिसेक्सुअल है, कोई टेंशन नहीं है। और प्लांट भी कैसा है, एक प्लांट में फीमेल एक प्लांट में मेल है, तो प्लांट भी कैसा है, यूनिसेक्सुअल है, और क्या है मेरे लल्ला, डायोशियस है। ये कौन से प्लांट का एग्जाम्पल है बताओ मुझे, पपाया तू बता। एग्जाम्पल ऐसे प्लांट और फ्लावर जिनमें मेल और फीमेल फ्लावर अलग अलग होते हैं और प्लांट भी अलग अलग होता है, उसका एग्जाम्पल है पपाया। पपाया, इसीलिए पपाया जो होते हैं उसमें मेल और फीमेल प्लांट अलग अलग दिखते भी हैं और उनको पास पास लगाया जाता है ताकि पॉलिनेशन अच्छे से आसानी से हो सके। इसका क्या एग्जाम्पल है, आ, इसका एग्जाम्पल देखो क्या है, इसको कैसे याद करेंगे अपन, इसका एग्जाम्पल देख लो, इसको हम कैसे याद करेंगे, um, इसको अपन याद करते हैं ऐसे, इसका एग्जाम्पल होता है, यहाँ पे कहाँ पे लिखूं यार, इसका एग्जाम्पल है कैस्टर, कैस्टर, ठीक है, ये हो गया, ठीक। ये एग्जाम्पल है, एक मुझे याद नहीं आ रहा, उसको अपन को देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल हो गए अपने ना। अब हम पढ़ते हैं टाइप ऑफ द पॉलिनेशन, आओ देखते हैं। चलिए अब हम डिस्कस करने वाले हैं the types of pollination. Types of pollination मैं आपको पढ़ाऊंगी, मतलब ज़रूरी नहीं है कि हमेशा एक ही प्रकार का पॉलिनेशन हो। जिस प्रकार से आपने देखा कि हमारे पास अलग-अलग प्रकार के प्लांट्स और अलग-अलग प्रकार के फ्लावर्स हैं, वैसे ही अलग-अलग प्रकार का पॉलिनेशन भी होगा। तो चलो देखते हैं, पहले थोड़ी सी थ्योरी डिस्कस कर लेते हैं। आओ देखो। So in flowering plants, male and female gametes are produced, uh, in the pollen grain and embryo sac respectively. हमको पता है ये दोनों क्या होते हैं बच्चों हमारे, ये हम लोगों ने कितने बार पढ़ लिया है, कम से कम डेढ़ दो हजार बार तो पढ़ ही लिया होगा हम लोगों ने कि पोलन ग्रेन और embryo sac, pollen grain in the male and the embryo sac in the female is the gametophyte. ये क्या होते हैं, गैमीटोफाइट होते हैं। और ये क्या बनाते हैं, male and female gamete. Pollen grain के अंदर दो मेल गैमीट और एम्ब्रियो सैक के अंदर एक फीमेल गैमीट, जिसे हम एक्सएल के नाम से भी जानते हैं, फॉर्मेशन होता है। समझ आ गई बात। ये गैमीट नॉन मोटाइल होते हैं, ठीक है, ये गैमीट नॉन मोटाइल होते हैं। इवन अगर मेल गैमीट या मैं किसी पोलन ग्रेन की भी बात करूं तो उसमें चलने के लिए कोई पंख नहीं लगे होते कि चलो आज पोलन ग्रेन को सैर करने का मन है तो पंख फैला के उड़ रहा है, नो, इसमें कोई पैर नहीं लगे होते हैं। पोलन ग्रेन जो होता है ये डिफरेंट डिफरेंट माध्यम की वजह से अलग-अलग एजेंट्स होते हैं, उनकी हेल्प से इधर से उधर जाता है। ऐसे ही अगर मैं बात करूं फीमेल की, किसकी बात करूं, फीमेल की, तो फीमेल जो होती है वो तो बहुत ही मोटी होती है, वो कहीं नहीं जाती। मोटे होने का, बड़ा होने का कारण ये भी है कि जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा और जाइगोट बन जाएगा तो डेवलपिंग एम्ब्रियो को यही एक्सेल न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है, ठीक है। नाउ हमको गैमीटोफाइट तो मिल चुके हैं, तो हम लोगों को पॉलिनेशन पढ़ना है। एक चीज मैं आपको और बताती हूँ, अगर आप देख रहे होगे कि यहाँ पे बटरफ्लाई आ रही है, तो ऐसे आपने हनी बी को भी सुना होगा। हनी बीज जो होती हैं वो शहद बनाती हैं। क्या बनाती हैं? शहद बनाती हैं। वो शहद कैसे बनाती हैं वो ध्यान से सुनो। जो आपका प्लांट होता है उसके जो प्लांट के जो फ्लावर्स होते हैं उसके अंदर होती हैं बहुत सारी ग्लैंड्स, जिन्हें हम नेक्टरीज के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं बच्चों? इन्हें हम नेक्टरीज के नाम से जानते हैं। ग्लैंड्स रिस्पॉन्सिबल फॉर द, ठीक है, देखो ध्यान से, फ्लावर के अंदर होती हैं ग्लैंड्स। ग्लैंड्स क्या बनाती हैं? ग्लैंड्स मैम बनाती हैं नेक्टर। नेक्टर को सक कौन करता है? नेक्टर को सक करती है हनी बी, ठीक है, कौन करती है बच्चों? हनी बी सक करती है, और फिर ये इससे हनी का फॉर्मेशन करती है। तो भैया हनी अपने जो है फायदे के लिए फ्लावर में जाती है, पर याद रखिएगा कि हनी बी के जो लेग्स होते हैं उसमें क्या चिपके होंगे बच्चों? उसमें चिपके होंगे पोलन ग्रेन, और ये पोलन ग्रेन कहाँ रिलीज हो जाएंगे बच्चों? ये रिलीज हो जाएंगे मैम स्टिग्मा में, और पॉलिनेशन हो जाएगा। तो ऐसे आ, ये भी एक माध्यम है, हनी बीज भी जो होती हैं फ्लाइज हैं, एंटोमोफिली के अंदर आती हैं। तो हनी बी के पैरों में पोलन ग्रेन चिपक जाते हैं, वो फूलों का रस चूसने के लिए जाती हैं, वहां पर पोलन ग्रेन फीमेल पार्ट में लैंड करवा देती हैं। समझ आ गई बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं, डन हो गई इतनी बात। आगे बढ़े, आगे बढ़े हम लोग। चलो, फर्टिलाइजेशन जो है basically poly, why we are doing the pollination, ये आपको पता होना चाहिए। हमारे पॉलिनेशन का मतलब ये है कि भैया हमको बहुत सारे फ्लावर्स चाहिए। भाई तुम एक बात बताओ, कॉपुलेशन आदमी क्यों करता है? क्योंकि बहुत सारे बच्चों को पैदा करना है, ठीक है। सेक्सुअल एक्साइटमेंट फीमेल का एक नेचर, ह्यूमन बीइंग का एक नेचर है, पर मेन ऑब्जेक्टिव तो बच्चे पैदा करना ही है ना। तो यहाँ पर भी ऐसा ही है, मेन ऑब्जेक्टिव हमारा क्या है बच्चों? मेन ऑब्जेक्टिव है हमारा बहुत सारे प्लांट्स और बहुत सारे फ्लावर्स का फॉर्मेशन करना। समझ में आ गई बात? So fertilization is the main objective of the pollination. समझ में आई बात? फर्टिलाइजेशन पॉलिनेशन का मेन ऑब्जेक्टिव है। हम सिर्फ और सिर्फ पोलन ग्रेन को स्टिग्मा में लैंड इसलिए कराते हैं क्योंकि हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि किसी भी तरीके से फर्टिलाइजेशन हो जाए और हमें नए नए प्रकार के सीड्स और प्लांट्स मिले, ठीक है। The transfer of pollen grains to the stigma is called as pollination, ठीक है। Pollination is nothing, it is the transfer of pollen grain into the stigma. ये पोलन ग्रेन है और वो स्टिग्मा के ऊपर जाकर चिपक रहा है। अब हम लोगों को ये डिस्कस करना है टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन, वो तो मिट गया है जो पहले लिखा था मैंने, फिर से लिख देती हूं मैं, टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन, ठीक है। टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन में तीन प्रकार के पॉलिनेशन है जो कि मैं लिखूंगी नहीं क्योंकि मैं एक एक करके डिस्कस करूंगी। सो, मेरे लल्ला बेसिकली पॉलिनेशन क्या है? The transfer of pollen grain into the stigma, ये आप समझ गए। टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन की अगर मैं बात करूं तो पॉलिनेशन तीन प्रकार का हो सकता है। बेटा तुम लोगों को फ्लावर्स भी मैंने पढ़ा है ना, एक होता है बाइसेक्सुअल फ्लावर होता है, एक होता है यूनिसेक्सुअल फ्लावर, पढ़ा है ना। तो भैया फ्लावर और प्लांट अलग अलग टाइप के, तो पॉलिनेशन भी तो अलग अलग टाइप का होगा ना। अगर एक ही सेक्स दोनों मेल और फीमेल सेक्स एक ही फ्लावर में तो उनका पॉलिनेशन अलग टाइप का होगा। अलग अलग पेड़ों में है, मेल अलग पेड़ में, फीमेल अलग पेड़ में, तो भैया उनका पॉलिनेशन अलग टाइप का होगा। So there are three types of pollination. One is the autogamy, second is the geitonogamy and third is the xenogamy. समझ में आई बात? ऑटोगेमी, जिटेनोगेमी और ज़ेनोगेमी, ठीक है। जाइटोनो, जिटेनो जो मन करे वो बोलो, ठीक है। अब हम लोग एक एक करके हर प्रकार के पॉलिनेशन के बारे में पढ़ना शुरू कर रहे हैं। तो चलिए श्री गणेश करते हैं और ऑटोगेमी को शुरू करते हैं। ऑटोगेमी नाम में ही काम छुपा है रे, ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं। मैंने आपको ये बताया कि अगर किसी, देखो सपोज that कि कोई प्लांट है, ठीक है, ध्यान से देखो, अगर कोई प्लांट है और प्लांट में मेल और फीमेल सेक्स एक ही फ्लावर में लगे हुए हैं, अगर मेल और फीमेल सेक्स एक ही फ्लावर में लगे हुए हैं, ध्यान से सुनिए क्या बोल रही हूं मैं, if the male and female sex एक ही फ्लावर में लगे हुए हैं तो ये फ्लावर कैसा हो गया है बच्चों? ये फ्लावर है मैम बाइसेक्सुअल फ्लावर, ठीक है। इसमें मेल और फीमेल, ये पंखुड़ियां बना दे रही हूँ। अरे ये पंखुड़ियां रेड रेड क्यों बन गई? किस कलर की बनाऊं पंखुड़ियां? ब्लू बना दूं क्या? हाँ ठीक है, जब पर्पल कलर की पंखुड़ियां बना देती हूँ, ठीक है। बड़ा ही अगली फ्लावर बना है पर इससे कोई लेना देना नहीं है। सो ये फ्लावर कैसा फ्लावर है बच्चों? बाइसेक्सुअल फ्लावर है। कैसा फ्लावर है? बाइसेक्सुअल फ्लावर है। इसमें मेल जो पार्ट है वो ये रहा, जिसको हम क्या कहते हैं? अरे बोलो मेरे साथ, मेल को हम लोग क्या कहते हैं? स्टेमन, एक से ज्यादा हो सकते हैं, ठीक है। और यहीं पर देखो ये हो गया आपका आ, कौन सा पार्ट? पिस्टल। दोनों पार्ट एक ही फ्लावर में प्रेजेंट हैं, डन है। अब ये स्टेमन और पिस्टल के बारे में हम नहीं पढ़ रहे क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ रखा है, उसमें माथा फोड़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सो ऑलरेडी हम लोगों ने ये पढ़ रखा है और जब एक ही फ्लावर में हो तो ऐसे फ्लावर को बाइसेक्सुअल कहते हैं, ये भी हमने पढ़ लिया। नाउ अब मैं आपको बात करती हूँ, ध्यान से सुनो। अगर इसी देखो ध्यान से, अगर ये जो आपका पोलन ग्रेन है, अगर इसी का पोलन ग्रेन, इसी फ्लावर का पोलन ग्रेन इसी के फीमेल पार्ट में चला जाए, अगर इसी स्टेमन का पोलन ग्रेन इसी के पिस्टल में चला जाए, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, तो ऐसे पॉलिनेशन को हम ऑटोगैमी कहते हैं। The transfer of pollen grain from the, या ऐसा लिख सकते हैं, transfer of pollen grain from the anther और from the stamen to the ovary और the pistil of same flower is called as autogamy. So जब आप पोलन ग्रेन आपके स्टेमन से उसी फ्लावर के पिस्टल में ट्रांसफर करते हो तो इसे हम ऑटोगैमी कहते हैं। लिख दूं क्या? लिख दूं क्या? Transfer, transfer of pollen grain from pollen, PG मतलब पोलन ग्रेन, ठीक है, from the, from the stamen of, stamen of, stamen of the flower to the, to the pistil of, to, ओ, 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 ये क्या हुआ, to the pistil of same flower. समझ आई बात? देखो अब ध्यान से सुनना, क्या समझे आप? अगर एक ही फ्लावर के स्टेमन के पोलन ग्रेन को उसी फ्लावर के किस में, पिस्टल में या स्टिग्मा में छोड़ दिया जाता है तो उसे हम ऑटोगैमी कहते हैं। ये एक फ्लावर है, ये इसकी पंखुड़ियाँ हैं, ठीक है, ये इसकी पंखुड़ियाँ हैं, डन। ये पंखुड़ियाँ बना लो। ये इसकी ओवरी है, थोड़ा साफ बना के दिखा दे रही हूँ जिनको लगता है कि बहुत ही गचपच मची हुई है। ये इसकी ओवरी है और ये इसका एंथर है, एंथर, और यही पोलन ग्रेन निकलकर यहीं पर जा रहा है। डन, समझ आ गई बात। पर यहाँ पर आपको ये देखने की ज़रूरत है बच्चों, अब ब-, बोलो कि क्या है, अच्छा है, बढ़िया है, मेहनत नहीं कर रहे हैं, कोई टेंशन ही नहीं है, पर क्या हर समय ऑटोगैमी फायदेमंद है? आपने एक ही फ्लावर के स्टिग्मा से, आपने एक ही फ्लावर के स्टेमन को दूस-, उसी फ्लावर के स्टिग्मा में छोड़ दिया, तो इसके क्या फ़ायदे हैं? फ़ायदे भी हैं और बहुत सारे नुकसान भी हैं। समझ आई बात? फ़ायदे क्या हैं वो देख लो। फ़ायदे ये होते हैं, देखो कहाँ पे लिखूं, यहाँ पे लिखती हूँ, चलो। बेनिफिट्स एंड, uh, बेनिफिट्स पहले बता देती हूँ। बेनिफिट्स ऑफ ऑटोगैमी, एक ही बेनिफिट है, बेनिफिट ऑफ ऑटोगैमी। ऑटोगैमी के क्या फायदे बोलो मुझे, क्या फायदा है? देखो, अगर हम उसी पार्ट के, उसी पार्ट के, ध्यान से सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ, अगर हम उसी पार्ट के एंथर से पोलन ग्रेन को निकालकर उसी पार्ट के, उसी फ्लावर के स्टिग्मा को दे रहे हो, तो कहीं जाने की जरूरत है क्या? बोलो मुझे, कहीं जाने की जरूरत है क्या? नहीं है, कोई जरूरत ही नहीं है ना। इधर उधर आपको जो है मगजमारी करने की जरूरत नहीं, वहीं से वहीं आप पोलन ग्रेन ट्रांसफर कर दो, हो गया खत्म कहानी। सो यहाँ पर आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और आसानी से पोलन ग्रेन को हम यहाँ पर ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, एक एश्योर्ड सीड तो हमें मिलेगा, ठीक है। इसके फायदे सबसे पहला तो यही है कि हमें एक एश्योर्ड सीड मिलेगा, हमें बीज तो मिलना ही है, ठीक है। सबसे बड़ा फायदा जो है वो ये है ऑटोगैमी का कि हमें सीड मिलेगा। अब बेटा सीड मिलेगा तो हमें बहुत सारे फ्लावर और फ्रूट मिलेंगे, कोई टेंशन ही नहीं, दोनों चीज़ें हमें मिलेंगी, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो लिविंग वर्ल्ड है उसमें ऑक्सीजन जो है वो बना रहेगा। इसके बहुत सारे घाटे भी हैं, बहुत सारे नुकसान भी हैं, बहुत सारे डीमेरिट्स भी हैं, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। एक आध डीमेरिट मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। देखो आ, अभी बताऊँ, चलो थोड़ी देर बाद बताती हूँ, बता ही देती हूँ इसके क्या डीमेरिट्स हैं। डीमेरिट्स ऑफ द ऑटोगैमी, ध्यान से देख लो क्या घाटा है इसका, डीमेरिट्स ऑफ ऑटोगैमी। देखो देखो, कभी आप लोगों ने ये सोचा है कि रिश्तेदारी में शादी क्यों नहीं कराई जाती? कभी आपने सोचा कि किसी भी रिश्तेदार से शादी क्यों नहीं करा दी जाती? करा दें, कोई टेंशन है क्या? नहीं ना। पर फिर तुम खुद सोचो कि जब उनके रिश्तेदार हैं तो ऑब्वियसली जीन वीन तो कहीं ना कहीं तो मिलता ही होगा।
अब अगर उस रिश्तेदार को कोई जेनेटिकल डिफेक्ट हुआ, ध्यान से सुनो, अगर उस रिश्तेदार को कोई जेनेटिकल डिफेक्ट हुआ मेरे लल्ला, तो वो पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होता जाएगा कि नहीं होता जाएगा? हाँ मैम होता जाएगा। तो इसलिए हम जेनेटिक गड़बड़ियों को सुधारने के लिए एक ही परिवार में शादियां नहीं करते। मान लो कि किसी परिवार में कलर ब्लाइंडनेस का प्रॉब्लम है और अगर उसी परिवार के मेल को कलर ब्लाइंडनेस होती है, रात में दिखता नहीं, कलर में डिफेक्ट दिखाई देता है, और फिर उसी परिवार से उसी परिवार की शादी कराते जाएंगे कराते जाएंगे कराते जाएंगे, तो ये वर्ल्ड जो है कलर ब्लाइंडनेस भरमार हो जाएगी। तो जेनेटिक डिफेक्ट्स को करेक्ट करने के लिए हम कभी भी एक फैमिलीज में शादियां नहीं कराते हैं। समझ में आई बात? और शादियां ना कराने का भी ये कारण है कि अगर हम एक ही फैमिलीज में शादियां कराने लगेंगे तो कभी भी जेनेटिक वेरिएबिलिटी नहीं मिलेगी। भैया मम्मी पापा से बच्चा पैदा हुआ, वो में मम्मी पापा के जीन है ना, उसकी शादी आपने चाचा के किसी उससे करा दी मान लो, तो वो जीन तो सेम ही फैमिली का है, जिससे हमको जेनेटिक वेरिएबिलिटी नहीं मिलेगी। कुछ समय के बाद लोग सारे एक जैसे ही दिखने लगेंगे और धीरे धीरे फर्टिलिटी लॉस भी हो सकती है। इस कहानी को हम कहते हैं इनब्रीडिंग। समझ में आई बात? इसे हम क्या कहते हैं? इनब्रीडिंग। जब एक ही फैमिली के लोगों में शादियां होने लगे तो इसे हम कहते हैं इनब्रीडिंग। इनब्रीडिंग के बहुत बड़े लॉस होते हैं। देखो बच्चा तो पैदा होगा, चाहे फैमिली में शादी कराओ चाहे दूसरे में शादी कराओ, बच्चा तो पैदा होना ही है। पर गड़बड़ी ये है कि अगर हम एक ही फैमिली के लोगों में शादियां कराने लगते हैं तो इनब्रीडिंग कहलाती है ये, और कुछ समय के बाद फर्टिलिटी लॉस होने लगती है। इसे हम कहते हैं इनब्रीडिंग लॉस या इनब्रीडिंग डिप्रिसिएशन, कुछ भी कह सकते हैं। ठीक है, समझ आ गई बात? Done. So demerit of autogamy में आपको क्या दिखाई देगा? आपको जेनेटिक वेरिएबिलिटी तो नहीं दिखाई देगी। समझ में आई बात? इसमें आपको जेनेटिक वेरिएबिलिटी नहीं दिखाई देगी। समझ में आई बात? जेनेटिक वेरिएबिलिटी नॉट सीन. ठीक है, क्यों नहीं दिखाई देती? जेनेटिक वेरिएबिलिटी ना दिखने का कारण क्यों है भैया? मुझे एक बात बताओ, एक ही फैमिली के दो लोग हैं, एक ही फैमिली के दो लोग हैं, तो जीन्स तो इसमें भी इसी टाइप के होंगे, इसमें भी इसी टाइप के होंगे, तो जेनेटिक वेरिएबिलिटी दिखेगी क्या? तुम कभी किसी चाइना रोज का पौधा देखते हो, मैक्सिमम एंजियोस्पर्म में जो फ्लावर्स होते हैं वो कैसे होते हैं? बाइसेक्सुअल। समझ में आ रही बात? मैक्सिमम एंजियोस्पर्म में जो फ्लावर्स है वो बाइसेक्सुअल है, जिसमें मेल और फीमेल एक जैसे, मतलब एक ही फ्लावर में। इसीलिए मैक्सिमम एंजियोस्पर्म्स के जो आप फ्लावर देखोगे तो कभी नहीं पता लगा पाओगे कौन मम्मी कौन पापा कौन दादा कौन दादी, क्योंकि सब एक जैसे ही दिखाई देते हैं यार। इस तरीके से जेनेटिक वेरिएबिलिटी धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। समझ में आई बात? इसीलिए जो पौधे होते हैं वो कुछ समय के बाद जो है वो फल फूल देना बंद कर देते हैं। समझ आई बात? नाउ हाँ तो यार, हाँ, सो जेनेटिक वेरिएबिलिटी आपको कभी भी सीन नहीं होगी, आपको दिखाई नहीं देगी। ठीक है, उसके बाद आपको कभी भी न्यू स्पीशीज का अराइवल तो दिखेगा ही नहीं। ठीक है, आपको न्यू स्पीशीज अराइवल, अराइवल Not possible. ठीक है, आपको न्यू स्पीशीज कभी दिखाई नहीं देगी, कभी भी आपको कोई वेरिएशन नहीं होगा, कोई नई स्पीशीज दिखाई नहीं देगी। आप सोचोगे कि भाई एक ही एक ही को एक ही फैमिली के लोगों को फर्टिलाइज करवा रहे हो तो कभी चेंजेस आपको दिखाई देंगे क्या? नहीं दिखाई देंगे यार। साथ ही साथ जब हम एक ही फैमिली के मेंबर्स को या एक ही फ्लावर के स्टेमन और आपके स्टिग्मा को या स्टेमन फीमेल पार्ट और मेल पार्ट को फ्यूज कराते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं इन ब्रीडिंग। ठीक है, ऑटोगैमी में कंटिन्यूअस इन ब्रीडिंग अगर आप करेंगे क्या होगी? कंटिन्यूअस इन ब्रीडिंग होगी, करेंगे क्या? ये तो होती ही है, है इसमें तो इन ब्रीडिंग होती ही है, कोई टेंशन नहीं। What is inbreeding? Inbreeding का मतलब ये होता है pollination, pollination of of pollen grain and egg. Pollination ऐसा लिखती हूँ, pollen grain, pollination of male and female, female part in same flower. I know ये बहुत गचपच दिख रहा है पर आपको सुनना है, ठीक है, अभी आपको इसमें अकल नहीं लगानी ज्यादा। डन। क्या समझे आप मेरी बात को? इन ब्रीडिंग का मतलब ये होता है कि मेल और फीमेल सेम ही फ्लावर में पाए जा रहे हैं। समझ आ गई बात? इन ब्रीडिंग का मतलब क्या होता है? इन ब्रीडिंग का मतलब होता है मेल और फीमेल पार्ट सेम ही फ्लावर में पाए जा रहे हैं। कंटिन्यूअस अगर आप मेरे लल्ला इन ब्रीडिंग कराते रहोगे रे, है, इन ब्रीडिंग कराते रहोगे तो क्या होगा बोलो मुझे? इन ब्रीडिंग कंटिन्यूअस कराने से वेरिएबिलिटी आपको नहीं दिखाई देगी। आपको सारे मम्मी पापा दादा दादी चाचा चाची सब ऐसे दिखाई देंगे। कभी तुमने चाइना रोज जो गुड़हल का फूल होता है, तुम बता सकते हो कि दादी गुड़हल का फूल है, दादाजी गुड़हल का फूल है? कभी नहीं बता सकते, क्योंकि सेम ही में ऑटोगैमी हो रही है उनमें, ठीक है। और नई स्पीशीज का राइवल तो आप छोड़ ही दीजिए। जब भी आपको नई स्पीशीज चाहिए है तो हमेशा ज्यादा जेनेटिक वेरिएशंस वालों को मिलाना पड़ता है, इसीलिए फैमिलीज में शादियां नहीं होती हैं, हमेशा दूसरी फैमिलीज में शादियां होती हैं। ज्यादा दिन तक ऑटोगैमी अगर आप कराओगे तो पौधा रोगों से मर जाएगा। मान लो कि फैमिली में किसी को रोग था, आप कराए जा रहे हो नहीं, भाई जीन्स तो ट्रांसफर होंगे ना, कोई गड़बड़ वाला जीन कंटिन्यूसली नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर हो रहा है, कभी ऐसी जनरेशन आएगी कि वो जीन एक्सप्रेस हो जाएगा, रोग हो जाएगा और पौधा मर जाएगा। तो इसलिए रोग भी हमें बहुत दिखाई देते हैं। कंटिन्यूसली इन ब्रीडिंग कराने से क्या होगा बोलो मुझे, बोलो मुझे? कंटिन्यूसली इन ब्रीडिंग कराने से होगा इनफर्टिलिटी या फर्टिलिटी का लॉस होने लगेगा। क्या होगा? फर्टिलिटी लॉस होने लगेगा। समझ में आई बात? ओके, इस इससे क्या होने लगेगा? इन ब्रीडिंग करवाने की वजह से फर्टिलिटी लॉस होने लगेगा और पौधा फिर नए फ्लावर्स या नए सीड नहीं बना पाएगा। ये बात आपको याद रखनी है। तो हमारे पास, ध्यान से सुनना मेरी बात क्या बोल रही हूँ, नेचर बड़ा ही स्मार्ट है यार, nature is very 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 smart thing. Autogamy से इन ब्रीडिंग वाली प्रॉब्लम को हटाने के लिए, समझो बात को, ऑटोगैमी से इन ब्रीडिंग वाली प्रॉब्लम को हटाने के लिए कि सेम ही फ्लावर में इनब्रीडिंग ना हो। नेचर बड़ा स्मार्ट है, उसने कुछ ऐसे पौधे बना रखे हैं जिससे इनब्रीडिंग का प्रॉब्लम खत्म हो सकता है। और नेचर के इस आ, आ, क्या कहते हैं चालाकी को हम कहते हैं इन आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस। इसके बारे में हम बाद में अभी पढ़ेंगे। समझ में आ गई बात? तो आपको समझ में आया कि ऑटोगैमी के फायदे क्या हैं। ऑटोगैमी के फायदे ये है कि हमें इंश्योर्ड सीड तो मिलना ही है, कोई रोक नहीं सकता, डन है। हमको सीड तो मिलेगा, हमें भर भर के सीड मिलेंगे, कोई टेंशन नहीं है। भर भर के सीड क्यों मिलेंगे? क्योंकि बाहर से पोलन ग्रेन ढूँढने नहीं जाना पड़ेगा। अरे यार वो पोलन ग्रेन आया ही नहीं, मैं फर्टिलाइजेशन कैसे करूं? पोलन ग्रेन बाजू में बैठा है यार, जब मन चाहे तो ले लो, ठीक है। तो इसमें सीड तो बनना है, पर सीड में वे, इसके घाटा क्या है कि आपको सीड में वेरिएबिलिटी नहीं दिखाई देगी और साथ ही साथ आपको कभी कोई जेनेटिक चेंज इसमें नहीं दिखाई देगा। तो ये हो गए फायदे और घाटा। ऑटोगैमी जो है किसी भी प्लांट में बहुत समय तक नहीं होनी चाहिए, नहीं तो गड़बड़ होनी है। नेचर से, नेचर ने आउट ब्रीडिंग से, इन ब्रीडिंग से बचने के लिए, ठीक है, ये इनफर्टिलिटी ना हो, जो है कंटिन्यूसली नए फ्लावर बनते रहे, इसलिए कुछ प्लांट के पास कुछ जुगाड़ होता है जिसे हम आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस के अंदर पढ़ेंगे, उसको अभी छोड़ देते हैं। नाउ नेक्स्ट जो मैं पॉलिनेशन का मेथड आपको बताने वाली हूँ वो है जाइटोनोगैमी, या आप उसको जो मन करे जिटोनोगैमी, जो मन करे वो बोलो, ठीक है। बस याद रखना कि जब आप एग्जाम देने जाओ तो गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, कल एक बच्चा मुझसे एक कमेंट में पूछ रहा था कि is this enough for NEET? Yes बेटा, मैं नीट ही पढ़ा रही हूँ। नीट क्या, तुम तो कोई भी एग्जाम दे लो, अब के वी पी वाई वगैरह अगर देने वाले हो तो दे लो, तो उसमें भी तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा। इसके अलावा कुछ नहीं आता, ये मैक्सिमम एक्सटेंट है जो मैं पढ़ा रही हूँ। तो चलो अपन देखते हैं जाइटोनोगैमी। तो ऑटोगैमी में हमने ये समझा कि अगर आप सेम फ्लावर के स्टेमन को सेम फ्लावर के पिस्टल से फ्यूज कराएँगे उसके पोलन ग्रेन को, तो सेम फ्लावर की इस कहानी को हम ऑटोगैमी कहते हैं, ठीक है। इससे इनफर्टिलिटी वाली प्रॉब्लम आ जाती है due to the continuous inbreeding, ठीक है। आगे बात करते हैं जाइटोनोगैमी या जिटोनोगैमी। इसमें क्या होता है देखो, लेट मी बनाओ द दो प्लांट, ठीक है। अभी मैं आपको दो प्लांट बना के दिखा देती हूँ। चलो देखो, एक प्लांट ऐसा है, देखो ध्यान से, ये एक ऐसा प्लांट है जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या लगा हुआ है, ये एंथर एक फ्लावर में, और दूसरे फ्लावर में मेरे बच्चों लगा हुआ है आपका पिस्टल, ठीक है। सो, इस फ्लावर के पास दो ऐसे पौधे हैं जिसमें एक में एंथर लगा हुआ है और एक में पिस्टल है, ठीक है। अब ये एक ऐसा फ्लावर है, ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक ऐसा फ्लावर बनाया जिसमें एंथर भी था, देखो ध्यान से, जिसमें एंथर भी था और यहाँ पर पिस्टल भी था। कोई टेंशन नहीं, ध्यान सुनो, समझते जाना जाइटोनोगैमी क्या है, ठीक है। यहाँ पर पिस्टल भी था, डन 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 डन, ये दो बातें क्लियर हो गई आपको। अब ध्यान से सुनना, जाइटोनोगैमी का मतलब ये है कि आप ऑटोगैमी की तरह सेम फ्लावर में पॉलिनेशन नहीं कर सकते। इसमें आपको दो डिफरेंट फ्लावर यूज करने पड़ेंगे, ठीक है। इसमें क्या पहला क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, use of two different flower मेरे बच्चों, समझ में आई बात। इसमें आपको दो डिफरेंट फूलों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, समझ में आई बात। Use of two different what flower, ठीक है। आपको इसमें दो डिफरेंट फ्लावर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, कोई टेंशन नहीं, ठीक है मैम, कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब ये तो सही है। अब ये कैसा प्लांट है तुम देखो, बस बस फ्लावर कैसा है, इस प्लांट का फ्लावर कैसा है। इस प्लांट का मैम फ्लावर तो हमें क्या दिखाई दे रहा है, कोई टेंशन नहीं, यूनिसेक्सुअल, ठीक है, यूनिसेक्सुअल, ठीक है। यूनिसेक्सुअल को हम और क्या कहते हैं, डायोशियस। याद है थोड़ी देर पहले या पढ़ाया था, अगर ऐसे बोलोगे तो नीट कैसे दे पाओगे रे, तुमको अभी तो पढ़ाया था थोड़ी देर पहले मैंने, ठीक है। फ्लावर कैसा है, यूनिसेक्सुअल है, क्योंकि मेल फ्लावर अलग है, फीमेल फ्लावर अलग है, और यूनिसेक्सुअल को हम डायोशियस भी कहते हैं, यूनिटी, ठीक है। पर इसका प्लांट बताओ बच्चों कैसा है, प्लांट बताओ भैया, प्लांट में तो मेल और फीमेल दोनों पाए जा रहे हैं ना, तो प्लांट कैसा हुआ, प्लांट हुआ बाइसेक्सुअल, और ऐसे प्लांट को हम मोनोशियस भी कहते हैं, समझ में आई बात। ऐसे प्लांट को हम मोनोशियस प्लांट भी कहते हैं मेरे बच्चों। डन हो गई इतनी बात। अब ये बिल्कुल सही कहानी है। यहां से जो पोलन ग्रेन बने, कौन से कलर के बनाओ बताओ मुझे, ब्लू कलर के, ठीक है। यहां पर जो पोलन ग्रेन बने वो सीधे इस फ्लावर में आके लैंड हो जाए, ठीक है। सो जाइटोनोगैमी का मतलब यही है, transfer of, transfer of pollen grain of one flower, one flower to the stigma, वाह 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 क्या लिख रही हूं मैं, to the stigma of another flower, ठीक है, to the stigma of another flower, ठीक है। सो जाइटोनोगैमी आपको समझ में आया कि ये किस में हो सकता है भैया, बाइसेक्सुअल प्लांट में भी हो सकता है, और आपने देखा कि एक ही प्लांट में दोनों है, पर फ्लावर तो अलग अलग है। इसमें जो आपका स्टेम वो निकले पोलन ग्रेन, उसको फट से ट्रांसफर कर दो to the pistil of different flower. Madam इसमें तो दोनों सेक्सेस एक ही से, हम कैसे करें बताइए ना आप हमको, तो क्यों टेंशन ले रहे हो, बता रही हूँ ना मैं। ये हमारा दूसरा फ्लावर है, ध्यान से देखो, ये हमारा दूसरा फ्लावर है, ये लगा हुआ है एंथर और बीच में लगा हुआ है क्या मेरे बच्चों, बीच में लगा हुआ है पिस्टल, ठीक है। ध्यान से सुनना मेरी बात। अब ये क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, ये प्रोड्यूस कर रहे हैं मेरे बच्चों पोलन ग्रेन, ये प्रोड्यूस कर रहे हैं पोलन ग्रेन। अब अगर इसी फ्लावर में ट्रांसफर हुआ, देखो ये प्लांट कैसा है, ये प्लांट कैसा है मैम, ये प्लांट बाइसेक्सुअल है, ठीक है। प्लांट क्या है, बाइसेक्सुअल है, दोनों सेक्सेस इसमें सब एक ही है, मतलब मेल फीमेल सब मिक्स है। और फ्लावर भी कैसे हैं बच्चों इसके, फ्लावर भी कैसे हैं, बाइसेक्सुअल, मेल और फीमेल एक ही फ्लावर में हमको दिखाई दे रहे हैं, पर फिर भी इसमें क्या हो सकती है, जाइटोनोगैमी हो सकती है। कैसे होगा रे, ध्यान से देखो, तुम अगर सेम प्लांट में ट्रांसफर कर दिए, सेम फ्लावर में सॉरी ट्रांसफर कर दिए, तब तो ये ऑटोगैमी है, पर इसी प्लांट में हमारे पास क्या हो सकती है, जाइटोनोगैमी भी हो सकती है भैया। ये जो पोलन ग्रेन यहाँ पर ये प्रोड्यूस कर रहे हैं, इस पोलन ग्रेन को ले आओ इस फ्लावर में, ठीक है, कौन सा कलर लूं यार, ठीक, इस पोलन ग्रेन को ले आओ इस फ्लावर में, ठीक है, कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। सो इस पोलन ग्रेन को ले आओ इस फ्लावर में, कोई टेंशन नहीं, कोई परेशानी, डन। और, और यहाँ पर जो पोलन ग्रेन प्रोड्यूस हो रहे हैं उनको यहाँ ले आओ। तो आप दो डिफरेंट फ्लावर्स तो यूज कर रहे हो ना। So if you are using the two different flower for the transfer of pollen grain from one flower to the another flower, this is called as geitonogamy. And if you are not using two different flower, you are doing all the things into single flower, this is the autogamy. Done हो गया। इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो जरा। चलो बच्चों एक और आपको फायदा बताती हूँ। देखो हमको ये समझ में आ गया कि जब भी हम ऑटोगैमी करेंगे तो हमको सीड तो मिलना ही मिलना है, क्योंकि बड़े ही पास पास रहते हैं, क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहते हैं। पर, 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 पर आपको पता है ऑटोगैमी का और क्या फायदा है? ऑटोगैमी में हमको कहाँ यार, ऑटोगैमी में हमको और क्या है, हमको किसी भी पॉलिनेटर की जरूरत नहीं है, ठीक है, हमको नो नीड ऑफ एजेंट यार, ठीक है, ये भी एक फायदा है कि हमको किसी भी एजेंट की ज़रूरत नहीं है, हमको विंड की, हवा, पानी, गोला, इनकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पास पास है तो वो अपने आप ही जो है, एक्चुअली ऑटोगेमस जो फ्लावर होते हैं जनरली उनका अरेंजमेंट ऐसा होता है कि इस प्रकार से एंथर होता है, मतलब जो आपका स्टेमन है और नीचे उसका फीमेल पार्ट होता है और खट से वो रिलीज कर देते हैं नीचे को, तो अरेंजमेंट ऐसा होता है जिसकी वजह से ऑटोगेमी होती है। तो यहाँ पर हमको ज़्यादातर एजेंट की ज़रूरत नहीं होती है, पर ऑटोगेमी की वजह से हमको क्या फेस करना पड़ता है, कंटिन्यूस इनब्रीडिंग होती रहती है और कुछ समय के बाद क्या हो जाता है, कुछ समय के बाद फर्टिलिटी लॉस होने लगता है। बेटा बेटा एनसीईआरटी में इस टर्म का एक नाम है जिसे हम कहते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन, ये लिखेंगे इनब्रीडिंग डिप्रेशन, समझ में आई बात? इनब्रीडिंग डिप्रेशन वो कहानी है जिसमें कंटिन्यूसली ऑटोगैमस, ऑटोगैमस फ्लावर जो है कंटिन्यूसली ऑटोगैमी करते हैं, सेल्फ फर्टिलाइजेशन करते हैं, जिसकी वजह से इनब्रीडिंग डिप्रेशन होता है, इनफर्टिलिटी लॉस होने लगती है, हो सकता है वो स्पीशीज ही एक्सटिंक्ट हो जाए। तो ऑटोगैमी कहीं कहीं अच्छा है क्योंकि सीड तो बनना ही, पर कहीं कहीं खराब भी है। ऑटोगैमी से निपटने के लिए हमने बहुत सारे जुगाड़ पानी करे हैं जिन्हें हम इन, अ, आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस में पढ़ेंगे। बहुत गंदा लिखा है पर आपको पढ़ना है, ठीक है। ये समझ गए जाइटोनोगैमी का मतलब जब हम दो डिफरेंट फ्लावर्स के बीच में पॉलिनेशन कराते हैं। Geitonogamy is something like autogamy, ठीक है, पर थोड़ा सा वेरिएशन दिखता है क्योंकि दो डिफरेंट फ्लावर्स के बीच में थोड़ा बहुत जेनेटिक वेरिएशन हो जाता है, सेम फ्लावर में क्या ही होगा यार, ठीक है, पर फिर भी geitonogamy is almost like the autogamy. Okay, now आगे बढ़े, ठीक है। सो मुझे बताओ कौन सा ऐसा फ्लावर है जिसमें मेल और फीमेल अलग अलग फ्लावर होते हैं एक ही प्लांट में? बताओ, एग्जाम्पल बताओ, क्या बताया था मैंने? एक बताया था मैम आपने एग्जाम्पल कैस्टर, एक आपने एग्जाम्पल बताया था कैस्टर, और एक आपने एग्जाम्पल बताया था मेज। मेज ये वाला जो एक प्लांट है जिसमें मेल, अ, फ्लावर अलग होता है, फीमेल फ्लावर अलग होता है, ये इन दोनों में होता है, ठीक है। प्लांट एक ही होता है, मेल फ्लावर अलग होता है, फीमेल फ्लावर एक ही प्लांट में लगे होते हैं, ठीक है। आ जाओ बच्चों, अब हम लोग पढ़ते हैं ज-, कौन सा लास्ट वाला pollination, which is the xenogamy. Third type of pollination which is the xenogamy.
जेनोगैमी देखें क्या होता है ये, आ जाओ मजा आएगा पढ़ने में। देखो कभी भी आप लोगों ने इस टर्म के बारे में सुना है क्या बच्चों? इसके बारे में सुना है? जीनोग्राफ्ट। जीनोग्राफ्ट के बारे में सुना है? हम्म? जीनोग्राफ्ट का मतलब ये होता है जब भी हम लोग ग्राफ्टिंग कराते हैं, ध्यान से सुनना मेरी बात, जब भी हम लोगों को सपोज that कि हमको किसी का ऑर्गन लेना है, ठीक है, सपोज that कि हमको किसी का ऑर्गन लेना है, हम ऑर्गन डोनेशन के बारे में बात कर रहे हैं, मैं चाहती हूँ कि कोई मुझे अपनी किडनी दे दे, तो किडनी सबसे अधिक किसकी एक्सेप्ट होगी? किडनी उसकी एक्सेप्ट होगी जैसे मेरी जुड़वा कोई बहन होगी उसकी, फिर माँ बाप की, फिर उसके बाद आ, मेरे रिश्तेदारों की, फिर मेरे पड़ोसियों की। पर अगर मान लो कि मुझे किसी बकरे की किडनी लगा दी जाए तो क्या वो एक्सेप्ट होगी? नहीं होगी, ठीक है। तो जीनो का मतलब होता है अदर जगह से, कहीं और से, समझ में आ गई बात, किसी और जगह से, डन हो गई। सो कहीं और से मतलब, कहीं और से मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आप किसी दूसरे प्लांट का पोलन ग्रेन ले रहे हो, मेरी बात समझे, if you if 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 stigma stigma receiving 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 spelling देख लेना, receiving the pollen grain pollen grain of of different plant different plant, ठीक है, then this is what xenogamy. समझ में आ गई बात? जैसे देखो ध्यान से, देखो ध्यान से, एक प्लांट बना ले अपन लोग, यहाँ पर एक प्लांट बना लेते हैं, ठीक है। अब इस प्लांट में दो तीन प्लांट बना लेते हैं, कोई टेंशन नहीं है, चलो एक ही बनाते हैं यार, ओके। चलो ये मैंने एक फ्लावर बनाया, ये मैंने एक फ्लावर बनाया, ठीक है। अब इस फ्लावर में मान लो लगा हुआ है एंथर, ठीक है, और इसी प्ला पा, पेड़ में ऐसे लगी हुई है ovary, this is the female part, done. ये एक प्लांट है जिसमें एक मेल पार्ट है और एक फीमेल पार्ट है, ठीक है। ये बेटा एक दूसरा प्लांट है, ठीक है, ये एक ये एक दूसरा प्लांट है, ठीक है। यहां पर एक लगा हुआ है भैया मेरा क्या, एंथर, और सेम प्लांट में लगी हुई है ओवरी, ये लगी हुई है ओवरी, ठीक है, ये हो गई ovary, done, ovary female part. अब मान लो कि इसका पोलन ग्रेन, इसका पोलन ग्रेन, इसका पोलन ग्रेन इस वाले प्लांट के, अगर इसका पोलन ग्रेन इस वाले प्लांट के ओवरी के पास या स्टिग्मा के पास चला जाए और इस वाले का पोलन ग्रेन, इस वाले का पोलन ग्रेन इसके पास आ जाए, तो आप क्या देख रहे हो कि जब पोलन ग्रेन का ट्रांसफर एक प्लांट से दूसरे प्लांट के फ्लावर में होता है तो जिस इसे हम जीनोगैमी कहते हैं। जीनोगैमी में वेरिएबिलिटी का चांसेस वेरी हाई। अगर मैं पूछूं कि सबसे डिफरेंट टाइप के फ्लावर्स किस वाले पॉलिनेशन में बनेंगे तो जेनोगैमी में, ठीक है। वेरिएबिलिटी का chance, chance of variability is very very high, ठीक है, variability is very very high, ये आपको याद रखना है, ठीक है। सो चांसेस ऑफ वेरिएबिलिटी यहाँ पर बहुत ज़्यादा होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि दो डिफरेंट टाइप के प्लांट्स आप यूज कर रहे हैं जिनका जेनेटिक मेकअप, क्यों, क्यों वाई ऐसा क्यों हुआ, वाई लिखना पड़ेगा यहाँ पे, वाई बिकॉज जेनेटिक मेकअप, देखो genetic makeup of two different plants, थोड़ा छोटा लिख रही हूँ पर ध्यान से देखो, genetic makeup of two different plant is, is variable. समझ आ गई बात? तो अगर आपसे पूछा जाए कि आपको सबसे अधिक वेरिएशन, ध्यान से सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ मैं, अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे अधिक वेरिएशन मुझे किस वाले मेथड में मिलेगा, तो आप जेनोगैमी बोलना, क्योंकि जेनोगैमी में आप दो डिफरेंट प्लांट्स का यूज कर रहे हो। समझ में आई बात? So whenever you people using the two different types of plants, so the variation will high. सबसे कम वेरिएशन किस में दिखाई देगा? ऑटोगैमी में। जे-, जाइटोनोगैमी में आपको दिख सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जाइटोनोगैमी में भी जीनोगैमी हो सकती है। समझ में आई बात? जाइटोनोगैमी में भी जीनोगैमी हो सकती है। क्या प्रॉब्लम है भैया, इसका पोलन ग्रेन यहाँ उड़ा के ले जाओ, क्या टेंशन है। सो जाइटोनोगैमी वाले फ्लावर में भी, अ, जेनोगैमी हो सकती है। मुझे बताओ कि ऐसा प्लांट बताओ, ठीक है। अच्छा, जाइटोनोगैमी, जेनोगैमी और किस में हो सकती है? सपोज that कि ये मेरे पास एक प्लांट है, ठीक है, सपोज that कि मेरे पास एक प्लांट है, ठीक है। अब इस प्लांट में सिर्फ और सिर्फ मेल लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर मेरे पास एक प्लांट है, ठीक है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या लगा हुआ है, फीमेल लगा हुआ है, ठीक है। ये कौन एग्जाम्पल कौन है बोलो मुझे? यहाँ पर पोलन ग्रेन प्रोड्यूस हुआ है वो यहाँ है, ये कौन सी गैमी है बोलो? This is the xenogamy. Example क्या हो गया? पपाया तू बता, ठीक है। सो अगर मैं देखूं, अगर इसी दे-, ध्यान से देखो, ये सेम प्लांट में अगर ये वाला पोलन ग्रेन यहाँ उठ के चला जाता, ये वाला पोलन ग्रेन यहाँ उठ के आ जाता, then this is the geitonogamy. पर यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, तो दो डिफरेंट प्लांट्स के बीच में हो रहा है। यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, पपाया इसका बेहतरीन एग्जाम्पल है। पपाया में मेल और फीमेल बिल्कुल अलग-अलग होते हैं। समझ में आई बात? पपाया में मेल प्लांट अलग होता है और फीमेल प्लांट बिल्कुल अलग होता है। समझ आई बात? पपाया जो है बेस्ट एग्जाम्पल है जीनोगैमी का, इसीलिए पपाया में मेल और फीमेल को आसपास लगाया जाता है कि ऐसा ना हो कि इनको कोई, इनको पोलन ग्रेन ही ना मिले, आसपास रहेगा तो पॉलिनेशन आसान हो जाएगा। पर जीनोगैमी में प्रॉब्लम ये है, ध्यान से सुनो, जीनोगैमी में हमेशा जीनोगैमी बेस्ट होती है वेरिएबिलिटी के लिए, but you always xenogamy, you always need of, आपको हमेशा किसकी चाहिए, एजेंट्स की नीड है। बिना एजेंट के, बिना पॉलिनेटिंग एजेंट के आप पॉलिनेशन नहीं कर पाओगे। आपको हवा, पानी, गोला कुछ ना कुछ तो चाहिए, इंसेक्ट कुछ ना कुछ तो चाहिए जिससे पोलन ग्रेन ट्रांसफर हो। ठीक है, ये कंसेप्ट क्लियर हो गया आप लोगों को। सो आई होप कि आप ये समझ गए होंगे तीनों टाइप के। ऑटोगैमी का एग्जाम्पल क्या बता देते हैं, एग्जाम्पल एक एक डिस्कस कर लें क्या। एग्जाम्पल है इसका चाइना रोज जो कि हर्माफ्रोडाइट होता है, बाइसेक्सुअल है, इसमें होता है। जाइटोनोगैमी का आप कैस्टर, कैस्टर और मैंने आपको एक और क्या बताया था, कैस्टर और एक देखो मैं बार बार इसका नाम भूल जाती हूँ, ठीक है, याद आएगा तो बताती हूँ, ठीक है। जेनोगैमी का एग्जाम्पल इज द पपाया, ठीक है, ओके डन हो गया इतनी बात, कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं, ठीक। कैस्टर एंड मेज याद आ गया, भूल जाती हूँ अब क्योंकि एनसीईआरटी के एग्जाम्पल आपको यू रटे होने चाहिए, ठीक। अब आपसे एक सवाल पूछती हूँ, ठीक है, अब आपसे मेरा मन है कि एक सवाल पूछ लेती हूँ, ठीक, ध्यान से देखो मेरी बात, क्या बोल रही हूँ मैं, कहाँ गया कहाँ गया क्या, ओके। क्या कैस्टर और मेज में, ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या कैस्टर और मेज में, ठीक है, कैस्टर और मेज में, कैस्टर और मेज में क्या क्या हो सकता है? क्वेश्चन ये है, टाइप ऑफ पॉलिनेशन, ध्यान से देखो, type of pollination, pollination in castor and maize, आपको बताना है क्या क्या होगा। क्या इसमें ऑटोगैमी हो सकती है, बताइए मुझे, बोलिए मुझे, क्या इसमें ऑटोगैमी हो सकती है? नहीं, क्योंकि ऑटोगैमी तो उन्हीं में होती है जिनमें मेल और फीमेल फ्लावर सेम ही, पार्ट सेम, सेम फ्लावर में हो। आपने कैस्टर और मेज में क्या देखा था कि एक ही प्लांट में थे मेल अलग और फीमेल अलग, ठीक है, पर एक ही फ्लावर में नहीं थे, ठीक है। क्या इसमें जाइटोनोगैमी हो सकती है? ठीक, बताइए मुझे, क्या इसमें जाइटोनोगैमी हो सकती है? आपके नीट में ये सवाल आ चुका है बेटा, ठीक है। क्या इसमें दैट जेनोगैमी हो सकती है? ठीक है, बोलिए बोलिए, जेनोगैमी हो सकती है या फोर्थ ऑप्शन 2 एंड 3 करेक्ट, ठीक है, बोलिए मुझे कौन सा ऑप्शन होगा, बोलिए मुझे। हमने ये देखा बच्चों कि जो मेज होता है और कैस्टर होता है उसमें एक ही प्लांट में मेल फ्लावर अलग होता है, फीमेल फ्लावर अलग होता है, मतलब जाइटोनोगैमी तो हो सकती है ना एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर, तो जेनोगैमी क्यों नहीं हो सकती भैया? यहाँ से उठ के ये वाला चला जाए, कोई टेंशन है नहीं है क्या? कोई टेंशन है क्या? तो भैया ऐसा है कि मेज और कॉटन में, ध्यान से सुनो, अरे यार, मेज और कॉटन में दोनों में जाइटोनोगैमी भी हो सकती है और जेनोगैमी भी हो सकती है। सो ऑप्शन होगा 4। अगर आपसे पूछा जाए कि पपाया में कौन सा ऑप्शन होगा, चलो देखें, पपाया कैसा प्लांट होता है जिसमें मेल प्लांट अलग होता है और फीमेल प्लांट अलग होता है, ठीक है। पपाया में टाइप ऑफ पॉलिनेशन हमको बताना है, बताओ मुझे पपाया में कौन सा पॉलिनेशन होगा, बोलो मुझे। क्या इसमें ऑप्शन ए, क्या इसमें ऑटोगैमी हो सकती? जी नहीं मैम, ये क्यों बोलती हो आप, ऑटोगैमी तो सेम फ्लावर में होगा ना। क्या बेटा इसमें जाइटोनोगैमी हो सकता है? जाइटोनोगैमी हो सकता है क्या? बोलो, बिल्कुल भी नहीं होगा। जाइटोनोगैमी का मतलब यह है कि आपके जो मेल फ्लावर है और फीमेल फ्लावर है वो एक ही प्लांट में होने चाहिए। पर पपाया में तुमने देखा कि मेल पार्ट वाला जो प्लांट है वो अलग है और फीमेल फ्लावर वाला प्लांट अलग है, तो जाइटोनोगैमी नहीं है। क्या इसमें जीनोगैमी हो सकती है?
या तीनों ऑप्शन ऊपर के इनकरेक्ट हैं, ठीक है, अबव थ्री रॉन्ग, ठीक है, अबव रॉन्ग लिख देती हूँ बस, ठीक। बताओ ये कौन सा ऑप्शन होगा इसका? जीनोगैमी। सो जब भी प्लांट अलग अलग होता है, जब भी प्लांट अलग अलग होता है तो जीनोगैमी ही होगा। मेल प्लांट अलग और फीमेल प्लांट अलग हो तो जेनोगैमी होगा। मैम ऑटोगैमी में क्या जीनोगैमी नहीं हो सकती क्या? जो आपके हर्माफ्रोडाइट या जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है, क्या उसमें जीनोगैमी नहीं हो सकती क्या? हो सकती है बेटा, बट चांसेस ऑफ पॉलिनेशन जो है वो सेल्फ फ्लावर का ज़्यादा होता है। तुम मुझे बताओ कि अगर तुमको पता है कि बाजू में, मेरे बाजू में ही मुझे पॉलिनेशन या पॉलन ग्रेन मिल रहा है, तो तुम दूर में क्यों जाओगे? और जब भी हम ऑटोगैमी की बात करते हैं बच्चों, तो फ्लावर में सेक्सुअल ऑर्गन का अरेंजमेंट ऐसा होता है कि बाजू से लेना ज़्यादा प्रेफरेबल होता है दूर से लेने के बजाय। पर ऐसा नहीं है कि जेनोगैमी नहीं हो सकता, हो सकता है। ये क्लियर हो गया आप लोगों को, ये कंसेप्ट क्लियर हुआ। अब आइए एनसीईआरटी में एक कंसेप्ट और है जिसको मैं पढ़ाना चाहती हूँ। कहाँ पढ़ाऊँ? यहाँ पढ़ाऊँ, चलो। एक एनसीईआरटी में एक कंसेप्ट है जिसे कि हम कहते हैं चैस्मोगैमी एंड क्लिस्टोगैमी, ठीक है। या बेसिकली दो कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिसमें दो प्रकार के फ्लावर होते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनो। कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिसमें दो प्रकार के फ्लावर होते हैं, समझो बात को, यहाँ ऑटोगैमी चली है तो फिर बात कर लेते हैं। दो कुछ फ्लावर ऐसे होते हैं जिसमें दो प्रकार, जो कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिसमें दो प्रकार के फ्लावर होते हैं, ठीक है, जैसे कि क्लिस्टोगैमस फ्लावर, ठीक है, क्लिस्टोगैमस फ्लावर, ठीक है, और होते हैं चैस्मोगैमस फ्लावर, चैस्मोगैमस फ्लावर। ओ मैम ये क्या बता रही हो आप? देखो मेरे लल्ला, कुछ कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिसमें दो प्रकार के फ्लावर होते हैं। एनसीईआरटी में दिया है तो पढ़ना है यार, आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, फिर मुझे बोलोगे कि बनाया बना नहीं। देखो क्या होता है, ऐसा क्यों हुआ, देखो ध्यान से। <clears throat> ऑटोगैमी, ऑटोगैमी क्या, ऑटोगैमी में आपने देखा कि आपको वेरिएबिलिटी नहीं मिल पा रही है, ठीक है। हमने देखा कि जब भी हम किसी बाइसेक्सुअल फ्लावर की बात कर रहे हैं तो उसमें आपको वेरिएबिलिटी नहीं दिख पाती क्योंकि जेनेटिक मेकअप मेल और फीमेल का एक था। तो कुछ प्लांट्स ने बच्चों मेरे अकल लगाई, कुछ प्लांट्स ने अकल लगाई, अकल ऐसी लगाई कि उनने ये अकल लगा ली कि भैया हम कुछ ऐसा कर लेते हैं जिससे हमको जेनेटिक वेरिएबिलिटी मिले, ठीक है। पर अगर वो जेनेटिक वेरिएबिलिटी करने में असमर्थ हुए, वो मान लो कि नहीं आ पाए, भाई वो डिमांड कर रहे हैं कि पोलन ग्रेन हमारे पास यहाँ से आएगा, विदेश से आएगा, अमेरिका से आएगा, पर नहीं आ पाया, तो भैया वो अपना बैकअप ऐसा बना के रखते हैं कि सीड तो बने ही, बच्चा तो पैदा हो ही जाए, भले विदेशी बच्चा नहीं पैदा हो चलेगा, पर कम से कम घर का बच्चा तो पैदा हो, तो मेरी तो मेरी कम से कम खानदान का नाम तो मेरा चलता रहे, खानदान का नाम ना रोशन हो तो चलेगा, पर खानदान बना तो रहे। तो कुछ प्लांट ऐसे होते हैं मेरे बच्चों जो कि विदेशी बच्चा पैदा करने की इच्छा रखते हैं और अपने अंदर कुछ ऐसे फ्लावर पैदा करते हैं जिससे विदेशी बच्चा पैदा हो।
पर वो इस बात को नहीं भूलते कि अगर विदेशी बच्चा पैदा नहीं हुआ तो फिर भैया सीड नहीं बनेगा और हम नए पौधे कैसे बनाएंगे। इसलिए वो कुछ अपना बैकअप बना के रखते हैं, कुछ ऐसे भी फ्लावर बनाते हैं जो कम से कम श्योर शॉर्ट सीड तो बनाएंगे ही, भले वो विदेशी हो या नहीं हो। अब मैम ये क्या बोल रही हूँ, थोड़ा सा आप लिख के समझाओगी तो हमको ज्यादा ठीक समझ में आएगा। देखो बेटा, हमारे पास एनसीईआरटी में कुछ प्लांट्स के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। हमारे पास कुछ प्लांट्स के एग्जाम्पल हैं, उनको, उन एग्जाम्पल्स को हमें पढ़ना भी है, ठीक है। आओ देखें, ये एक प्लांट मैं आप लोगों को बना के दिखा रही हूँ, ठीक है। और एग्जाम्पल क्या है बताती हूँ मैं, ठीक है। आओ आओ देखो, देखो मैं बताती हूँ, आपको एग्जाम्पल बताती हूँ। देखो यहाँ पर क्लिस्टोगैमस का मतलब होता है बंधा हुआ, हिंदी में लिखूंगी इसको मैं। क्लिस्टोगैमस का मतलब होता है बंधा हुआ, ठीक है। क्लिस्टोगैमस का मतलब होता है बंधा हुआ, ठीक। और चैज्मोगैमस का मतलब होता है खुला हुआ, खुला हुआ, ठीक है। उसका कुछ भी मतलब हो मैं आपको हिंदी में बता दे रही हूँ, ठीक है। तो जो फ्लावर बंधे हुए रहते हैं, ध्यान से सुनो रे क्या बोल रही हूं मैं, जो फ्लावर बंधे हुए रहते हैं जिनमें आपको मेल और फीमेल दिखाई नहीं देता है, उन फ्लावर को हम क्लिस्टोगैमस फ्लावर कहते हैं। समझ में आई बात? जो फ्लावर बंधा हुआ रहता है उन फ्लावर को हम क्लिस्टोगैमस फ्लावर कहते हैं। समझ में आई बात? क्लिस्टोगैमस फ्लावर। क्लिस्टोगैमस फ्लावर वो फ्लावर होते हैं जिनमें मेल और फीमेल एक्सपोज्ड नहीं होते, ठीक है, जिसमें फीमेल एंड मेल फ्लावर, ध्यान सुनो, female and male flower exposed नहीं होते, दिखाई नहीं देते, मतलब एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, बड़ा प्यार प्यार है दोनों के बीच में, नॉट एक्सपोज्ड। आई बात समझ में? तो जब मेल एंड फीमेल फ्लावर आपस में दूर दूर ना रहें, बिल्कुल पास पास रहें, तो इसे हम क्लिस्टोगैमस फ्लावर कहते हैं। और ये जनरली जो होते हैं ना बच्चों, मैं बताऊं, ये बड़े ही बिल्कुल, इनको कोई मतलब नहीं, कलर वलर तो होता ही नहीं, ग्रीन ही कलर का बनाओ यार, ठीक है, ग्रीन कलर का ही बना लो, कोई टेंशन नहीं है। सो इनमें आपको कोई कलरफुल नहीं दिखेगा, no need of colour, no need of colour, ठीक है, इसमें कोई कलर की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है जरूरत? क्योंकि इसको pollination, no no need of, no need of pollinator. I hope कि यहाँ पे गचर पचर कम हुआ होगा और आप लिख पा रहे होगे, ठीक है। देखो ध्यान से, सो बेसिकली ऑटोगैमस, ऑटोगैमी से बचने के लिए, इनफर्टिलिटी डिप्रेशन से बचने के लिए, ठीक है भाई आपका मैंने आपको पढ़ा इनब्रीडिंग डिप्रेशन से बचने के लिए कुछ जुगाड़ करते हैं लोग, ठीक है। तो वायोला इसका एक एग्जाम्पल है, आपको दो एग्जाम्पल मैं और आपको बताती हूँ, ठीक है। ऑक्सैलिस इसका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। सो कुछ फ्लावर, कुछ प्लांट्स ऐसे रहते हैं जिसमें कुछ दो टाइप के फ्लावर होते हैं। वो ऐसा क्यों करते हैं कि भैया उनका खानदान बचा रहे, ठीक है, तो वो कुछ ऐसे फ्लावर बनाते हैं जो ऐसे बंधे हुए रहते हैं। इनमें मेल और फीमेल जो होते हैं एक्सपोज्ड नहीं रहते, और मेल और फीमेल बड़े ही क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहते हैं। समझ में आई बात? इसमें मेल और फीमेल जो होते हैं बहुत ही क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहते हैं। समझ में आई बात? इसमें मेल और फीमेल बहुत ही क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहते हैं, इसलिए इनको किसी भी प्रकार की कोई पॉलिनेटर की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पर ऊपर वाला फ्लावर कुछ भी करता रहे, इससे कोई लेना देना नहीं है। ये श्योर शॉट अपना पोलन ग्रेन बनाएंगे और वहीं वहीं पर उसी उसी फ्लावर को अपना पोलन जो है पोलन ग्रेन देते जाएंगे और ये सीड कम से कम बनाएंगे ताकि ये प्लांट वापस से आ सके। नाउ दूसरा जो पौधा है उसने बहुत ही तूफानी काम किया, वो माउंटेन ड्यू पी लिया था और उसको बोला कि आज मैं कुछ तूफानी काम करना चाहता हूँ। इसके पास कुछ ऐसे फ्लावर्स थे जो कि बहुत ही खुले हुए थे, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे एक खुले विचारधाराओं वाला फ्लावर बनाना है। यहाँ पर कुछ ऐसे फ्लावर बनाए उसने, मैं यहाँ पे ये मिटा दूं क्या, ये मिटा देती हूँ, ठीक है। यहाँ पर उसने कुछ ऐसे फ्लावर बनाए मेरे लल्ला जिसमें उसमें ये तो भाई थोड़ा सा पंखुड़ियां बना दूं यार, बहुत दिनों से पंखुड़ियां नहीं बनाई है ना। उसने कुछ ऐसे फ्लावर बनाए, कुछ ऐसा फ्लावर बनाया जो बिल्कुल खुला हुआ था। और आप अगर इसका स्टेमन देखें, ठीक है, या इसका मेल पार्ट देखें, तो वो मेल पार्ट जो है वो बिल्कुल ही, मतलब इसका मान लो कि ये फीमेल वाला पार्ट जो है ये ज्यादा बड़ा है, ठीक। ये देखो कैसा बनाया मैंने, ओके। नाउ अगर आप इस फ्लावर को ध्यान से देखो तो ये फ्लावर हमें कैसा दिख रहा है मेरे बच्चों, ये फ्लावर मैम हमको ओपन दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? साथ ही साथ ये फ्लावर आपको कैसा दिख रहा है कि इसमें जो फीमेल पार्ट है वो बड़ा है, ठीक है। फीमेल पार्ट जो है वो कैसा है, बड़ा है, ठीक है, बिग है या इक्वल है, इक्वल टू द मेल। हाँ बहुत ही गचपच लिखा यार, यहाँ ऐसा नहीं लिखूंगी, ठीक है, कहाँ पे लिखूं। इसमें अगर आप देखें कि फीमेल पार्ट जो है वो है big, female organ is big, ठीक है। फीमेल ऑर्गन कैसा है मेरे बच्चों, बड़ा है। समझ आ गई बात। साथ ही साथ इक्वल भी हो सकता है, ठीक है, equal, equal to the, to the stamen. समझ में आई बात। सो आप इसमें क्या देख रहे हैं, हम इसमें देख रहे हैं कि मेल और फीमेल पार्ट बिल्कुल इक्वल है। समझ में आ रही बात? या तो एक ही लेंथ पे होगा या तो फीमेल थोड़ा बड़ा होगा, तो क्या होगा कि पोलन ग्रेन लैंडिंग में दिक्कत होगी। देखो ध्यान से, इधर देखो, अगर मान लो कि ये ओवरी है, अगर मान लो ये ओवरी है, ठीक है, एग्जाम्पल अभी मिटा, कितनी मोटी ओवरी बनाए, ठीक है, अगर मान लो ये ओवरी है, ध्यान से देखना, ठीक है, ये है आपका स्टिग्मा। अगर मान लो कि आपका स्टेमन यहाँ पर है, एंथर, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ पोलन ग्रेन रिलीज कर पाने कुछ नहीं, ऐसा नीचे झुका छोड़ देगा। पर प्रॉब्लम तब हो जाती है बच्चों, ठीक है, प्रॉब्लम तब हो जाती है जब आपका स्टेमन जो है ना वो छोटा है, तो यहाँ से यहाँ लैंड कराने में होगी प्रॉब्लम। तो पौधे, कुछ पौधे ऐसे एनवायरनमेंट में पाए जाते हैं जो ऐसा अपने अंदर फ्लावर में अरेंजमेंट करा लेते हैं कि देखो ऑटोगेमी को हो सकती है, इसमें कुछ वो नहीं, ऑटोगेमी हो सकती, पर वो जनरली ऑटोगेमी नहीं होती क्योंकि ऊपर उड़ा के पोलन ग्रेन पहुंचा पाना इज रियली डिफिकल्ट। तो इस फ्लावर में क्या हो सकता है भाई, ऐसे और भी फ्लावर होंगे तो जाइटोनोगेमी भी हो सकता है और जीनोगेमी के भी चांस, यहाँ से किसी, यहाँ से किसी दूसरे स्टेमन के पोलन ग्रेन के आने के चांस भी बढ़ सकते हैं। तो चैस्मोगैमस फ्लावर वो फ्लावर होता है जो ओपन होता है। ये फ्लावर अपना अरेंजमेंट ऐसा करता है कि स्टेमन को थोड़ा छोटा कर देता है, फीमेल पार्ट को बड़ा कर देता है, जिससे उड़ उड़ के पोलन ग्रेन को पहुंचाने में दिक्कत होती है। पर ऐसा नहीं है कि उड़ उड़ के पोलन ग्रेन पहुंच नहीं सकता रे, और पोलन ग्रेन पहुंच सकता है, पर चांसेस ऑफ जेनोगेमी, ठीक है, ध्यान से देखो ये कौन सा फ्लावर है, लिखूंगी मैं, this is the chasmogamous flower, ठीक है, ये कैसा फ्लावर है, this is the chasmogamous flower, ठीक है। चैस्मोगैमस फ्लावर में ऑटोगेमी हो सकती है, बट द चांसेस ऑफ, ध्यान से सुनो, चांसेस ऑफ व्हाट बच्चों मेरे, द चांसेस ऑफ जीनोगेमी, ठीक है, the chances of xenogamy and and geitonogamy will more, ठीक है, जाइटोनोगेमी विल मोर, ठीक है, डन हुई इतनी बात, कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं। अब आओ, पहले मैं इसका एक आपको स्क्रीनशॉट दिखाना चाहूंगी जो एनसीईआरटी आपकी बोलती है, बाकी सारा चीज मैं पढ़ाऊंगी, टेंशन ना लो। पहले मैं आपको एनसीईआरटी दिखा दूं ताकि मेरे दिल को थोड़ा चैन आए। कहाँ है यार, जू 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 जू, रुको दिखाती हूँ, कहीं तो लिखा है, क्योंकि मैं पूरी एनसीईआरटी एकदम अच्छे से रीड करती हूँ ताकि मेरे बच्चों को कोई दिक्कत ना हो। What would be the nectar, insect insect insect, रुको दिखाती हूँ, कहीं तो लिखा है यार। फ्लोरल रिवॉर्ड अभी यही है, अब आएगा शायद। आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस, नो, कहाँ गया यार, चलो मैं दिखाती हूँ, मिलेगा तो मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। सो आपको ये समझ में आया कि इससे क्या होता है, इससे क्या होता है मुझे बताओ कि ये जो फ्लावर है, इसका एग्जाम्पल है वायोला, ठीक है, इसका एग्जाम्पल में और है आपका दैट एक और मुझे याद, दो हैं इसके एग्जाम्पल मुझे याद नहीं, एक तो वयोला हो गया अपना, ठीक है, एक ऑक्सैलिस हो गया अपना। नाउ इसका क्या फ़ायदा है? इस कहानी का फ़ायदा ये है कि इस प्लांट से, इन सारे प्लांट से हमें एक श्योर शॉर्ट सीड तो मिलेगा, ठीक है। अब हम लोग इस ये दो टाइप के फ्लावर बनाने का पौधों का क्या मतलब मकसद था कि हमें एक श्योर शॉर्ट सीड तो चाहिए, ठीक है, श्योरिटी ऑफ सीड तो कंप्लीट है, श्योरली सीड तो मिलेगा हमें, ठीक है। हो सकता है कि इसमें genetic variability, genetic variability, genetic variability मिल भी सकती है, ध्यान से सुनो, जेनेटिक वेरिएबिलिटी बच्चों मिल भी सकती है और नहीं भी मिल सकती है, क्योंकि मान लो कि अगर यहाँ पर जाइटोनोगैमी, यहाँ पर जीनोगैमी नहीं हुआ तो जेनेटिक वेरिएबिलिटी नहीं मिलेगी, और अगर हुआ तो मिलेगी, तो चांसेस ऑफ वेरिएबिलिटी हैं भी और नहीं भी है। आइए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलो अब इन प्लांट्स के अपने अपने फायदे हैं यार, क्यों फायदे हैं? आप चाहे तो इन्हीं इन्हीं प्लांट्स में हमको जेनेटिक वेरिएबिलिटी देखने के लिए मिल सकती है क्योंकि जीनोगैमी हो रही है, पर अगर जेनेटिक वेरिएबिलिटी नहीं भी देखने मिली तो कोई मरेगा नहीं, चाहे पोलन ग्रेन बाहर से आए या नहीं आए, क्योंकि इसके पास एक बंधा हुआ फ्लावर है जिसको हम क्लेस्टोगैमस फ्लावर कहते हैं। इसके पोलन ग्रेन, इसका जो एंथर होता है, जो आपका स्टेमन होता है, वो इतने पास होता है स्टिग्मा के कि उसको किसी बाहर से पॉलिनेटर की आवश्यकता है ही नहीं, वो वहीं के वहीं पोलन ग्रेन रिलीज कर देगा। अब इन प्लांट्स के बेटा एग्जाम्पल लर्न कर लो, कौन कौन से आपके उसमें दिए हैं। देखो एक कॉमन मैन था, ठीक है, एक कॉमन मैन था, जैसे मेरे तुम्हारे जैसे कॉमन मैन, दीपक भैया जैसा कॉमन मैन था, ठीक है, ओके। ये कॉमन मैन क्या कर रहा था, ऑक्स के ऊपर चढ़ा हुआ था, ठीक है, किसके ऊपर चढ़ा हुआ था, ऑक्स के ऊपर। हम लोग बैल के ऊपर चढ़े हुए थे और हम क्या बजा रहे थे, वॉयलिन बजा रहे थे, ठीक है, क्या बजा रहे थे, वॉयलिन बजा रहे थे। एक कॉमन मैन ऑक्स के ऊपर चढ़कर वॉयलिन बजा रहा था। ये क्या बता दिया मैम, एग्जाम्पल लर्न कर लो बेटा, कॉमेलीना, ठीक है, कॉमन मैन से याद रखना है कॉमेलीना, ऑक्स से याद रखना है ऑक्सैलिक सॉस के ऊपर चढ़कर क्या बजा रहा था, वॉयलिन, मतलब वॉयोला, ठीक है। ये आपके तीन एग्जाम्पल हैं जिसमें दो प्रकार के फ्लावर होते हैं, having, having two types of flower, ठीक है, टू टाइप्स ऑफ फ्लावर। कौन कौन से फ्लावर, क्लिस्टोगैमस और, और चैस्मोगैमस, ठीक है, two type of flower. Done हो गई इतनी बात, क्लियर हो गया कंसेप्ट। अब आओ फिर से चलो पुरानी वाली दुनिया में, हम लोगों ने पढ़ा ऑटोगैमी के बारे में, ठीक है, हम लोगों ने पढ़ा ऑटोगैमी के बारे में, ठीक है मैम, पढ़ा दिया आपने, कोई टेंशन नहीं। ऑटोगैमी में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हमको जेनेटिक वेरिएबिलिटी देखने के लिए नहीं मिलेगी, पर फायदा ये है कि इसमें बाहर से पॉलिनेशन नहीं भी होगा तो भी चलेगा, और साथ ही साथ हमें अच्छे अच्छे नए नए सीड भी मिलते रहे, नए नए मतलब कि सीड तो मिलेगा ही, नया नहीं मिले, वेरिएबल नहीं मिले तो भी टेंशन नहीं। तो इस, इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए इस प्रॉब्लम के से निपटने के लिए नेचर ने लगाया अपना दिमाग, ठीक है। चलो देखते हैं, आओ देखो बच्चों मेरे साथ। टू प्रिवेंट द ऑटोगैमी, ध्यान से देखो, टू प्रिवेंट द ऑटोगैमी, ध्यान से सुनो मेरे बच्चों बात क्या बोल रही हूं मैं। To prevent the autogamy nature ने लगाया अपना दिमाग। ऑटोगैमी को प्रिवेंट करने के लिए नेचर ने लगाया अपना दिमाग और फिर क्या किया, और फिर क्या किया, नेचर ने फिर डेवलप किए सम आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस। समझ में आई बात? नेचर ने क्या डेवलप किया मेरे लल्ला? नेचर ने डेवलप किया आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस। ये क्या होता है भाई, प्लांट्स में कुछ अब प्लांट्स ने अपने अंदर कुछ ऐसे चेंजेस किए जिससे ऑटोगेमी प्रिवेंट हो गई। ऑटोगेमी को प्रिवेंट करना इसलिए ज़रूरी था ताकि किसी भी प्रकार का बार बार सेल्फ पॉलिनेशन होगा तो भाई क्या होगा, इनब्रीडिंग होगी। इनब्रीडिंग होगी तो चेंजेस नहीं मिलेंगे, कुछ समय के बाद इनफर्टाइल हो जाएंगे प्लांट। तो इनब्रीडिंग डिप्रेशन से बचने के लिए प्लांट्स ने लगाई कुछ अकल। वो अकल क्या है सबसे पहले हम लोग देखेंगे। चलिए, सबसे पहला जो उसने अकल लगाई वो है यूनिसेक्सुअलिटी। ध्यान से देखना बच्चा, यूनिसेक्सुअलिटी सबसे पहली जो अकल उसने लगाई है वो है यूनिसेक्सुअलिटी। क्या होता है बच्चों ये यूनिसेक्सुअलिटी क्या होती है? इसमें भी दो चीजें हैं बच्चों। यूनिसेक्सुअलिटी का मतलब ये है या तो ये मोनोशियस हो जाए, मोनोशियस, ओ हो हो हो, या तो ये मोनोशियस हो जाए, ये क्या बता रही हो मैम, या तो ये डायोशियस हो जाए। थोड़ा पेशेंस रखो यार, तुम लोग थोड़ा पेशेंस रखो, डायोशियस हो जाए। देखो मोनोशियस का मतलब क्या हुआ, ध्यान से सुनो। मोनोशियस हम लोगों ने क्या पढ़ा था, बाइसेक्सुअल जो होगा वही मोनोशियस होगा। इसका मतलब क्या होता है मैम, आप तो ऑटोगेमी प्रिवेंट करा रही हो फिर मोनोशियस क्यों बोल रही हो, क्योंकि बाइसेक्सुअल का मतलब तो होता है कि भैया एक ही सेक्स होगा। हम लोगों को इसमें ये देखना है कि भैया प्लांट तो एक ही होगा। ध्यान से सुनो, यहाँ पर हमारे पास प्लांट तो एक ही होगा, पर इसके एक फ्लावर क्या होंगे, स्टेमिन वाले, और दूसरे फ्लावर जो होंगे भैया कौन से वाले होंगे, पिस्टल वाले। समझ में आई बात, दूसरे फ्लावर कैसे होंगे, पिस्टल वाले। डन हो गई इतनी बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी इसमें। सो मोनोशियस हम लोग यूनिसेक्सुअलिटी को मेंटेन करें, ठीक है। ये यूनिसेक्सुअल फ्लावर बन गए हमारे पास मोनोशियस वाले, जिसमें मेल फ्लावर अलग होगा और फीमेल फ्लावर अलग होगा, ठीक है, पर प्लांट एक ही होगा, कोई टेंशन नहीं। तो इससे क्या होगा भैया, ये कहानी से क्या होगा, ऑटोगैमी नहीं हो सकती। ऑटोगैमी ना मुन्ना ना, इसमें ऑटोगैमी नहीं हो सकती। इसमें क्या हो सकती है, जाइटोनोगैमी हो सकती है, कोई टेंशन नहीं है। जाइटोनोगैमी में तो डिफरेंट फ्लावर में आपको करना है ना, पॉलिनेशन हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं। और इसमें जीनोगैमी भी हो सकती है, बाहर से भी पॉलिनेशन हो सकता है। तो कम से कम ऑटोगैमी से तो ज्यादा हमको वेरिएशन दिखाई देगा इसमें। डन है। एग्जाम्पल बताओ, एग्जाम्पल बताओ और इनाम पाओ। इसका एग्जाम्पल है बच्चों मेज और कैस्टर। मेज और कैस्टर कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं। और ये कहानी क्या है, डायोशियस कर दो भैया, डायोशियस कर दो, कोई टेंशन नहीं। दो प्लांट लो, दो प्लांट लो भैया। सीधी बात यह है कि एक प्लांट में उगाओ अपना मेल ठीक है, एक प्लांट हो गया मेल वाला और दूसरा प्लांट हो गया बच्चों फीमेल वाला, सीधी बात है ये। एग्जाम्पल बताओ, इसमें क्या होता है, male male and female plant plants are separated. समझ में आई बात? मेल एंड फीमेल जो प्लांट है वो सेपरेटेड है। डन हो गई इतनी बात, कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं। अब सुनो मेरी बात, तो ये अगर आप कर दिए, आपको क्या करना, नेचर खुद ही कर लेता है। तो नेचर कुछ ऐसे मोनोशियस प्लांट बनाता है। प्लांट मोनोशियस है पर फ्लावर कैसा है बच्चों, फ्लावर कैसा है बोलो? मोनोशियस फ्लावर, मोनोशियस बीमो से याद रखो ना, बाइसेक्सुअल जो प्लांट होगा उसे मोनोशियस कहते हैं, पर प्लांट बाइसेक्सुअल है, फ्लावर थोड़ी बाइसेक्सुअल है, फ्लावर तो यूनिसेक्सुअल ही है। यहाँ पर प्लांट ही अलग है मेल फीमेल का, तो भी नहीं होगी ऑटोगेमी। तो इस ये दोनों तरीके वाले जो प्लांट होते हैं इसमें ऑटोगेमी नहीं होते, तो ये आउट ब्रीडिंग डिवाइस है। आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस का एक और चीज जो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो भी देखो आप ध्यान से सुनो मेरी बात। Objective of out breeding devices क्या है, ऑब्जेक्टिव सुनो ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं। Objective of out breeding devices, समझो बात को। आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस की ऑब्जेक्टिव क्या है, एक ही ऑब्जेक्टिव है इसका, ध्यान से सुनो, इसका एक ही ऑब्जेक्टिव है, to prevent to prevent to prevent self pollination, to prevent self pollination and promote and promote cross pollination. ठीक है, to prevent self pollination and promote cross pollination. ठीक है, हमको ये काम करना है, समझ में आई बात। हमको कुछ भी करके ऑटोगैमी को रोकना है और हमें क्रॉस पॉलिनेशन करवाना है। डन। अगर हम बेटा क्रॉस पॉलिनेशन करवाएंगे तो बोलो क्या होगा? अगर हम क्रॉस पॉलिनेशन करवाएंगे तो दो चीजें होंगी, ठीक है, दो चीजें होंगी। एक तो हम इनब्रीडिंग डिप्रेशन से बच जाएंगे। क्या होगा बच्चों? प्रीवेंशन ऑफ प्रीवेंशन, कॉपी में लिखा करो, ये सब मैं बकवासें नहीं कर रही हूँ, है ना। ये जो आप बोलते रहते हो ना, जो तेरह पन्ने लिखे हैं मैंने, ये सिर्फ इसीलिए लिखे हैं कि कम से कम आपके नोट्स बन जाएं और तुम जो है चेचे मत करो यहाँ का हम कहाँ से नोट्स पढ़े। बेटा ये जो बोर्ड पे लिखा हुआ है वायोला है, वॉयल, हाँ ठीक है, तो ये जो एक बोर्ड पे लिखा हुआ है ये बकवासें नहीं लिखी हुई हैं, ये आपको मैं पढ़ा रही हूँ और आपको ध्यान से देखना है ये चीज़। कहाँ पर था यार वो वाला, कहाँ लिख रही थी, हाँ। सो प्रिवेंशन ऑफ व्हाट, क्या होगा? प्रिवेंशन ऑफ इनब्रीडिंग डिप्रेशन, ठीक है, इनब्रीडिंग इनब्रीडिंग डिप्रेशन से हम बचेंगे, तो इनफर्टिलिटी नहीं आएगी प्लांट में, तो कम से कम वो नए फ्लावर तो आते रहेंगे उसमें। साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आउटब्रीडिंग डिवाइसेस काम है, ये जो टॉपिक है, उसका मेन ऑब्जेक्टिव यह है जेनेटिक वेरिएबिलिटी को मेंटेन करना, ठीक है। क्या काम है बच्चों? जेनेटिक वेरिएबिलिटी को मेंटेन करना। समझ आ गई बात? सो मेन वर्क इसका ये है कि हमें किसी भी तरीके से जेनेटिक वेरिएबिलिटी को मेंटेन करना है, और जेनेटिक वेरिएबिलिटी तब मेंटेन होगी जब हम different pollination, different pollen grain का इस्तेमाल करेंगे फॉर द फ्लावर, ठीक है। वहीं वहीं का इस्तेमाल कर लोगे तो फिर नहीं हो पाएगी। और साथ ही साथ इनब्रीडिंग डिप्रेशन से प्रिवेंशन हो जाएगा, जिससे हमको इनफर्टिलिटी फ्लावर में नहीं आएगी या प्लांट में नहीं आएगी, ठीक है। सो ये मेन ऑब्जेक्टिव है, इसलिए हम लोग आउटब्रीडिंग डिवाइसेस का सहारा लेते हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन, आगे बढ़े, चलो आगे। नाउ ये पहला हो गया आउटब्रीडिंग डिवाइसेस, जो पहला प्लांट अपने आप में जनरेट करता है, नेचर जो है जनरेट करवाती है कि भैया ऑटोगेमी बचे, वो ये। दूसरा हम लोग देखते हैं क्या है बच्चों, दूसरा आ जाओ क्या है, देखो दूसरा है डाइको, डाइकोगैमी। ये क्या होती है देखो ध्यान से, डाइकोगैमी क्या होता है ध्यान से देखो। देखो अगर किसी बाइसेक्सुअल फ्लावर में, सुनो ध्यान से सुनो, डाइकोगैमी क्या होती है ये समझ गए ना कि हम यूनिसेक्सुअलिटी को मेंटेन करेंगे तो हम ऑटोगैमी से शायद बच जाए, बचने के लिए तो नहीं बचेंगे पर बच सकते हैं। वैसे आ, उसमें ऑटोगैमी तो होगी नहीं, क्योंकि ऑटोगैमी तो हमेशा उन्हीं प्लांट्स में उन्हीं फ्लावर्स में होती है जिसमें मेल और फीमेल एक ही फ्लावर में पाए जाते हैं। यहाँ पर यूनिसेक्सुअलिटी का मतलब क्या है, यहाँ पर हम चेंज की उम्मीद उन्हीं फ्लावर से कर सकते हैं जिनका मेल और फीमेल अलग अलग फ्लावर में हो, और चेंज की उम्मीद किससे कर सकते हैं, जिनके मेल और फीमेल फ्लावर वाले प्लांट ही अलग हो, ठीक है। अब आगे बात करते हैं डाइकोगैमी क्या होती है। डाइकोगैमी का मतलब यह है कि आपको टाइम चेंज कर देना है, टाइम को मतलब आपको कुछ नहीं करना है, नेचर खुद ब खुद कर लेगी। ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं। मान लो किसी फ्लावर में मेल और फीमेल, बाइसेक्सुअल जो फ्लावर होते हैं जिसमें मेल और फीमेल एक ही में पाए जाते हैं, उनमें मेल और फीमेल का जो रिस्पॉन्सिव टाइम होता है, जो डेवलपमेंट टाइम होता है, वो एक ही एक ही जैसा होता है। जैसे जब मेल डेवलप होता है, अपने पोलन ग्रेन बना लेता है, जब वो मैच्योर कर लेता है, तभी इधर से फीमेल भी मैच्योर हो जाती है और रिसेप्टिव हो जाती है कि आओ मुझे पोलन ग्रेन दे दो, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। पर अगर यहाँ पर अगर आपने मैच्योरिटी का टाइम चेंज कर दिया तब कहानी पूरी चेंज हो जाएगी। समझे मेरी बात को, ध्यान से देखो क्या बोल रही हूँ मैं, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। आ, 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 देखो इसके दो कहानी है। डाइकोगैमी में दो चीजें हम पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे हम प्रोटोगाइनस। देखो अगर आज आपने नहीं सीखा तो कभी जीवन में नहीं सीख पाओगे। प्रोटोगाइनस कंडीशन और एक होती है प्रोटोएंड्रस कंडीशन, ठीक है। One is the protogynous condition and second is the protoandrous condition. Done है, प्रोटोगाइनस और प्रोटोएंड्रस, ठीक है। चलो देखो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ प्रोटोएंड्रस कंडीशन। अगर मेल और फीमेल एक साथ मैच्योर हो जाएंगे फिर वही प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर वही भसड़ मचेगी, ऑटोगैमी वाली कंडीशन हो जाएगी। पर प्रोटोएंड्रस कंडीशन में हमको सबसे पहले क्या करना है वो देखो। प्रोटोएंड्रस, प्रोटो का मतलब होता है पहले और एंड्रस का मतलब होता है मेल। प्रोटो का मतलब क्या होता है, पहले, फर्स्ट, ठीक है, और एंड्रस का मतलब होता है मेल।
इस टाइप के प्लांट्स में हमेशा मेल पहले डेवलप होगा, ध्यान से समझो, इस टाइप के प्लांट में मेल डेवलपमेंट पहले होगा बच्चों, ठीक है। इसमें क्या होगा मेरे लल्ला, मेल डेवलपमेंट फर्स्ट होगा, ठीक है, समझे। मेल डेवलपमेंट क्या होगा, फर्स्ट होगा। मेल डेवलपमेंट अगर फर्स्ट हुआ तो पोलन ग्रेन जो है पहले मैच्योर हो जाएंगे। पीजी लिख रही हूँ पोलन ग्रेन को। पोलन ग्रेन की जो मैच्योरिटी होगी वो कैसी हो जाएगी बच्चों, पहले। सब, अरे सीधी बात है ना यार, protandrous protogynous condition animal world में अगर आपने पढ़ा होगा, और अगर नहीं पढ़ा तो मेरे लेक्चर देख लो जाके, आपको समझ में आ जाएगा। तो प्रोटोएंड्रस का मतलब ये है हमको मैच्योरिटी टाइम चेंज कर देना है, समझे। अगर साथ ही साथ मेल और फीमेल मैच्योर हो जाएंगे ऑटोगैमी होगी डेफिनेटली, पर अगर हमने मेल को पहले डेवलप किया, फीमेल को बाद में डेवलप किया, या फीमेल को पहले डेवलप किया, मेल को बाद में डेवलप किया, ऐसी कंडीशन में ऑटोगैमी की जो है चांसेस कम हो जाते हैं। मान लो अगर मेल पहले डेवलप हुआ, उसके पोलन ग्रेन पहले मैच्योरिटी अटेन कर लिए हैं, ठीक है, तो पोलन ग्रेन रिलीज हो जाएंगे, ये पोलन ग्रेन तो भैया रिलीज हो जाएंगे। और अगर इस समय पर पोलन ग्रेन रिलीज हो गए तो आपका फीमेल तो रिसेप्टिव नहीं है ना, इस कंडीशन में फीमेल जो है वो रिसेप्टिव है क्या? रिसेप्टिव का मतलब होता है क्या वो रेडी है, क्या वो रेडी है पोलन ग्रेन के लिए लेने के लिए? नहीं। तो यहाँ पर फीमेल जो रिसेप्टिव है वो नहीं है, no reception of the by the female, ठीक है। यहाँ पर फीमेल रिसेप्टिव है ही नहीं। अगर फीमेल रिसेप्टिव नहीं है तो वो ये वाला पोलन ग्रेन जो रिलीज हो गया है उसको क्या ये रिसीव कर सकती है? जी नहीं। तो अगर ये रिसीव नहीं कर सकती तो ये पोलन ग्रेन फिर किसी और फ्लावर में ही जाएंगे ना, तो भैया ऑटोगेमी who, कम हुई कि नहीं हुई? और जब ये रिसेप्टिव होगी तब तो भैया पोलन ग्रेन तो मैच्योर होकर निकल ही चुके थे, ठीक, ओके ना। ऐसा किसमें होता है जिसमें मेल पहले डेवलप होता है, फीमेल बाद में डेवलप होता है? आओ देखो, एग्जाम्पल बता रही हूं मैं, ध्यान से समझना नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। सनफ्लावर, सनफ्लावर में ये कंडीशन होती है बच्चों, ठीक है। ये कंडीशन किसमें, अरे यार ये कंडीशन होती है सनफ्लावर में, और ये कंडीशन होती है आपकी कॉटन में, ठीक है। सनफ्लावर और कॉटन में ये कंडीशन होती है। प्रोटोगाइनस कंडीशन, प्रोटोगाइनस कंडीशन, यहां पर फीमेल जो होती है, ध्यान समझना, यहां पर फीमेल जो होगी, ठीक है, यहां पर, अरे यार, यहां पर फीमेल जो है वो पहले रिसेप्टिव हो जाएगी, female first, first receptive, female mature हो गई, वो तैयार है पोलन ग्रेन लेने के लिए, पर प्रॉब्लम यहां पर यह है कि अभी मेल ने पोलन ग्रेन बनाया ही नहीं है, मेल का पोलन ग्रेन मैच्योर ही नहीं है। प्ले मेल का पोलन ग्रेन अगर मैच्योर नहीं है तो भैया ये क्या करे? तो कुछ नहीं करो, कोई टेंशन थोड़ी है। यहाँ पे पोलन ग्रेन मैच्योर हो रखा है ना, इनको दे दो, कोई टेंशन है क्या? सो, इस तरीके से भी हम ऑटोगैमी को क्या कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। तो कुछ प्लांट ऐसे, इसका एग्जांपल है फिकस, फिकस अंजीर वगैरह जो होते हैं, इसका एग्जांपल है फिकस, ठीक है, डन। डाइकोगैमी आपको समझ में आया क्या होता है? To change the Prevent the, prevent the autogamy, autogamy by the change, by the दो बार लिख दिया, by the change in the maturity, maturity time of the male and female part. I think it is clear. I think it is clear or not? So dichogamy का मतलब ये होता है कि अगर आप मेल और फीमेल को साथ में मैच्योर नहीं करोगे तो कोई भी एक पार्ट जो मैच्योर हो गया है वो तैयार है किसी दूसरे से सामान लेने के लिए। अगर मेल पहले मैच्योर हो गया, फीमेल नहीं मैच्योर हो गई, तो मेल अपना पोलन ग्रेन किसी और को देगा, उसके बाद फीमेल मैच्योर हो गई तो वो किसी और से लेगी। यहाँ फीमेल मैच्योर हो गई, मेल नहीं मैच्योर हो पाया, तो फीमेल तो रिसेप्टिव हो गई ना, स्टार्ट हो गई, रिसेप्शन चाहिए उसको, तो पोलन ग्रेन कहीं और से आ जाएँगे। तो कहीं और से अगर आप पोलन ग्रेन ले रहे हैं या किसी और को दे रहे हैं तो ऑटोगेमी तो नहीं हुई है, आपको सेम फ्लावर लोगे तभी ऑटोगेमी होगी। तो डाइकोगैमी में हम जब मेल और फीमेल, हम नहीं, नेचर करती है ऐसा, जैसे कि सनफ्लावर और कॉटन में पहले कौन डेवलप होता है, मेल, जबकि फाइकस में क्या होता है, पहले कौन डेवलप होती है, फीमेल, ठीक है। सो यहाँ पर कंडीशन ये है कि जब आप मेल और फीमेल का मैच्योरिटी टाइम ही चेंज कर दोगे तो उसे बाहर से तो लेना ही पड़ेगा पोलन ग्रेन। तो क्या होगी बच्चों, जीनोगैमी कहते हैं इसे हम, और जीनोगैमी में वेरिएबिलिटी ज्यादा रहती है, ठीक है। डन हो गई इतनी बात, इसमें कोई टेंशन तो नहीं। चलो अब थर्ड हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड हम बाय द चेंज, ठीक है, ध्यान से देखो, by the change, by the change in the, in the position of the male and female part. ये क्या बोल दिया मैम आपने, चलो देखो ध्यान से। दो फ्लावर है मेरे पास, ठीक है। सपोज that कि ये दो फ्लावर मैं आपको बना के दिखा रही हूँ। I am not very good at it but let it be. अभी आपको जो करना है वो ध्यान से देखो। ये मैंने दो फ्लावर बनाए, ठीक है, दो फ्लावर बना रही हूँ, ध्यान से देखते जाना, ठीक। मुझे बताओ कि ये इसका स्टेमन है, ठीक है, ये इसका स्टेमन है, यहाँ पर ये इसका स्टेमन है, ठीक है। ओवरी कौन से कलर से बनाऊं, ठीक है, ओके नाउ, ओके नाउ ध्यान से देखो मेरी बात क्या बोल रही हूं मैं। ये एक फ्लावर है, ये एक फ्लावर है, ठीक है। आप क्या देख रहे हो, दोनों फ्लावर में मेल और फीमेल मैंने बना रखा है, ठीक है। मुझे बताओ कि ऑटोगेमी का चांस कौन से फ्लावर में ज्यादा होगा, मुझे बताओ। ऑब्वियसली मैम यहाँ पर जब पोलन ग्रेन बनेंगे तो ऊपर से नीचे आने पर किसी भी पॉलिनेटर की भी जरूरत नहीं होगी, अपने आप वो नीचे ऐसे जाके चला जाएगा।
ऐसे फ्लावर्स को ना रंगीन दिखने की भी जरूरत नहीं है, पता है तुमको। ऐसे फ्लावर जिनका स्टेमन पहले ऊपर रहता है और उनका फीमेल पार्ट नीचे रहता है, उनको किसी पॉलिनेटर की भी जरूरत नहीं, वो ऐसे निकाला और फट से नीचे दे दिया। और ये लोग बहुत क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहते हैं, बहुत पास पास रहते हैं। तो ऐसे फ्लावर जिसमें मेल पार्ट ऊपर रहता है, फीमेल पार्ट नीचे रहता है, उसमें पॉलिनेटर की भी जरूरत नहीं है, बाहर से पॉलिनेटर की जरूरत नहीं है, को चाहिए भी नहीं, और वहीं के वहीं वो डाल देंगे। पर यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको जो फीमेल है वो कैसी दिख रही है, ठीक है, फीमेल आपको अपर साइड में दिख रही है, दिख रही कि नहीं दिख रही है? फीमेल आपको ऊपर दिख रही है जबकि मेल पार्ट आपको नीचे दिख रहा है। अब यहाँ से ऊपर उठा के ऊपर ले जाना है तो हवा से तो उड़ सकता है, कोई टेंशन नहीं है, तो हवा भी तो एक पॉलिनेटिंग एजेंट ही है, है? नीचे से ऊपर कैसे ले जाओगे, भगवान हो क्या? भगवान भी आशीर्वाद देते हैं तो कुछ तो देते हैं, एजेंट हो गया भगवान का आशीर्वाद। तो नीचे से यहाँ से भैया यहाँ ले जा पाने में बड़ी दिक्कत होगी, तो ऐसे में आपको एजेंट की आवश्यकता होगी, ठीक है। अब ऐसे से ऐसे ले जाओगे तो ऑटोगेमी का चांस ऑलरेडी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, समझ आ रही बात। So if the female part is in the upper edge and the male part is in the lower edge, तब chances of autogamy will less, ठीक है। ऑटोगेमी क्या हो जाएगी, सीधी बात है, कम हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर अपर साइड में होगा तो भैया ऑटोगेमी के चांसेस क्या हो जाएंगे बोलो, यहाँ पर ऑटोगेमी के चांसेस मैक्सिमम, ठीक है। यहाँ पर ऑटोगेमी तो मान लो कि माशाअल्लाह, ठीक है, सुभान अल्लाह, चांसेस मैक्सिमम है यहाँ पे। पर यहाँ पर ऑटोगेमी के चांसेस क्या है बच्चों, यहाँ पर ऑटोगेमी के चांसेस लेस हैं, ऑटोगेमी लेस है, जबकि यहाँ पर जीनोगैमी मैक्सिमम है। जेनोगैमी समझ गए ना, बाहर से पोलन ग्रेन आने के चांसेस सबसे ज्यादा। डन है, डन है, डन है। सो, तीन तरीके से नेचर अपने आप को ऑटोगेमी करने से बचा लेती है, मैच्योरिटी को चेंज कर देती, अपने एजेस को चेंज कर देती, ऊपर नीचे कर लेती है। और एक क्या बताया था मैंने अभी, एक और है जो मुझे बताना है, एक और है, ओके। यहाँ पर मेल फीमेल का मैच्योरिटी टाइम भी चेंज करके कर सकती है। डन हो गए। आइए एक और कारण जो अभी आपको मैं पढ़ाने वाली हूँ, ध्यान से देखो, ठीक है। सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, तीन हो गए ना, तीन हो गए ना शायद, है ना। चौथा देखते हैं सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। ये भी करके ऑटोगेमी से प्लांट अपने आप को बचा लेता है। सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी ये क्या चीज बता दी मैम, ये पाप का घड़ा तो मतलब यहां पे ऐसा चेंज होगा, ध्यान से देखो, यहां पे बहुत मजा आएगा, देखो ध्यान से। यहां पर जो फीमेल है ना बच्चों, ये ये जो फीमेल आपकी बैठी हुई है पगली, ये जो फीमेल आपकी बैठी हुई है, है ना, ये ये जो फीमेल आपकी बैठी हुई है, इसके पास एक जीन होता है, ठीक है। ये अपने आप से पगला जाती है और अपने आप एक यहाँ पर एक जीन बना लेती है जिसे आप कहते हैं एस जीन।
ठीक है। अब देखो <laughs> और ये है इसके स्टेमन, ठीक है, ये है इसके स्टेमन, डन हो गई। अब ये क्या प्रोड्यूस करेंगे बेटा, पोलन ग्रेन, ठीक है, ये क्या प्रोड्यूस करेंगे, पोलन ग्रेन। पर तुमको पता है, तुमको पता है वैसे नॉर्मली जब हम इम्प्लांट कराते हैं तो हम कैसा ढूंढते हैं कि हमको ऐसा डोनर मिल जाए जो हमारा ही हो यार, क्योंकि बहुत दूर के डोर के डोनर का ऑर्गन हम रिसीव नहीं कर पाएँगे यार। पर यहाँ पर प्रॉब्लम पता क्या है, यहाँ पर ये जो एस जीन है ये क्या करता है, ये रिकॉग्नाइज कर लेता है। ध्यान से सुनो, एस जीन जो है ये क्या कर लेता है, रिकॉग्नाइज कर लेता है, ठीक है, recognise the self pollen grain, self pollen grain, ठीक है, ये अपने ही फ्लावर के पोलन ग्रेन को रिकॉग्नाइज कर लेता है कि अरे यार ये तो मेरा ही है और मेरा ही होगा, तो ये इसको यहाँ जाने से रोक देता है। समझ में आई बात? इसे कहते हैं सेल्फ इनकम्पैटिबल। मैं, मेरा साथी वही होगा जिसके साथ मैं बहुत कंपैटिबल हूँ, पर यहाँ पर सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी है, मतलब अपने ही पोलन ग्रेन को आप नहीं जाने दे रहे हो क्योंकि आपने अपने अंदर एक ऐसा जीन डेवलप कर लिया है जिसे हम एस जीन के नाम से जानते हैं। एस जीन अपने ही पोलन ग्रेन को अंदर नहीं आने देता, तो फर्टिलाइजेशन ऑटोगैमी होगी क्या? नहीं होगी। ऐसी कंडीशन में बेस्ट ऑटोगैमी होगी ही नहीं। ऑटोगैमी का चांसेस लेस वेस तो छोड़ो, इसमें ऑटोगैमी होगी ही नहीं, क्योंकि हमारे पास एक ऐसा जीन है जो हमारे ही पोलन ग्रेन को आने नहीं देता। यहाँ पर जीनोगैमी, जीनोगैमी होगी, और इवन मैं आपको बताऊँ यहाँ पर जाइटोनोगैमी भी नहीं होगी। जाइटोनोगैमी भी क्यों नहीं होगी? क्योंकि ऑलरेडी सा-, सारे जो फ्ला-, फ्लावर है वो एक ही स्पीशीज के, तो सबके पास एस जीन होगा, तो उनके पास जाइटोनोगैमी भी नहीं होगी। समझ में आ गई बात? तो फलाना तरीकों से हम ऑटोगैमी से बच सकते हैं। एक बार रिवाइज करेंगे किस तरीके से, या तो आप यूनिसेक्सुअलिटी चेंज कर दो, ठीक है, मतलब हम इसमें क्या चांसेस कम हो जाते हैं, जैसे कि मेल प्लांट अलग है, फीमेल प्लांट अलग है, तो यहाँ पर चांसेस कम है। मेल फ्लावर अलग है एक ही प्लांट में, पर फिर भी ऑटोगेमी तो नहीं होगी, मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर अलग है, ठीक है। दूसरी कंडीशन में हमने पढ़ा कि हम लोग अगर उसका मैच्योरिटी टाइम चेंज कर दें तो भी हो सकता है। फिर तीसरा हम लोगों ने पढ़ा कि हम उसकी पोजीशन चेंज कर दें मेल और फीमेल की तो भी हो सकता है। और चौथा हमने पढ़ा self incompatibility, it is the best, वो ये प्लांट बेस्ट होते हैं जिनमें सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी होता है, और ये तो बिल्कुल ही ऑटोगैमी होने नहीं देते, ठीक है। अब आ जाओ मेरे बच्चों, इसकी एक बार हम लोग थ्योरी पढ़ ले तो थोड़ा मजा आ जाए। चलो अब इसकी थ्योरी देख लेते हैं अपन, फिर अपन जो है बस हो गया। फिर उसके बाद अपन जो मोड्स ऑफ पॉलिनेशन है वो अपन लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि अभी लेक्चर बहुत लंबा हो जा रहा है। सो we know that कि हमारे पास तीन मोड ऑफ पॉलिनेशन है, ऑटोगैमी, जाइटोनोगैमी और जेनोगैमी। ऑटोगैमी का मतलब क्या होता है? The transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the same flower. ये लिख भी दिया था मैंने, सेम फ्लावर में हो रहा है। देखो आगे बढ़े, Next is what? Adaptation seen in the plant to ensure the self pollination. ठीक है, प्लांट ने, हम लोगों ने ये पढ़ा कि प्लांट ने, हम प्लांट ने ऐसा क्या अडेप्ट किया कि वो सेल्फ पॉलिनेशन से बच सके। हमने ये पढ़ा, हम लोगों ने कौन से टॉपिक के अंदर पढ़ा, क्रॉस ब्रीडिंग के अंदर, ठीक है, कि भैया ये, ये प्लांट अपने आप में अडेप्ट कर लेता है जिसकी वजह से वो क्रॉस सेल्फ पॉलिनेशन या ऑटोगैमी से बच जाता है। पर भैया प्लांट में मेरे बच्चों ऐसा क्या था कि ऑटोगैमी होनी पड़ी, पड़ी तो ऑटोगैमी होने के लिए अडेप्टेशन अलग हुए और ऑटोगैमी ना होने के लिए अडेप्टेशन अलग हुए। तो ऑटोगैमी ना होने के लिए अडेप्टेशन क्या हुआ मेरे बच्चों, क्रॉस ब्रीडिंग। और ऑटो, ऑटोगैमी होने के लिए क्या अडेप्टेशन हुए, आओ देखो, बाइसेक्सुअलिटी। सबसे पहला क्या हुआ बच्चों, बाइसेक्सुअलिटी। जो प्लांट था उसमें मेल और फीमेल के जो वर्ल थे, जो स्टेमन और आपके एंथर स्टिग्मा, इन सब के स्टेमन और आपके पिस्टल, इनका वर्ल था वो सेम ही फ्लावर में पाया जाने लगा, जिसकी वजह से ऑटोगैमी के चांसेस बढ़ गए। Homogamy, maturation of both androecium and gynoecium at the same time, ठीक है, हम लोगों ने प्रिवेंट करने के लिए उनका मैच्योरिटी टाइम अलग-अलग कर दिया था, सनफ्लावर कॉटन वगैरह पढ़ा हम लोगों ने इसमें। पर अगर ऑटोगैमी उन फ्लावर में सबसे ज़्यादा होती है जिनमें मेल और फीमेल फ्लावर दोनों एक ही टाइम पे मैच्योर होते हैं मेरे बच्चों, ठीक है, मेल और फीमेल एक ही टाइम पे मैच्योर होंगे पार्ट, तो क्या होगा, एक ही फ्लावर में दोनों पार्ट हैं और दोनों पार्ट एक ही समय पे मैच्योर होते हैं, तो जिससे क्या होगा, जिससे भैया इधर पोलन ग्रेन निकला, वो बैठी है ओवरी, स्टिग्मा रिसेप्टिव बना हुआ है, तुरंत एंथर ने अपने पोलन ग्रेन रिलीज किए स्टिग्मा में और पॉलिनेशन हो गया, डन है। आगे देखें क्लिस्टोगैमी, क्लिस्टोगैमी चास्मोगैमस फ्लावर और क्लिस्टोगैमस फ्लावर पढ़ा है। क्लिस्टोगैमस फ्लावर भी क्या होता है, क्लिस्टोगैमस फ्लावर बहुत ही बंधे बंधे फ्लावर होते हैं, जिसकी वजह से मेल और फीमेल बहुत बहुत पास पास होते हैं। ये कलरफुल फ्लावर नहीं होते हैं, पर ये इंश्योर करते हैं कि हम अपना ही पोलन ग्रेन ले लें। इसका काम ये होता है कि सिर्फ सीड बना दो, कंटिन्यूटी ऑफ फ्लावर और प्लांट की बनाए रखो, भले ही वेरिएबिलिटी हो या ना हो। क्लिस्टोगैमस फ्लावर ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें फ्लावर ओपन नहीं होते, पढ़ाया, इसमें एंथर और स्टिग्मा बहुत क्लोज होते हैं, एंथर जो है वो वहीं पर फट जाता है और वहीं पर अपने पोलन ग्रेन को रिलीज कर देता है, ठीक है, क्योंकि वो बड़े ही पास पास होते हैं। So this is the chasmogamous flower जो ओपन होते हैं। एग्जाम्पल क्या पढ़ाया था, ऑक्सैलिस, कैमोलिना और वेयोला, ठीक है, और ये है क्लिस्टोगैमस फ्लावर, एनसीईआरटी में चीज दी हुई है, okay. Some plant like Viola, common pansy, Oxalis and Commelina produces both type of flower. NCERT की है। ओपन फ्लावर को हम चैस्मोगैमस फ्लावर कहते हैं और क्लोज फ्लावर को हम क्लेस्टोगैमस फ्लावर कहते हैं। डन हो गई बात। देखो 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 कितने सुंदर फ्लावर है। आगे देखते हैं प्रॉफिट ऑफ क्लेस्टोगैमी, ठीक है, क्या प्रॉफिट होगा बोलो मुझे। इसका ये प्रॉफिट होगा कि कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ तो बनी रहेगी यार, भले ही वेरिएबिलिटी नहीं मिले तो नहीं मिले भाई, जो हरे वाले फ्लावर होते हैं जो पास पास होते हैं वो कम से कम सीड तो बना ही देते हैं, ठीक है। सो सीड फॉर्मेशन इंश्योर रहता है और साथ ही साथ कोई मगजमारी नहीं कि पॉलिनेटर लाओ, पोलन ग्रेन लाओ, ये लाओ वो लाओ, नहीं यार, सब पास पास है, अपने आप ही पोलन ग्रेन ले लेते हैं, कोई टेंशन नहीं।
So it ensures that seed formation even absence of pollinating agent. साथ ही साथ नंबर ऑफ सीड्स ज़्यादा बनेंगे, कोई हमको बाहर से पॉलिनेटर लाने की जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पॉलिनेटर लाने की जरूरत नहीं है, बहुत मेहनत करने की जरूरत नहीं है, बहुत टेक्निक लगाने की जरूरत नहीं है। So it is cheaper for the plant as there is no costly nectar और the fragrance which plant has to produce for the pollination. इसमें जो है सुंदर रंभा की तरह फ्लावर को तैयार नहीं होना पड़ता कि आओ पोलन ग्रेन मेरे पास आओ मुझे अट्रैक्ट करने के लिए। इसमें कोई टेंशन नहीं, क्योंकि उनको पता है कि पोलन ग्रेन तो आएगा, क्योंकि बाजू वाला ही है अपना जो है जिससे बच्चे पैदा करना है। डिसएडवांटेज ऑफ क्लेस्टोगैमी की क्या है बताओ मुझे। क्लेस्टो देखो इस टाइप के फ्लावर दिखेंगे आपको, कोई कलर वलर नहीं दिखाई देगा। डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज ये है कि इसमें आपको जेनेटिक डाइवर्सिटी नहीं मिलेगी। आई बात समझ में? इसमें आपको जेनेटिक डाइवर्सिटी नहीं मिलेगी बच्चों। जेनेटिक डाइवर्सिटी जो है मतलब वेरिएबिलिटी आपको नहीं मिलेगी, आपको डिफरेंस नहीं समझ में आएगा, आपको इवोल्यूशन नहीं मिलेगा, सीधी बात है। Bud pollination, when the self pollination occur in the bud stage. अच्छा ये समझ गए, क्लिस्टोगैमस से भी हम ऑटोगैमी को बढ़ावा मिलता है, चैस्मोगैमी से ऑटोगैमस को घटावा मिलता है, ठीक है। Bud pollination, when the self pollination occur in the bud stage before the opening of flower, जैसे pea and rice. Bud pollination का मतलब है कि फ्लावर खुला ही नहीं और उसके पहले ही पॉलिनेशन हो गया है, तो बा, बाजू में होगा आपका पोलन ग्रेन, तभी तो हुआ ना पी एंड राइस। जाइटोनोगैमी, नेक्स्ट क्या था? Geitonogamy, this is the second type of pollination. The transfer of pollen grain from the anther to the stigma of another flower of the same plant. यहाँ पर जो आपके मेल और फीमेल फ्लावर होने चाहिए वो सेम ही प्लांट में होने चाहिए, क्योंकि डिफरेंट प्लांट अगर आपने यूज कर लिया then this is the xenogamy, ठीक है। तो आपका सेम प्लांट में होने चाहिए मेल और फीमेल फ्लावर, और फिर पोलन ग्रेन का ट्रांसफर स्टिग्मा में होगा। The transfer involves the agent of pollination, hence functionally it is a cross pollination, ठीक है। क्योंकि हमें पोलन ग्रेन को ले जाने के लिए हवा, पानी, ओला गोला की जरूरत पड़ेगी, इसलिए हम इसे सेल्फ पॉलिनेशन कंसीडर नहीं कर सकते, हम इसे क्रॉस पॉलिनेशन ही कंसीडर करेंगे, ठीक है। जबकि ये होता ऑटोगैमी जैसा, भैया है तो सेम ही फ्लावर ना, पर, पर आपको पता है, अम, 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 इसमें भी क्रॉस पॉलिनेशन क्यों नहीं हो सकता, बाहर से आ जाए, ठीक है। Genetically similar to the autogamy since the pollen grains come from the same plant, ठीक है। आगे बढ़े, ये देखो, ये geitonogamy. Xenogamy, the transfer of pollen grain from the anther to the stigma of another flower of different plant of same species. समझ गए आप? ऐसा नहीं हो सकता कि भैया मुझे ये मेरा पोलन ग्रेन है ये और ये जाके मैं गुलाब का पोलन ग्रेन है और गेंदे के स्टिग्मा में गिरा रही हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। स्पीशीज सेम होनी चाहिए। गुलाब का पोलन ग्रेन है तो गुलाब रेड कलर के गुलाब पीले कलर के गुलाब में गिरा दो, टेंशन नहीं है। पर याद रखो कि भैया ऐसा है कि गेंदे में मत गिरा देना जाके, क्योंकि डिफरेंट स्पीशीज का फिर वही है कि हम क्यों रिसीव करें किसी और का pollen grain. This is the only type of pollination which bring the genetically different types of pollen grains to the stigma. इसी की वजह से हमें जेनेटिक वेरिएबिलिटी मिलती है और यही एक मेथड है जिससे हम लोग different types of pollen grain को डिफरेंट फ्लावर्स में गिरा सकते हैं, ठीक है। आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस ध्यान से पढ़िए, एनसीईआरटी के है, ठीक। क्या है?
तो हमने ये मेथड पढ़ा कि किस तरीके से ऑटोगेमस को बढ़ावा मिलता है, और अब हम ये पढ़ने वाले हैं कि किस तरीके से ऑटोगेमस को हम रोक सकते हैं, ऑटोगेमी को, और जेनेटिक वेरिएबिलिटी बढ़ा सकते हैं। Majority of flowering plant produces hermaphrodite flower. Angiospermic, maximum angiospermic जो फ्लावर है वो है हर्माफ्रोडाइट, ठीक है, मतलब मेल और फीमेल एक ही फ्लावर में। And pollen grain are likely to come in contact with the stigma of the same flower, obviously बाजू वाले को ज्यादा प्रेफरेंस दोगे ना। Continuous self pollination resulting results in the inbreeding depression, inbreeding depression होने लगेगा। ये देखो, ये this is the cross pollination बेटा, ये cross pollination, this is not self pollination, okay, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, इनब्रीडिंग डिप्रेशन से क्या आती है, इनफर्टिलिटी आने लगती है। Flowering plant have developed many devices to discourage the self self pollination. Flowering plant ने अपने आप के अंदर कुछ ऐसे चेंज कर लिए हैं जिससे सेल्फ पॉलिनेशन को वो डिस्करेज करते हैं और इंकरेज किसको करते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन को। In some species pollen release and stigma receptivity are not synchronized. पढ़ा हम लोगों ने, नहीं सिंक्रोनाइज करो कोई टेंशन नहीं है, पढ़ लिया हम लोगों ने। कभी पोलन ग्रेन को पहले डेवलप करो, चाहे चाहे यार ये पढ़ा है ना यार, तुम लोग कैसे करते हो यार, तुम लोग मेरे को रोना दिलवा देते हो यार। देखो पढ़ा है ना हम लोगों ने <laughs> ये डाइकोगैमी पढ़ा है ना, तो हम लोगों ने पढ़ा है ना, ये क्या टेंशन है इसमें। तो अगर ये सिंक्रोनाइज नहीं होंगे तो भाई कोई पहले डेवलप हो जाएगा तो अपना काम करना पहले शुरू कर देगा, कोई बाद में डेवलप होगा तो ऑटोगेमी की चांस नहीं है। Either the pollen is released before the stigma become receptive और the stigma become receptive much before the release of pollen. सीधी बात ये है, ठीक है। आगे बढ़े। In some other species the anther and stigma are placed in different position, ठीक है। पोजीशन पोलन ग्रेन हमेशा जनरली जो होता है, जो आपका वो है स्टिग्मा को बड़ा करोगे तो ऑटोगेमी के चांसेस घट जाते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। जिसकी वजह से पोलन ग्रेन और कुछ भी करो, पोलन जो आपका एंथर है ना, जो आपका वो है एंथर वाला पार्ट है और स्टिग्मा वाला पार्ट है, ये पास पास नहीं होने चाहिए, भले किसी को ऊपर नीचे कर दो, पास पास नहीं होंगे तो सेल्फ पॉलिनेशन का कोई चांस ही नहीं है। ये सारे जो कहानी है ना फ्लावर में अरेंजमेंट की, इसकी वजह से हम लोग सेल्फ पॉलिनेशन से बच सकते हैं, ठीक है। The third device to prevent inbreeding is self incompatibility, gene gene S gene, ठीक है। This is the genetic mechanism and prevent self pollination from the same flower और other flowers of the same plant. Even तुमको बताऊं मैं, हाँ तो मैंने ये भी पढ़ाया तुमको कि एक तो तुम सेम फ्लावर का भी पोलन ग्रेन रिसीव नहीं करोगे और उसी प्लांट में भी अगर कोई फ्लावर लगा हुआ है उसका भी पोलन ग्रेन रिसीव नहीं करोगे। From the fertilizing the ovule by inhibiting the pollen germination on the pollen tube, growth in the pistil. वो जर्मिनेट ही होने नहीं देगा, वो आ भी जाओगे तो वो बोलेगा ए, इसको नहीं लेना है अपने को, इसको जर्मिनेट ही मत होने दो। Another device is to prevent the self pollination in the production of unisexual flower. यही पढ़ाया मैंने आपको, आई डोंट थिंक सो कि इसके अलावा मैंने कुछ अलग सा आपको पढ़ाया, यही वाला पढ़ाया सारे हैं, ठीक है। चलो Both male and female flowers are present on the same plant such as castor and maize to prevent the autogamy but not geitonogamy. ये पढ़ाया मैंने आपको। यूनिसेक्सुअलिटी में दो चीजें पढ़ाई थी, मोनोशियस और डायोशियस, ठीक है। मोनोशियस में क्या पढ़ाया था कि भले ही आपका प्लांट मोनोशियस हो, ठीक है, हम लोगों को, हम लोगों ने क्या पढ़ा, भले ही प्लांट आपका मोनोशियस हो, ठीक है, बाइसेक्सुअल हो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, पर याद रखिएगा कि आपके जो फ्लावर होने चाहिए वो अलग-अलग होने चाहिए, मतलब मेल फ्लावर अलग होना चाहिए, फीमेल फ्लावर अलग होना चाहिए, भले प्लांट सेम हो, कम से कम ऑटोगैमी से तो प्रिवेंट हो सकते हैं। फिर मैंने आपको डायोशियस कंडीशन यूनिसेक्सुअलिटी में पढ़ाई, जिसमें मैंने आपको बताया वो प्लांट ही अलग कर दो यार, मेल प्लांट अलग फीमेल प्लांट अलग, तो पपाया जैसे एग्जाम्पल पढ़ाया, जिससे क्या होगा भैया, सीधी बात है डायोशी कहते हैं इसको, और इससे हमको ऑटोगैमी होने का कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। सेवरल स्पीशीज जैसे papaya, male and female flower present on the different plant, each plant इधर मेल और फीमेल डायोशी, अलग बाहरी से आएगा क्योंकि है ही नहीं उसके पास। This condition prevent both autogamy and geitonogamy. यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जीनोगैमी हो सकती है, ठीक है, ये आपको मैंने बताया था। चलिए अब हम लोग रीड कर लेते हैं एनसीईआरटी, ठीक है, अब एनसीईआरटी रीड कर लें, आ जाओ। Pollination. In the preceding section you have learned that the male and female gamete in the flowering plant are produced, uh, फिर से ठीक है, पहले हम लोगों ने पढ़ा कि male and female gametes in the flowering plant are produced in the pollen grain and embryo sac. ये गैमेटोफाइट है, मेल का गैमेटोफाइट जिसमें गैमेट बनेगा पोलन ग्रेन, फीमेल का गैमेटोफाइट जिसमें क्या बनेगा बच्चों मेरे, जिसमें क्या बनेगा एक्सेल एम्ब्रियो सैक, ठीक है, respectively. Both gamete are non motile, ठीक है, पोलन ग्रेन को आने के लिए हवा पानी गोला चाहिए, ओके। पर mainly why we are doing this, why we are doing the pollination, main objective of the pollination to achieve the fertilization. Pollination is the mechanism to achieve this objective. Which objective? Fertilization. The transfer of pollen grain shed from the anther to the stigma or the pistil is known as pollination. ठीक है भैया, एंथर से पोलन ग्रेन को लाओ, स्टिग्मा में छोड़ दो। Flowering plant have evolved the amazing array of the adaptation to achieve the pollination. बहुत सारे मैकेनिज्म अचीव कर लिए हम लोगों ने। They make use of external agent to achieve the pollination. कौन से एजेंट हैं हमारे लिए अलग लेक्चर है, ठीक है। कितने प्रकार के पॉलिनेशन होते हैं? Three kinds of pollination we have. One is the autogamy. Autogamy क्या होता है? इस पॉलिनेशन में सेम फ्लावर में ही एंथर और स्टिग्मा है, ठीक है, और एंथर से पोलन ग्रेन निकल के उसी फ्लावर के स्टिग्मा में चला जाएगा, ठीक है, डन हो गया। So transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the same flower. In a normal flower which opens, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, एक एक लाइन एनसीईआरटी की सिर्फ आप मगज मार के इसीलिए पढ़वाती हूँ, जबकि स्लाइड में सब लिखा होता है, ताकि तुमको दिल से ये चैन मिले कि एटलीस्ट मेरी टेक्स्ट बुक कंप्लीट है, ठीक है। टेक्स्ट बुक कंप्लीट करने से मनुष्य के जीवन में एक अलग तरीके का कॉन्फिडेंस आता है बच्चों, समझ में आई बात। वो इस बात से निश्चिंत हो जाता है कि मैम का कंटेंट कौन से सीक्वेंस का है, अगर मैम के कंटेंट को हमको और अच्छे से पढ़ना है तो हम ये रेफरेंस बुक तो फॉलो कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। पर मैम कौन से सीक्वेंस से पढ़ाती है, एनसीईआरटी सीक्वेंस से पढ़ाती है। डिटेल पढ़ना है मैम के वीडियोस देखो, डिटेल पढ़ना है आप और कोई बुक कंसिडर कर लो, कर लो। पर आपको याद रखना है कि if you completed your text book which is the NCERT, which is the बाप, which is the mummy, which is everything for you, if you wanted to qualify the NEET. If you don't have ability to read the NCERT line to line, word to word, then leave it, yeah, leave it. जरूरी नहीं कि हर कोई डॉक्टर बने, पर if you are in is in the my class, ठीक है, अगर आप मेरी क्लास में हैं तो you have to come with the NCERT. We, we have to learn line to line and word to word. If you are not doing this, this is not worth for the NEET. Okay, so anybody who is thinking that the magnet brain is enough for the NEET, the, the jawab is yes. Okay, मैं तुम्हें वो सारी चीज़ें पढ़ा देती हूँ जो नीट में आने वाली हैं। इवन मैंने एक लाइव सेशन भी लिया जिसमें मैंने तुमको प्रूफ्स भी दिए। अब और से, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कर सकती। So anybody who is asking this magnet brain is enough for NEET, yes it is, yes it is, ठीक है। डोंट आई, मैं किसी सबके अपनी अपनी प्रायोरिटीज़ हैं क्योंकि उनको किससे पढ़ना है, आप पढ़ सकते हो जिसे पढ़ना है। पर अगर आपके मन में ये सवाल है नीट होगा कि नहीं होगा, सो अगर आप मेरे वीडियोस रेगुलरली फॉलो करते हैं तो आपका नीट डेफिनेटली होगा। रही बात एमसीक्यूज़ की, वो भी आपको कराए जाएंगे, थोड़ा पेशेंस रखिए, एक बार अपना थ्योरी कंप्लीट कर लेते हैं, then will move to the MCQs, ठीक है। चलो उसके बाद तो आपको ये समझ में आ गया ऑटोगैमी क्या है, same flower. In a normal flower which opens exposes the anther and stigma, complete autogamy is rather rare, ठीक है। अगर एंथर और स्टिग्मा खुले हुए हैं तो उसमें ऑटोगैमी होने के चांसेस थोड़े से कम होते हैं, क्योंकि बाहर से आप पोलन ग्रेन किसी स्टिग्मा में लाकर उसी फ्लावर के छोड़ सकते हैं, क्योंकि खुला हुआ फ्लावर है। Autogamy in such flower requires synchrony in pollen release and stigma receptivity, and also anther and stigma should, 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 ठीक है, should lie close to each other so that the self pollination can occur. इसमें क्या होगा, अगर फ्लावर ओपन होगा तो बाहर से पोलन ग्रेन आने के चांसेस ज्यादा है। साथ ही साथ अगर फ्लावर में मेल और फीमेल सही टाइम पे डेवलप नहीं होते, एक साथ नहीं डेवलप होते हैं, या रिसेप्टिव नहीं है स्टिग्मा पोलन ग्रेन लेने के लिए तैयार नहीं है, तो भी ऑटोगैमी के चांसेस घट जाते हैं। तो हमें याद रखना है कि फ्लावर बहुत ज़्यादा ओपन मत रखिए। दूसरी बात यह है, जो फ्लावर एडेप्टेशन ऑटोगैमी का हुआ है वो दो, दो बहुत पास पास होते हैं, जिसकी वजह से पोलन ग्रेन कहीं और जाने का चांस ही नहीं है, वहीं ले लेगा। Some plant such as viola, oxalis, commelina, इनमें दो प्रकार के फ्लावर होते हैं, चैस्मोगैमस एंड क्लिस्टोगैमस। बंधा हुआ फ्लावर जिसमें सीड बनेगा, it is the cleistogamous flower. खुला हुआ फ्लावर जिसमें जीनोगैमी एंड जाइटोनोगैमी के चांसेस है, it is the chasmogamous flower, ठीक है। ओके, ठीक है। Cleistogamous flower do not open at all. In such flower the anthers and stigma lies close to each other so that the autogamy will increases. मतलब जब एंथर डाइसेस करेगा, फटेगा, तो वो सीधे सीधे क्या करेगा, सीधे सीधे जाके जा सीधे सीधे जाके क्या गिर जाएगा, स्टिग्मा के ऊपर गिर जाएगा, ठीक है, और पॉलिनेशन हो जाएगा। इसका फायदा ये है कि प्लांट जो है पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहेंगे, ठीक है, सीड बनना इंश्योर है, ठीक है। Such cleistogamous flowers are irre-, invariably autogamous as there is no chance of cross pollination landing on the stigma. Cleistogamous flower produces ensured seed set even the absence of pollinators. नहीं भी होगा pollinator तो भी seed तो बनेगा ही, ठीक है। इसके disadvantage ये है कि हमको variability नहीं मिलेगी और advantage ये है कि हमको बहुत महंगा pollinator नहीं इस्तेमाल करना पड़ेगा, बाहर से लाना पड़ेगा pollen को, और seed तो बनेगा ही, ठीक है। Geitonogamy, the transfer of pollen grain from the anther to the stigma of another flower of the same plant. Plant same होना चाहिए, flower different होना चाहिए। Although geitonogamy is, uh, shows the cross pollination, क्योंकि flower तो different ही है, ठीक है, और एक flower से जब हम pollen grain को दूसरे flower में ले जाते हैं तो हमको agent चाहिए, क्योंकि pollen grain move खुद से नहीं कर सकता। Genetically it is similar to the autogamy, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेटली जेनेटिक, uh, कॉम्पोजिशन एक दो फ्लावर्स का सेम प्लांट के एक ही होगा, पर ये क्योंकि आपको एजेंट की जरूरत पड़ रही है इसलिए क्रॉस पॉलिनेशन है। जेनोगैमी, पोलन ग्रेन का ट्रांसफर करना है आपको दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा में, पर प्लांट दूसरा होना चाहिए, और ये जो है सबसे ज्यादा वेरिएशन जो है जेनेटिकली डिफरेंस जो लाता है वो जेनोगैमी होता है। नाउ अगर आप आउट क्या है ऑटोगैमी से प्रिवेंशन चाहते हैं, ये क्या हो रहा है, अगर हम चाहते हैं कि ऑटोगैमी से प्रिवेंशन हो, हम चाहते हैं कि प्लांट चाहता है कि वेरिएबिलिटी वो दे, तो प्लांट ने अपने अंदर खुद से बहुत सारे चेंज किए हैं, ठीक है। So majority of flowering plant, this is the outbreeding devices जिसके बारे में मैंने आपको पढ़ा है। एजेंट ऑफ पॉलिनेशन मैं नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगी। Majority of flowering plant produce the hermaphrodite flower and pollen grains are likely to come in contact with the stigma of same flower. बिल्कुल सही बात है। Self pollination result in inbreeding depression हो सकता है, जिसकी वजह से कंटिन्यूअसली सेल्फ पॉलिनेशन करते रहोगे तो। Flowering plant have developed many devices to discourage the self-pollination and encourage the cross-pollination. In some species, uh, uh, in some species, pollen release and stigma receptivity is not synchronized. Pollen grain मैंने आपको बताया प्रोटोएंड्रस कंडीशन सनफ्लावर में बताया कि इसमें मेल पहले डेवलप हो जाता है, फीमेल रेडी नहीं होती रिसीव करने के लिए। तो भैया फी-, अभी फीमेल रेडी नहीं, जब रेडी होगी तो किसी और से पोलन ग्रेन ले लेगी, ठीक है। सो अगर हम उसका पैटर्न ऑफ, अ, डेवलपमेंट मतलब मैच्योरिटी चेंज कर दे तो क्रॉस पॉलिनेशन हम कर सकते हैं और सेल्फ पॉलिनेशन घटा सकते हैं, ठीक है। सो, अ, क्या था, इधर pollen is release before the stigma being receptive, इसे क्या क्या कंडीशन कहते हैं, प्रोटोएंड्रस। और या फिर पोलन पहले फीमेल डेवलप हो जाए, मेल बाद में डेवलप हो, it is protogynous condition. In some other species anther and stigma place in different positions.
हमें किसी भी तरीके से हमको पोजीशन अगर हम ऊपर नीचे कर दें तो पोलन ग्रेन पहुंच ही नहीं पाए, उसको देर लगे, इससे पहले कि कहीं और से पोलन ग्रेन आ जाएगा, तो ऑटोगेमी प्रिवेंट हो जाएगी, ठीक है। Both of these devices prevent the autogamy, इन दोनों की वजह से ऑटोगेमी प्रिवेंट होगी। The third device to prevent the inbreeding is self incompatibility, ठीक है। This genetic mechanism prevents the self pollination from the same flower और other flower of the same plant. इससे क्या होता है, ये बेस्ट मेथड है, इसमें आप ना जाइटोनोगेमी कर सकते हो इन प्लांट्स में, ना आप ऑटोगेमी कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ जैनोगेमी कर सकते हो। जेनेटिक वेरिएबिलिटी इन्हीं प्लांट्स में सबसे अधिक मिलेगी, क्योंकि सेम फ्लावर को भी एक ही प्लांट के यूज करोगे तो भैया जेनेटिक कॉम्पोजिशन तो एक प्लांट, बाप तो एक ही है ना, बच्चे दो हैं तो क्या हुआ। नाउ ओके, बाय इनहिबिटिंग, इसमें क्या करना है हमको, हमको सेल्फ पॉलिनेशन से बचाना है। इसमें हमको क्या करना है, self pollination from the fertilizing the ovule by inhibiting the pollen germination of pollen tube on the pistil. किसी भी तरीके से हमको पोलन को जर्मिनेट नहीं होना देना है, क्योंकि ऊपर से ही वो जो आपका वो है ना स्टिग्मा, उसके पास जीन्स होते हैं जो बोलते हैं नहीं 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 ये वाला नहीं चाहिए, दूसरा वाला चाहिए हमको। Another device to prevent the self pollination is the production of unisexual flower, जिसमें मैंने आपको क्या पढ़ाया था, डायोशियस फ्लावर और मोनोशियस फ्लावर के बारे में। मोनोशियस में मैंने एग्जाम्पल आपको क्या बताया, कॉटन और मेज, और डायोशियस में पपाया। डन। अगर मेल और फीमेल सेम प्लांट में है, जैसे कैस्टर एंड मेज, मोनोशियस इनको हम कहते हैं, मोनोशियस यूनिसेक्सुअल आपका वो है फ्लावर है पर बाइसेक्सुअल प्लांट है, इससे प्रिवेंट हो सकती है ऑटोगेमी, पर एक्चुअली जाइटोनोगेमी आप प्रिवेंट नहीं कर पाएंगे, तो इसमें जेनेटिक वेरिएबिलिटी आपको थोड़ी कम दिखेगी। इन सेवरल स्पीशीज जैसे कि पपाया, मेल एंड फीमेल जो होते हैं वो प्लांट ही अलग है, तो भैया इसमें जाइटोनोगेमी होने का कोई चांस नहीं, ऑटोगेमी होने का कोई चांस नहीं, आपको सिर्फ और सिर्फ क्या मिलेंगे, जेनोगेमी। इसलिए पपाया में आपको इतने सारे वेराइटीज मिलते हैं। समझ में आई बात। और जब मेल और फीमेल अलग अलग प्लांट में हो तो इसे हम डायोशी कहते हैं। This condition prevent both autogamy and geitonogamy. Done हो गई इतनी बात, ठीक है बच्चों। सो आज की क्लास में हमने क्या क्या सीखा है एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ, जिससे मेरे बच्चों को समझ में आ जाए कि आज हमने क्या क्या सीखा। एक पेज से रिवाइज करते हैं। टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन हमने सीखा, ठीक है, पॉलिनेशन क्या होता है हमने सीखा, हमने टाइप्स ऑफ फ्लावर सीखे, हमने टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन सीखा, जिसमें सबसे पहले मैंने ऑटोगेमी में आपको पढ़ाया। आपको मैंने बताया कि ऑटोगेमी के बाद मैंने आपको बताया कि कौन से ऐसे कारण हैं जो ऑटोगेमी को प्रमोट करते हैं, कौन से ऐसे कारण हैं जो ऑटोगेमी को प्रिवेंट करते हैं। ऑटोगेमी को प्रिवेंट करने के लिए मैंने अब आपको बहुत सारी आउटब्रीडिंग टेक्निक्स बताई जो प्लांट खुद डेवलप करता है, यूनिसेक्सुअलिटी, ठीक है, डाइको डाइकोगेमी, फिर आपका ये वाला जिसमें पोजीशन आपको चेंज करना है, एंड फिर सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। उसके बाद मैंने आपको बताया कि क्या क्या बेनिफिट है ऑटोगेमी के और क्या क्या डिसएडवांटेज है, ठीक है। फिर मैंने आपको पढ़ाया जाइटोनोगेमी और फिर मैंने आपको पढ़ाया जेनोगेमी, ठीक है। फिर मैंने आपको एक दो क्वेश्चन भी करा दिए, ठीक है, जेनोगेमी पढ़ा दिया।
उसके बाद मैंने आपको चैस्मोगैमस और क्लिस्टोगैमस फ्लावर के बारे में बताया और उनके एग्जाम्पल्स भी बताए। समझ आ गई? तो एक ही प्लांट में भी अगर दूर दूर फ्लावर लगे हैं तो हमें कोई एजेंट चाहिए होगा जो पोलन ग्रेन को फीमेल पार्ट तक पहुंचा सके। And if we are talking about the xenogamy, तब तो कोई डिस्कशन करने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि जेनोगैमी में तो हमें श्योर शॉट एक एजेंट चाहिए ही है, बिना एजेंट के आप पॉलिनेशन नहीं करा सकते हो मेरे लल्ला। सो आज हम उन्हीं एजेंट के बारे में पढ़ेंगे कि भैया ये कौन है, कहाँ से आते हैं ये लोग जो पोलन ग्रेन को फीमेल पार्ट तक पहुंचाते हैं। ठीक है, इसको शुरू करने से पहले तुम लोग मुझे बताना कि मेरा नया चश्मा कैसा लग रहा है, क्योंकि मैंने सोचा कि थोड़ा चेंज करना चाहिए जीवन में, प-, बदलाव ही प्रकृति का नियम है, तो चलो थोड़ा चश्मा ही चेंज करते हैं, अपने आप को तो बदल नहीं सकती मैं। खैर चलो, so let's start with the agent of pollination. शुरू कर लें आज की क्लास, शुरू कर लें अपन लोग, ठीक है, मजा आएगा। ठीक है, ये क्लास आपके लिए बड़ी ही अच्छी क्लास होने वाली है, क्योंकि इस क्लास से आपको क्वेश्चन आते हैं नीट में, समझ में आ गई बात। और जिस क्लास से भी क्वेश्चन आए नीट में, उस क्लास को हम लोग छोड़ेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक मानेगा नहीं। यार तुम लोग ना ध्यान से देखा करो मेरा लेक्चर, एक एक लाइन उसमें पढ़ाती हूं मैं। अब देखो, एजेंट दो प्रकार के हो सकते हैं, ठीक है, या तो कोई एजेंट लिविंग हो सकता है मेरे बच्चों, और या तो कोई एजेंट नॉन लिविंग हो सकता है। समझ में आ गई बात। जैसे कि लिविंग है, अब शिप्रा मैम पोलन ग्रेन को पकड़े और जाके फीमेल के पास में छोड़ दे, तो शिप्रा मैम क्या है, लिविंग है कि नॉन लिविंग है, बताओ जरा। तुम्हारी मैडम क्या है, लिविंग है ना। तो अगर कोई लिविंग एजेंट की हम बात कर रहे हैं तो this is the biotic agent मेरे बच्चों, ठीक है, biotic agent. Okay, biotic agent कौन से एजेंट होते हैं, जो लिविंग होते हैं। समझ में आ गई बात। लिविंग एजेंट्स को हम बायोटिक एजेंट के नाम से जानते हैं। समझ में आई बात। तो अगर कोई लिविंग थिंग अपने ऊपर पोलन ग्रेन्स को चिपकाकर फीमेल पार्ट में छोड़ रहा है तो कौन ट्रांसफर कर रहा है, एजेंट क्या होते हैं, agent helps in the transfer of pollen grain मेरे बच्चों, ठीक है। What do you mean by agent of pollination, ये क्या होते हैं, है it will, they will, they will लिखती हूँ ना, they will transfer, transfer the the pollen grain to stigma, ठीक है। कौन से पॉलिनेशन में, क्वेश्चन नीट में ये आ सकता है, बताइए कि कौन से पॉलिनेशन में हमें किसी भी एजेंट की आवश्यकता नहीं होती है। तो आप ये बोलोगे कि ऑटोगैमी में हमें पॉलिनेटिंग एजेंट की जरूरत नहीं होती है। फिर एक सवाल जो कल अगर, अच्छा जो बच्चे आज उदक के आ गए हैं कि आज का क्लास हम पढ़ लेते हैं, तो जब तक तुम कल का क्लास नहीं लगाएगा ना, तुमको आज का क्लास नहीं बनेगा, तो तुमको पहले कल का क्लास लगाना पड़ेगा। तुम लोग मेरे ऐसे बोलने पर सोचते हो मैं बिहारी हूं, मैं बिहारी नहीं हूं, पर मुझे अच्छा लगता है ऐसे बोलना। ओके, सो आप जब तक वो वाला क्लास नहीं लगाओगे तब तक ये वाली नहीं बनेगी, तो पहले वो वाला लगाओ। कल मैंने आपको दो प्रकार के फ्लावर्स पढ़ाए थे, चैस्मोगैमस और क्लिस्टोगैमस। चैस्मोगैमस में हमें agent of pollinator, agent of पॉलिनेशन की जरूरत पड़ सकती है, बट क्लिस्टोगैमस जो कि बंधे हुए फ्लावर रहते हैं उनमें मेल और फीमेल इतने क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहते हैं मेरे लल्ला कि जरूरत ही नहीं है, समझ गए ना। तो ये सिर्फ किसके लिए होते हैं, जो फ्लावर या प्लांट दूर दूर होते हैं उनके लिए, ठीक है। So what is the need of agent of pollination, क्या जरूरत है, ताकि पोलन ग्रेन को फीमेल पार्ट तक पहुंचाया जा सके, ठीक है। आगे बात करते हैं तो बायोटिक एजेंट कौन से एजेंट होते हैं, जो लिविंग बींग्स होते हैं। अगर कभी हम पोलन ग्रेन को लिविंग बींग्स के सहायता से ट्रांसफर कर रहे हैं तो it means they are known as biotic agent. So now biotic agent जो है, ध्यान से समझना, बायोटिक एजेंट की अगर मैं बात कर रही हूँ, पूरी पहले क्लासिफिकेशन बता देती हूँ फिर करते हैं, ठीक है। और अगर हम किसी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट के थ्रू या नॉन लिविंग चीज के थ्रू हम कर रहे हैं पोलन ग्रेन को ट्रांसफर, तो इन्हें हम कहते हैं abiotic agent. Done. Abiotic agent कौन से होते हैं, अगर हम किसी नॉन लिविंग चीज के थ्रू पोलन ग्रेन को ट्रांसफर कर रहे हैं तो उन्हें हम एबायोटिक, ए का मतलब होता है विदाउट अ Biology, मतलब जीवन यार, बिना जीवन के वाली चीजों के थ्रू अगर हम पोलन ग्रेन को ट्रांसफर कर रहे हैं then this is known as abiotic agent. Done हो गई इतनी बात। अब कौन कौन से एबायोटिक एजेंट है जो हमारी एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, आओ देखते हैं। एक दिया हुआ है बच्चों विंड, ठीक है, एक दिया हुआ है wind. I hope it is visible to you people. थोड़ा और इधर लिखूं क्या, थोड़ा और इधर लिखती हूँ, चलो कोई बात नहीं, इधर देखते हैं। पहला हम लोगों ने पढ़ना है विंड, हवा, ठीक है, हवा हवा जो तेरी खुशबू उड़ा दे, विंड। और दूसरा है बच्चों वाटर, दूसरा है वाटर, ठीक है। ये क्या बोल रही हूँ मैम, हवा और पानी से पोलन ग्रेन को ट्रांसफर कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते यार, दुनिया में क्या नहीं कर सकते हम, ठीक है। सो हम पानी और हवा के थ्रू भी पोलन ग्रेन्स को ट्रांसफर कर सकते हैं, इवन बिजली के कड़कने से भी हम ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम, अगर हम ध्यान से सुनो, विंड के थ्रू, हवा के थ्रू, एयर के थ्रू अगर हम पोलन ग्रेन को ट्रांसफर कर रहे हैं तो इसे हम क्या कहते हैं, इसका एक स्पेसिफिक टर्म है बच्चों, इसे हम कहते हैं, बोलो मेरे साथ क्या कहते हैं इसे, आप लोगों ने पढ़ा होगा इसके बारे में, I don't know क्यों आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है। इसे हम कहते हैं मेरे बच्चों एनीमोफिली, एनीमोफिली, ठीक है, एनीमोफिली। एनीमोफिली को कैसे याद करेगा, एयर से एनीमो याद रख लेना, ठीक है, एयर से एनीमो याद रखना, एनिमल से एनीमो मत याद रख लेना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। तो एनीमोफिली, अगर हम हवा के थ्रू पोलन ग्रेन्स को ट्रांसफर कर रहे हैं, ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं, अगर हम हवा के थ्रू पोलन ग्रेन्स को ट्रांसफर कर रहे हैं किसी एक प्लांट से दूसरे प्लांट में, किसी एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में, then this is known as anemophily. अगर हम वाटर के थ्रू ट्रांसफर कर रहे हैं तो वाटर को तो सीधा हाइड्रोफिली, ये बहुत ही कम होता है और हाइड्रोफिली जनरली एक्वेटिक प्लांट्स में ही पाई जाती है, एनीमोफिली तो टेरेस्ट्रियल प्लांट्स में बड़ी फेमस है, ठीक है, हाइड्रोफिली।
अब आओ मेरे बच्चों बायोटिक एजेंट के बारे में बात करते हैं। बायोटिक एजेंट में बहुत सारे के थ्रू हम कर सकते हैं यार, समझ में आई बात। बायोटिक एजेंट में हम बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के थ्रू ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है, समझ में आई बात। जैसे कि अगर हम किसी इंसेक्ट के थ्रू ट्रांसफर करते हैं, समझो अगर हम किसी इंसेक्ट के थ्रू ट्रांसफर कर रहे हैं पोलन ग्रेन्स को, तो इसे हम क्या कहते हैं बच्चों, इसे हम कहते हैं एंटीमोफिली। एंटीमोफिली, एंटीमो, एंटोमोलॉजी का मतलब स्टडी ऑफ इंसेक्ट, ठीक है, एंटेमोफिली, ठीक है, स्पेलिंग चेक कर लेना, ठीक है, एंटेमोफिली। डन हो गई इतनी बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी। नाउ हम ट्रांसफर कर सकते हैं किसके थ्रू। अच्छा, अगर हम किसी बायोटिक एजेंट का मतलब क्या होता है, जनरली हम एनिमल्स के थ्रू ट्रांसफर करते हैं पोलन ग्रेन्स को। किसके थ्रू बच्चों, एनिमल्स के थ्रू ट्रांसफर करते हैं, तो इसे हम जूफिली के नाम से भी मेरे बच्चों जान सकते हैं। समझ में आई बात। किसी भी लिविंग थिंग के थ्रू अगर आप ट्रांसफर कर रहे हो तो इसे हम क्या कहते हैं, बायोटिक एजेंट्स कहते हैं। और एनिमल के थ्रू ट्रांसफर करने की कहानी को हम जूफिली के नाम से भी जानते हैं। ये आपको पता होना चाहिए। जू मतलब जूलॉजी है ना, जूलॉजी मतलब एनिमल की स्टडी, ठीक है। इंसेक्ट के थ्रू आप ट्रांसफर कर रहे हो तो इसे हम कहते हैं एंटोमोफिली, ठीक है। कौन कौन से इंसेक्ट हो सकते हैं बताओ? वैस्प हो सकता है, हनी बीज हो सकती हैं, बटरफ्लाई हो सकती है, लिख दूं क्या, वैस्प हो सकता है, और कौन हो सकता है, हनी बी हो सकती है, ठीक है। I hope it is visible to you. Butterfly भी हो सकती है, बीएफ लिख दे रही हूँ, ओ बीएफ, ठीक है, बटरफ्लाईज भी हो सकती है। डन हो गई इतनी बात, कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं। नाउ इंसेक्ट के बाद आप एंट से भी कर सकते हो, ठीक है, एंट्स मर्मेकोलॉजी कहते हैं इसको, मर्मेकोफिली। आप किसी मैमल्स के थ्रू भी ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है, आप ट्रांसफर कर सकते हो पोलन ग्रेन्स को मैमल्स के थ्रू, मैमल्स के थ्रू, मैमल्स के थ्रू। कौन सा मैमल आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है जिसके थ्रू हम पोलन ग्रेन्स को ट्रांसफर करते हैं बच्चों? इट इज द लीमर, ठीक है, लीमर के थ्रू ट्रांसफर करते हैं, ठीक है। थर्ड, आप रेप्टाइल्स के थ्रू भी ट्रांसफर कर सकते हो बच्चों, रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स के थ्रू भी ट्रांसफर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। जो इसमें लिजार्ड जो है इसके थ्रू भी आप ट्रांसफर करते हो पोलन ग्रेन्स को, ठीक है। आप मोलस्कास के थ्रू भी ट्रांसफर कर सकते हो, स्नेल वगैरह के थ्रू भी आप ट्रांसफर कर सकते हो। इसको हम क्या कहते हैं भैया, मेलाकोफिली, मेलाकोफिली, ठीक है। सो कुल मिला के ये सारे क्या हैं बच्चों, they all are animals. Done है इतनी बात, ये सब क्या है, एनिमल्स है। डन। अब आइए थोड़ा सा और बात करते हैं, मेनली एनिमल्स के थ्रू हम लोग क्यों ट्रांसफर करते हैं। देखो एबायोटिक एजेंट का तो समझ में आता है कि भैया हवा के थ्रू, पानी के थ्रू आप पोलन ग्रेन्स को ट्रांसफर कर लिए, कोई टेंशन नहीं। पर हमें एनिमल्स के थ्रू क्यों ट्रांसफर करना है? तुमको पता है कि एनिमल्स के थ्रू जब हम लोग ट्रांसफर करते हैं पोलन ग्रेन्स को तो बड़ा ही ये श्योर शॉट होता है पॉलिनेशन। लिखूं यहाँ पे, बायोटिक एजेंट के थ्रू जब हम पॉलिनेशन करते हैं तो बड़ा ही श्योर शॉट पॉलिनेशन होता है। समझ आ गई बात? इसका मतलब क्या है, देखो जो पौधे होते हैं, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूं मैं, जो पौधे होते हैं ना वो चाहते हैं कि उनके साथ पॉलिनेशन हो, दूसरों के पोलन ग्रेन मेरे पास आ जाए। पर नॉर्मली इनको क्या चाहिए होता है कि जिस पौधे के पास, जिस प्लांट के पास, जिस फ्लावर के पास वो जा रहे हैं वो कैसे हो, वो सुंदर हो। ठीक है, देखो हमेशा आदमी ना सुंदरता की ओर बहुत भागता है। हम इंसेक्ट की क्यों बातें कर रहे हैं, हम तो इंसानों की भी बातें करें तो वो हमेशा चाहे सुंदर चीजें कितनी भी दुष्ट पापी क्यों ना हो, पर सुंदर चीजों को आदमी एक बार तो देख ही लेता है कि अरे वाह यार क्या बात है। वैसे ही प्लांट्स के साथ भी है, जो प्लांट बहुत सुंदर दिखते हैं ना, ठीक है, जैसे कितना सुंदर दिख रहा है, कितनी सुंदर इसकी पंखुड़ियां हैं, वाह कितना सुंदर स्मेल करता है। हमेशा जो है ज्यादा सेंट वालों के पास आप ज्यादा सुंदर मंदिर को पलट के क्यों देखते हैं, अगर उसमें ज्यादा सेंट आती है तो कारण यही है। तो नॉर्मली जो एनिमल वाले एजेंट्स होते हैं जो पॉलिनेशन करते हैं वो हमेशा उन प्लांट्स की ओर जाते हैं जो ज्यादा सुंदर दिखते हैं, जो ज्यादा सेंट दिख देते हैं और जिनके पास बहुत सारा नेक्टर होता है। लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, अगर आपको याद हो, ठीक है, अपने दिमाग पे थोड़ा जोर डालिएगा, ओके। लास्ट क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था कि जो फीमेल पार्ट होता है, ध्यान से सुनो रे क्या बोल रही हूं मैं, जो फीमेल पार्ट होता है उसके बेस पर बहुत सारे होती हैं नेक्टर प्रोड्यूस करने वाली ग्लैंड, ठीक है, इनको हम कहते हैं नेक्टरीज। याद आया कि सब भूल गए हम लोग? इन्हें हम कहते हैं नेक्टरीज। नेक्टरीज क्या प्रोड्यूस करती है मेरे बच्चों? नेक्टरीज प्रोड्यूस करती है नेक्टर, और इन नेक्टर को चूसने आते हैं कौन? बहुत सारे एनिमल्स या बीज, कुछ भी लिख सकते हैं, बी लिख देती हूँ यहाँ पे। और फिर बीज जो होती हैं इन्हीं का इस्तेमाल करके क्या बनाती हैं? हनी। तो बेसिकली होता यह है कि ये जो प्लांट जिनके पास नेक्टरीज होती है इनके पास बड़े ही सुंदर पेटल्स होते हैं। आई बात समझ में? इनके पास इतने सुंदर पेटल्स होते हैं जिनको देखकर वो मधुमक्खी पागल हो जाती है कि वाह यार कितना सुंदर है ये। उसके बाद मधुमक्खी यहाँ बैठेगी, नेक्टरीज से नेक्टर निकालेगी। पर बात यह है कि जब वो नेक्टरीज से नेक्टर निकालने आएगी ना बच्चों, तो यहाँ पर होते हैं बहुत सारे स्टेमन्स जिनके पास भर भर के पोलन ग्रेन होता है। जैसे ही वो नेक्टर को चूसने के लिए नीचे झुकेगी, चारों तरफ उसके बॉडी में पोलन ग्रेन चिपक जाएंगे, बस काम हो गया है। अब वो जिस जिस फ्लावर में जाएगी पोलन ग्रेन को छोड़ते हुए जाएगी। सो, यहाँ पर बी को नहीं पता है कि उसे क्या करना है। बी को तो अनजाने में इतना बड़ा उसने उपकार कर दिया है जिसकी कोई बात ही नहीं करता है। बी तो अपना नेक्टर चूसने आई थी, पर प्लांट ने दिमाग लगाया कि अगर मैं अपने आप को सुंदर दिखाऊं, अगर मैं अपने आप को सेंटेड दिखाऊं, अगर मेरे पास बहुत सारी नेक्टरीज हो, तो ना चाहते हुए सब तो मेरे पास ही मरने आएंगे। और जैसे ही मेरा ये नेक्टर चूसना शुरू करेंगे वैसे ही इनके पूरे बॉडी में मैं अपने पोलन ग्रेन फेंक दूंगा। ये जब उड़ेंगे तो पोलन ग्रेन को क्या करते जाएंगे, गिराते हुए जाएंगे, किसी फ्लावर में बैठेंगे तो उस पर छोड़ते हुए जाएंगे। तो यहाँ पर दो लोगों का ऑब्जेक्टिव बिल्कुल अलग है। प्लांट को करवाना है पॉलिनेशन और इंसेक्ट को लेना है या जो ऑर्गे-, अपने ऑर्गेनिजम्स हैं, जो बायोटिक एजेंट हैं, उनको लेना है अपना नेक्टर। ठीक है, सुंदर हो गया, इतनी बात क्लियर हो गई। सो यहाँ पर दोनों के ऑब्जेक्टिव बिल्कुल अलग अलग है। पर अगर मैं बात करूं मेनली ये एजेंट पॉलिनेशन कराने में हेल्प करते हैं। अब एक एक करके हमें इन एजेंट्स के बारे में पढ़ना है, नहीं तो कहानी समझ में नहीं आएगी। अच्छा, अगर मैं आपसे ये पूछूं, बताओ कि एनवायरनमेंट में मोस्ट, मोस्ट ज्यादा पॉपुलर टाइप का कौन सा पॉलिनेशन होगा, तो आप क्या बोलोगे, या कौन सा एजेंट होगा पॉलिनेशन कराने वाला, वो बताओ मुझे। तो सबसे ज्यादा जो पॉपुलर एजेंट होते हैं वो होते हैं बायोटिक एजेंट। यहाँ पे लिख रही हूं मैं, I hope कि आपको दिख रहा होगा, ठीक है। आ, अगर मैं बात करूं सबसे पॉपुलर कौन है, तो बायोटिक एजेंट जो होते हैं ये सबसे ज्यादा पॉपुलर है। पॉपुलर क्यों है? देखो ऐसा है कि इनका ना कोई भरोसा नहीं है भाई, हवा तेज चली तो पोलन ग्रेन पता चला लैंड ही नहीं हो पाए। भाई अगर मैंने बोला कि हवा जो है पोलन ग्रेन को उड़ा के लाएगी, अब हवा किसी दिन बहुत तेज आ रही है, तूफान आ रहा है, लोग उड़, लोग उड़ रहे हैं, लोग बहे जा रहे हैं हवा में, पोलन ग्रेन रुकेगा क्या यार? सो विंड के थ्रू अगर ये श्योर शॉट नहीं हो सकता, हो सकता है कि हवा ऊपर ही ऊपर सारे पोलन ग्रेन को उड़ा के ले जाए, लैंड ही नहीं हो पाए तो क्या करोगे? सो, अगर वाटर है, वाटर में वाटर वाले तो जो है सबसे पापी लोग होते हैं, इनके थ्रू बहुत ही कम प्लांट्स का पॉलिनेशन होता है, सिर्फ और सिर्फ जो प्लांट पानी में रहते हैं सिर्फ उनका ही पॉलिनेशन यहाँ पे हो सकता है। सो, यहाँ पर सबसे पॉपुलर जो एजेंट है वो है ये बायोटिक एजेंट जो है ये बहुत पॉपुलर होता है। और एबायोटिक एजेंट में अगर मैं बात करूं कि सबसे पॉपुलर कौन होता है, तो एबायोटिक एजेंट में ये वाला पॉपुलर होता है। समझ में आई बात? तो एबायोटिक एजेंट में मोस्ट पॉपुलर होता है वो होता है विंड के थ्रू। और अगर मैं सब में बात करूं तो बायोटिक एजेंट सारे ही पॉपुलर होते हैं, उसमें ये इंसेक्ट यानी एंटीमो, एंटीमोफिली जो है वो सबसे ज्यादा पॉपुलर है। ठीक है, डन हो गई इतनी बात। ये बड़ा ही श्योर शॉट है भैया, तुमको भाई जीवन जीना है, हश-, अगर हनी बी को शहद बनाना तो नेक्टर तो चाहिए होगा ना। हाँ, शहद, शहद कैसे बनेगा? हनी बी नाम ही है उसका, हनी बी, हनी नहीं बनेगा तो कैसे काम चलेगा? तो बेटा ना चाहते हुए भी उसे जाना ही पड़ेगा नेक्टर लेने के लिए, अपने फूलों का रस लेने के लिए जाना ही पड़ेगा, वो चाहे चाहे ना चाहे। और अगर वो गई तो खेल तो उसका होना ही है। सो ये वाला जो, अ, पॉलिनेशन होता है, एजेंट ऑफ पॉलिनेशन होते हैं, इनके थ्रू पॉलिनेशन होना तय होता है। ठीक है, अब एक एक करके हम बात करने वाले हैं एक एक एजेंट की। So let's start with the wind, uh, कर विंड वाला एजेंट या विंड पॉलिनेटिंग एजेंट। चलिए शुरू करते हैं, देखो ध्यान से। अब हम लोग शुरू करने वाले हैं पॉलिनेटिंग एजेंट। सबसे पहला पॉलिनेटिंग एजेंट जो आज हम शुरू करेंगे वो है विंड। फाइन, जो मन करे वो बोलो। शुरू करें, इसको हम कहते हैं एनीमोफिली। ठीक है, क्या कहते हैं? एनीमोफिली। ठीक है, अब देखो हवा के थ्रू होने वाले पॉलिनेशंस को हम एनीमोफिली के नाम से जानते हैं। समझ में आई बात? पर यहाँ पर आप लोगों ने ये देखा कि मैंने बोला कि अगर आप चाहते हो, देखो एबायोटिक और बायोटिक एजेंट में क्या होता है कि बायोटिक एजेंट हमेशा उसी से पॉलिनेशन करते हैं जो कैसा दिखे। देखो बायोटिक एजेंट किससे पॉलिनेशन करते हैं? जो सुंदर हो, ठीक है, सुंदर, जो सुगंधित हो, सुगंधित हो, ठीक है, सुंदर हो, सुगंधित हो, समझ आ गई बात, ठीक, सुंदर हो, सुगंधित हो और नेक्टर प्रोड्यूस करने वाला हो, समझ में आई बात, उन्हीं के साथ पॉलिनेशन करते हैं। पर यहाँ पर ये तो नॉन लिविंग चीज है ना, इनको क्या मतलब है कोई सुंदर दिखे कोई सुंदर ना दिखे, भाड़ में जाए। यहाँ पर सिर्फ आपको याद रखना है कि विंड जब ब्लो होगी, ध्यान से सुनना मेरी बात क्या बोल रही हूं मैं, यहाँ पर हमें ये याद रखना है कि जब हवा तेज से ब्लो होगी तो जो पोलन ग्रेन होंगे वो उड़ेंगे, और जब पोलन ग्रेन उड़ेंगे तो वो लैंड करेंगे, फिर जब भाई हमेशा हवा थोड़ी चलती रहेगी तो फिर वो लैंड करेंगे फीमेल पार्ट में और फिर वहां पे पॉलिनेशन होगा। समझ आ गई बात। आगे बात करते हैं। सो अगर मैं विंड पॉलिनेशन की बात कर रही हूं तो क्या क्या कैरेक्टर होने चाहिए, यहां पर हमें जरूरी नहीं है, देखो यहां पर याद रखो, यहां पर नो नीड ऑफ, यहां पर जरूरत नहीं है no need of beautiful petals, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है ब्यूटीफुल पेटल्स की बच्चों, सुंदर दिखना तो जरूरी नहीं है, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कि ये सेंटेड हो, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ये बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कि ये नेक्टर प्रोड्यूस करने वाले हो, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है इसमें। समझ में आई बात। यहां पर आप अगर देखोगे तो विंड पॉलिनेशन वाले जो प्लांट होते हैं ये जनरली कलरलेस होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं, ये होते हैं कलरलेस प्लांट्स, ठीक है। कैसे होते हैं कलरलेस प्लांट। और फिर भी ऐसा थोड़ी है कि अगर कोई प्लांट धरती पर है और अगर वो कलरलेस है तो उस पर पॉलिनेशन नहीं होगा भैया, उसमें एबायोटिक एजेंट काम करने लगेंगे। कलरलेस प्लांट में जनरली ये होता है, ठीक है। इस प्लांट में कोई सेंट वेंट कुछ नहीं होती है, कोई दिक्कत नहीं। पर अगर मैं बात करूं, ठीक है, यहाँ पे देख लेते हैं, pollen grains PG transferred by transferred to female stigma, देखो ध्यान से क्या लिख रही हूं, फीमेल स्टिग्मा बाय विंड। समझ में आई बात, हवा के थ्रू हम पोलन ग्रेन्स को इसमें ट्रांसफर करते हैं। क्लियर हो गया ये वाला पार्ट भी। अब आगे की बात करते हैं, क्या क्या कैरेक्टर होने चाहिए प्लांट में, ये बताया कलरलेस होगा तो भी चलेगा। अब हम बात करते हैं किसकी, सबसे पहले हम बात करते हैं विंड पॉलिनेशन करने के लिए मेल के पास क्या कैरेक्टर होने चाहिए। समझ में आई बात। अगर आप चाहते हैं कि विंड पॉलिनेशन हो तो मेल के पास क्या क्या कैरेक्टर होने चाहिए, मेरे लल्ला ध्यान से सुनो, ठीक है। सबसे पहले देखो, विंड पॉलिनेशन हो रहा है, हवा के थ्रू पोलन ग्रेन टहले जा रहे हैं। अब अगर वहां पे पोलन ग्रेन बहुत ज्यादा चिपचिपा हुआ तो भैया वो तो उड़ ही नहीं पाएगा, सही है कि नहीं सही है। मान लो कि मेरे पास बहुत सारे पोलन ग्रेन है पर वो बहुत ज्यादा चिपचिपे हैं, तो भैया वो उड़ेंगे कैसे, तो उड़ेंगे कैसे, उड़ेंगे तो उड़ तो गए पर पता चला वो चिपकते हुए जा रहे हैं, जहां उन्हें जाना है वो डेस्टिनेशन में पहुंच ही नहीं पाए। समझ आ गई बात। तो यहां पर हमें यह पता होना चाहिए। और दूसरी बात, इसमें फेलियर के चांसेस भी ज्यादा हैं। देखो रे सुनो क्या बात कर रही हूं, एबायोटिक एजेंट्स में देखो यहां पर एबायोटिक एजेंट में फेलियर के चांसेस ज्यादा हैं, फेलियर चांसेस will more, ठीक है, यहाँ पर फेलियर के चांसेस ज्यादा है, ठीक है। भैया ऐसा हुआ, हवा तेज चल रही थी, उड़ गए ऊपर ऊपर, वो लैंड ही नहीं हुआ। हो सकता है कि बहुत सारे लैंड हुए पर किसी काम के नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर फेलियर के चांसेस ज्यादा होते हैं बच्चों, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखो, अगर मैं बात करूं, आप चाहते हैं कि फर्टिलाइजेशन हो, ठीक है, आप चाहते हैं कि पॉलिनेशन हो तभी फर्टिलाइजेशन होगा, ये आपको पता है। तो विंड पॉलिनेशन करने के लिए मेल के पास क्या कैरेक्टर होने चाहिए वो देखिए। Quantity of pollen grain would be large, ये देखिएगा क्या लिख रही हूं मैं, क्वांटिटी याद रखो बच्चों, क्वांटिटी पोलन ग्रेन की क्वांटिटी बहुत ज्यादा होनी चाहिए। Pollen quantity of pollen grain grain should be should be very large. समझ में आई बात? पोलन ग्रेन की क्वांटिटी बहुत ज्यादा लार्ज होनी चाहिए, तो फेलियर का चांस क्या होगा? To reduce, to reduce the chances of failure, to reduces the chances of failure. अपनी कॉपी में लिखो बेटा, ठीक है। सो विंड पॉलिनेशन अगर आप चाहते हैं कि हो तो पोलन ग्रेन का अमाउंट और नंबर बहुत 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 ज्यादा होना चाहिए ताकि फेलियर का कोई चांस ही ना हो मेरे लल्ला। समझ आ गई बात? दूसरी बात, pollen grain should be light. PG लिख रही हूं रे, pollen grain should be light, ठीक है। कैसा होना चाहिए? लाइट होना चाहिए। ऐसा ना हो कि चार छह किलो का एक पोलन ग्रेन हो जाए। अब अगर पोलन ग्रेन का वजन बहुत ज्यादा रहेगा तो उड़ेगा कैसे? विंड पॉलिनेशन, धड़ाधड़ हवा चली जा रही, पोलन ग्रेन उस पर उड़े जा रहे हैं, तो अगर पोलन ग्रेन का वेट बहुत ज्यादा होगा तो उड़ेगा कैसे? तो अगर आपको पोलन ग्रेन को उड़ाना है तो वो कैसा होना चाहिए बच्चों? एकदम लाइट होना चाहिए। समझ आ गई बात? नाउ तीसरा कैरेक्टर यहाँ पे लिख रही हूं मैं, ध्यान से देखो रे, ये फर्स्ट कैरेक्टर हुआ, ये सेकंड कैरेक्टर हुआ, थर्ड कैरेक्टर क्या होना चाहिए? Pollen grain should be dry, ठीक है। पोलन ग्रेन कैसे होने चाहिए? ड्राई होने चाहिए, ठीक है। ड्राई होंगे तो जैसे कि आपने देखा होगा कि कई बार बहुत तेज जब हवा चलती है तो आपको पोलन ग्रेन उड़ते हुए भी दिखाई देते होंगे, ठीक है, और वो आपके कपड़ों में लग जाते हैं, पर कभी भी वो कपड़ों में चिपके हुए नहीं रहते हैं, वो एकदम ड्राई रहते हैं, आप उसको झाड़ कर हटा सकते हैं। ये ड्राई पोलन ग्रेन की वजह से भी शरीर में बहुत सारी एलर्जीज भी होती हैं, आप सूंघ लेते हो फिर वो जाके इरिटेट करती हैं आपको, तो इससे बहुत सारी एलर्जीज भी होती है। पर पोलन ग्रेन आपका ड्राई होगा तो आसानी से उड़ सकता है। अब ड्राई होगा तो उड़ेगा, कहीं चिपकेगा नहीं और एक स्पेसिफिक जगह पर लैंड कर सकता है, ठीक है। नाउ अब अगला कैरेक्टर भी यहीं पे लिख दूं क्या, ठीक है। फोर्थ कैरेक्टर जो मेल में होना चाहिए विंड पॉलिनेशन करने के लिए, जो आपका स्टेमन है, ठीक है, स्टेमन जो है वो एक्सपोज्ड होना चाहिए। समझ में आई बात? कैसा होना चाहिए? एक्सपोज होना चाहिए। अगर स्टेमन एक्सपोज्ड होगा मेरे बच्चों तो क्या होगा बोलो? तो हवा, air, air can blow the blow the pollen grain, ठीक है, समझ में आई बात। अगर ऊपर से एक्सपोज्ड होगा आपका स्टेमन, जैसे ही एंथर डाइस, डाइस करेगा, मतलब फटेगा एंथर, तुरंत पोलन ग्रेन बाहर आ जाएंगे, हवा आएगी उड़ा के ले जाएगी। तो एक्सपो-, अगर अंदर घुसा होगा तो हवा कितनी भी चल रही है, अंदर घुसा है तो ऊपर नहीं आ पाएगा। सो ये कैरेक्टर होने चाहिए आपके मेल्स के पास। नाउ अब हम बात करते हैं, अगर आपको विंड पॉलिनेशन करना है तो फीमेल के पास क्या कैरेक्टर होने चाहिए वो देखो यार, ठीक है। फीमेल के पास क्या कैरेक्टर होना चाहिए, फीमेल कैरेक्टर, ध्यान से सुनो, female character for wind pollination, ठीक है। इसको मैं नीमोफिली भी लिख सकती थी पर मैं पागल हूं, ठीक है। Wind character, female character for the wind pollination, सबसे पहला फीमेल पार्ट या स्टिग्मा शुड बी एक्सपोज्ड, ठीक है। स्टिग्मा कैसा होना चाहिए, स्टिग्मा शुड बी एक्सपोज्ड। देखो क्या बोल रही हूं मैं, ध्यान से सुनो। देखो मान लो ये है आपका, ये है आपका कोई एक फ्लावर, ठीक है, ओके, और ये है आपका स्टिग्मा, ठीक है। यहां से बहुत सारे पॉलिनेट, पॉलिनेटिंग एजेंट जो हैं वो उड़ते ये आपके पोलन ग्रेन आ रहे हैं। अब आपने देखा कि ये जो स्टिग्मा वाला पार्ट है ये तो बाहर निकला है, तो यहां पर आपको पोलन ग्रेन को लैंड कराने में कोई दिक्कत नहीं होगी। पर सोचो कि अगर यहां पर स्टिग्मा यहां पर होता, ये यहां होता, तो ये तो भैया ऊपर ऊपर निकल जाते पोलन ग्रेन, तो कैसे होता पॉलिनेशन, दिक्कत वाली बात है ना। तो ये एक्सपोज्ड होना चाहिए, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ रहा है। दूसरा, stigma should be sticky, stigma should be sticky, चिपचिपा होना चाहिए ताकि जब पोलन ग्रेन उस पर लैंड करे तो फट से चिपक जाए। ये कहानी अभी तक आपको क्लियर हो गई ना, इसका स्क्रीनशॉट लो जल्दी से। आगे एक और चीज देखो, ध्यान से समझना। यहां पर जब हमने फीमेल का कैरेक्टर लिखा है ना, तो एक और लिखना पड़ेगा। इनका जो फीमेल पार्ट है, ठीक है, इनका जो फीमेल पार्ट है या इनका जो स्टाइल है वो कैसा होना चाहिए बच्चों, एकदम लॉन्ग। कैसा होना चाहिए, एकदम लॉन्ग होना चाहिए। और कैसा होना चाहिए, फेदरी होना चाहिए, एकदम लॉन्ग और एकदम फेदरी होना चाहिए। देखो आप लोगों ने मेज का एग्जाम्पल देखा होगा, मेज, मेज भुट्टा आप खाते हो तो उसमें कुछ येलो येलो सा ऐसे बाल जैसे निकलता है, बाहर के नहीं निकलता है। आपको पता है वो सब क्या होता है, वो सब होते हैं उसके फीमेल पार्ट। तो मेज में जनरली क्या होता है, विंड पॉलिनेशन होता है, ठीक है। और इसके जो व्हाइट व्हाइट कलर के होते हैं इसका फीमेल पार्ट होता है। एक्चुअली जब ये बाहर लटकते रहेंगे ऐसे फीमेल पार्ट तो हवा आएगी, हवा आएगी तो वो पोलन ग्रेन को छोड़ते हुए जाएगी। एक और चीज बताती हूँ इसमें, इनमें ना कभी भी, वैसे तो एक ओवरी के पास जो है एक ओवरी के पास, एक ओव्यूल के पास एक ही सीड बनेगा, पर एक ओवरी के पास मल्टीपल ओव्यूल होते हैं इनमें। समझ में आई बात? इनके पास, ध्यान से सुनो मेरी बात सुनो, इनका जो जो विंड पॉलिनेशन होता है उसमें प्लांट में एक सिंगल फ्लावर नहीं होता, ठीक है। इसमें wind pollination, in wind pollination लिख रही हूं मैं, ध्यान से देखना, in wind pollination pollination flowers flowers found on the groups groups. इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? इसे मैम हम कहते हैं इनफ्लोरेसेंस। समझ में आई बात? इसे हम क्या कहते हैं? इनफ्लोरेसेंस। जैसे कि I hope कि मैंने स्लाइड में एक आधा कुछ तो लगाया होगा जिसे मुझे याद आ रहा है। ला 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 ला, ये नहीं यार, ओके ना listen to me very careful. देखो मेज दिया भी हुआ है विंड पॉलिनेशन का, ठीक है, मेज दिया हुआ है, वीट दिया हुआ है। अब तुमको पता है वीट में अगर आप देखो तो ये देखो वीट में पूरा ये जो एक एक सीड बना हुआ है ये पर्टिकुलर एक एक ओव्यूल था, तो इसमें एक एक ओव्यूल, एक एक बहुत सारे फ्लावर्स बने होंगे इसमें, तो बहुत सारे फ्लावर एक ही उसमें ग्रुप में पाए जाते हैं, तो इसे इन्फ्लोरेसेंस कहते हैं। तो ये पूरा एक इन्फ्लोरेसेंस है मेरे लल्ला, समझ में आ गई बात? अब क्या हुआ, इसमें बहुत सारे फ्लावर थे, हवा के माध्यम से बहुत सारे पोलन ग्रेन चले आ रहे चले आ रहे चले आ रहे चले आ रहे, तो फेलियर का चांस भी तो ज्यादा है। चलो एक ही इसके पास ओव्यूल होता तो एक के पास गिरता नहीं गिरता पोलन ग्रेन, वो तो भगवान ही मालिक है। पर अगर आपके पास बहुत सारे फ्लावर्स थे, पूरा एक इन्फ्लोरेसेंस था, ग्रुप ऑफ फ्लावर्स थे एक बंच में, तो भैया जब पोलन ग्रेन गिरेंगे तो दो चार नहीं डेवलप हुए पर बाकी सारे तो डेवलप होंगे इनटू द सीड. तो मेज हो गया, वीट हो गया, शुगर केन हो गया, बैम्बू हो गया, ये सब इन्फ्लोरेसेंस वाली ही कहानी है बच्चों। इसमें क्या होता है, मल्टीपल फ्लावर्स होते हैं एक ही ग्रुप में। अब जब पोलन ग्रेन आया तो चलो एक दो आपके फ्लावर छूट गए पॉलिनेट होने से, पर बाकी सारे तो पॉलिनेट हो गए, तो जिससे हमें मल्टीपल सीड्स मिले। अगर आप मेज का एग्जाम्पल देखें, जैसे अगर आप भुट्टा देखें तो भुट्टे में आपको ऐसे ऐसे रेशे दिखाई देते हैं ना उसमें ब्राउन ब्राउन कलर के, वो पता है वो उसका फीमेल पार्ट है, और फीमेल पार्ट जनरली एकदम एक्सपोज्ड और लटकता हुआ रहता है ताकि पोलन ग्रेन आए तो ऐसे गिर गिर के गिर गिर के वो पोलन ग्रेन को रिसीव कर सके। समझ में आ गई बात? डन हो गई इतनी बात। सो, ये ग्रुप में होते हैं फ्लावर्स। एक बार रिवाइज कर लें इसके कैरेक्टरिस्टिक्स बच्चों, एक बार रिवाइज कर लें इसके कैरेक्टरिस्टिक्स। हाँ, तो हमें ये पता होना चाहिए कि अगर हम विंड पॉलिनेशन कर रहे हैं तो हमें कलर की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें सेंट की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें नेक्टर की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर हम लोगों ने ये बात की कि अगर हम विंड पॉलिनेशन कर रहे हैं तो हवा के माध्यम से ही मेल जो पोलन ग्रेन है वो फीमेल में ट्रांसफर होगा। पर मेल में क्या कैरेक्टर होना चाहिए, स्टिग्मा जो है वो कैसा होना चाहिए, जो आपका पोलन ग्रेन है वो एकदम ड्राई होना चाहिए, बहुत सारा पोलन ग्रेन बनना चाहिए, एकदम लाइट वेटेड होना चाहिए, ठीक है। अगर को बहुत सारा बनेगा तो फेलियर के चांस कम होंगे, और लाइट होगा तो लैंड होने में आसानी होगी, स्टिकी नहीं होगा तो आसानी से उड़ सकता है। हमेशा इसका स्टेमन एक्सपोज होना चाहिए, अंदर नहीं घुसा होना चाहिए ताकि विंड में आने में, हवा में आने में आसानी हो, ठीक है। ये कहानी हो गई आपकी किसकी, मेल की। फीमेल में हमको क्या देखा कि उसका स्टिग्मा एकदम एक्सपोज होना चाहिए, बाहर लटकता हुआ रहना चाहिए, नहीं भी लटका है तो बाहर तो एक्सपोज होना ही चाहिए। साथ में ये क्या होना चाहिए, स्टिकी होना चाहिए ताकि इसके ऊपर जब पोलन ग्रेन लैंड हो तो ये बिल्कुल चिपक सके, ठीक है। फीमेल में जो स्टाइल होना चाहिए वो एकदम फेदरी होना चाहिए। एग्जाम्पल हमने मेस, वीट ये सब का पढ़ा। यहाँ पर जो विंड पॉलिनेशन होता है उसमें एक फ्लावर में जो एक ओवरी है उसके अंदर बहुत सारे ओव्यूल्स होते हैं, समझ में आई बात। ओवरी के अंदर, ओवरी के अंदर जो ओव्यूल होता है वही सीड बना बनाता है। मैक्सिमम एंजियोस्पर्म में एक ओवरी के अंदर एक ही ओव्यूल होता है, पर यहाँ पर एक ओवरी के अंदर एक ओव्यूल है, एक फ्लावर के अंदर एक ओवरी, उसके अंदर एक ओव्यूल। पर अगर आपके प्लांट में फ्लावर्स का ग्रुप है तो बहुत सारी ओवरी, तो बहुत सारे ओव्यूल, तो फर्टिलाइजेशन का जो चांस होता है वो बढ़ जाता है। तो जनरली विंड पॉलिनेशन इनफ्लोरेसेंस में ज्यादा होता है। तो maize is a type of inflorescence. वो जितने सीड बने हुए दिखते हैं जिसको तुम घपर घपर खा जाते हो, वो सब फ्लावर है रे, समझ में आई बात। वो सब क्या है, फ्लावर है, हवा आती है, पोलन ग्रेन छोड़ती जाती है हर फ्लावर में और वो फर्टिलाइज हो जाता है, समझ में आई बात। तो जो रेशा है ना, इतने सारे रेशे दिखते हैं, ये उसके फीमेल पार्ट हैं जो कि पोलन ग्रेन को ट्रैप करते हैं, समझ आ गई बात। सो ये हुआ आपका विंड पॉलिनेशन, ठीक है। अब आइए कौन सा है, कौन सा है, अच्छा इसमें एक और चीज छूट गई यार, आ, मैं बताना भूल गई। यहाँ पर एक और चीज आपको ऐड करना पड़ेगा, बर्ड्स के थ्रू भी आप पॉलिनेशन कर सकते हैं, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है ये बर्ड्स का पॉलिनेशन और आपके एनसीईआरटी में दिया है। इसे हम कहते हैं ornithophily. The branch of biology which deals with the study of birds is called as ornithology. समझ में आई बात। तो बर्ड्स के थ्रू भी आप क्या कर सकते हो, पॉलिनेशन कर सकते हो, इसे हम कहते हैं ऑर्निथोफिली, ठीक है। कौन कौन से बर्ड्स हैं, ठीक है, बर्ड्स में आपकी हमिंग बर्ड है, एग्जाम्पल में हमिंग बर्ड आप लिख सकते हैं, यहाँ पे जगह नहीं है यार, हमिंग बर्ड, ठीक है, हमिंग बर्ड, ओके, ठीक। अभी एग्जाम्पल हम लोग पढ़ लेंगे। So wind pollination we have done with the wind pollination. Example wind pollination के हमने कौन कौन से कर लिए हैं वो देखो, maize, maize, wheat, wheat, bamboo, bamboo and sugarcane, ठीक है, ये क्लियर हुआ। अब आते हैं हम लोग water pollination which is the hydrophily. आगे शुरू करें, वाटर पॉलिनेशन के बारे में शुरू करें, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है आप लोगों को? ये क्या हुआ, ओके, विंड पॉलिनेशन में आ जाओ मेरे लल्ला। Wind pollination we have done with the wind pollination, example हो गया, मैकेनिज्म समझ गए, कैरेक्टर क्या होना चाहिए विंड पॉलिनेशन में वो समझ गए। अब हम लोग शुरू कर रहे हैं hydrophily, which is the pollination through the water. समझ में आई बात? पॉलिनेशन थ्रू द वाटर, ठीक है। अब अगर मैं उनकी बात छोड़ दूं, किसकी बात छोड़ दूं, जैसे कि मैं ब्रायोफाइटा की बात छोड़ दूं, मैं टेरिडोफाइटा की बात छोड़ दूं, मैं एल्गीज की बात छोड़ दूं, इन्हें तो भैया फर्टिलाइजेशन करने के लिए पानी चाहिए और गैमीट ट्रांसफर के लिए पानी तो चाहिए ही चाहिए, उनकी बात छोड़ दो, ठीक है। अभी हम किसकी बात करें, एंजियोस्पर्म्स की। मैक्सिमम एंजियोस्पर्म्स जो होते हैं वो वाटर में रहते ही नहीं है, ठीक है, वो लैंड में रहते हैं, तो उनका पॉलिनेशन बायोटिक या एबायोटिक में भी हवा के थ्रू होता है। समझ में आई बात? पर अगर मैं बात करूं कुछ ऐसे भी एंजियोस्पर्म्स है जैसे कि सीवीड, सी ग्रास, ठीक है, वेलिसिलेरिया, बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं जो प्लांट पानी में रहते हैं, तो उनका भी तो पॉलिनेशन होना ज़रूरी है, उनका भी तो जन्म सिद्ध अधिकार है कि वो अपने खानदान को बढ़ाएं, तो वो अपने खानदान को कैसे बढ़ाएंगे वो आज हमें जानना है। So if we are doing the pollination with the help of water, this is called as hydrophily. Getting my point? अगर आप पानी के थ्रू ट्रांसफर कर रहे हैं अपने पोलन ग्रेन्स को, तो इसे हम हाइड्रोफिली कहते हैं, ठीक है। अब ये हाइड्रोफिली किस में होती है बच्चों? ये होती है मैम एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स में, ठीक है। किस में होती है बच्चों? ये होती है एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स में, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, ठीक है, ये नकाब पोश है यार, नकाब पहने रहता है। हर एंजियोस्पर्म में, हर एक्वेटिक एंजियोस्पर्म में हाइड्रोफिली हो ये जरूरी नहीं है, याद रखना। हर पानी में पाए जाने वाले एंजियोस्पर्म में हाइड्रोफिली हो ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। मैम ये क्या बोल रही हो, अभी आप बोल रही हो वो एंजियोस्पर्म जो पानी में रहते हैं वो हाइड्रोफिली करते हैं, अब आप बोल रही हो कि पानी में रहने वाले जरूर है हो करें हाइड्रोफिली, ये जरूरी नहीं। क्यों नहीं है जरूरी, आओ देखते हैं। देखो ध्यान से, हमारे पास, ध्यान से सुनना, हमारे पास दो प्रकार के एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स हैं, ध्यान से सुनना। एक एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स जो कि प्योरली हाइड्रोफिली फॉलो करते हैं, ठीक है, एक जो प्योरली हाइड्रोफिली फॉलो करते हैं, purely follow purely follow hydrophily, ठीक है, ओके, ये प्योरली फॉलो करेंगे हाइड्रोफिली। पर एक होते हैं झूठे, झूठे, झूठे क्यों वो लिखा मैंने यहाँ पे, ये रहते तो पानी में है, दे आर एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स, ध्यान से सुनो, they are aquatic angiosperms, ठीक है, they are aquatic angiosperms but they do not follow the hydrophily. समझो बात को, दे आर एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स मेरे बच्चों, but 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 they do not, ध्यान समझो, they do not follow the, अरे यार ये कैसा, they do not follow hydrophily. ये रहते तो पानी में है पर ये हाइड्रोफिली को फॉलो नहीं करते। समझ में आ गई बात, ये हाइड्रोफिली को फॉलो नहीं करते। आगे बढ़े, ये कौन से हैं, ध्यान से देखो। इसका एक बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल लिख रही हूँ, ध्यान से देखना, I hope it is visible. अरे यार ये क्या रहा है, एग्जाम्पल देखो बच्चों, एग्जाम्पल क्या लिख रही हूं मैं, एक है वाटर हाइसिंथ, वाटर हाइसिंथ, ठीक है, और है वाटर लिली, वाटर लिली। ये बड़े ही ब्यूटीफुल फ्लावर्स होते हैं, पर्पल कलर के होते हैं, बहुत ही सुंदर फ्लावर्स होते हैं, बहुत सुंदर फ्लावर्स होते हैं। ये क्या करते हैं, यहीं पे बना दूं क्या, ये क्या करते हैं, जैसे मान लो कि ये पानी है, I hope I am visible, मैं आप लोगों को दिख रही हूँ, हालांकि मैं इतनी बड़ी हूँ कि दिखूंगी। इसमें क्या होता है कि जो प्लांट होता है वो पूरा पानी के अंदर है, यहाँ पे बना रही हूँ, I hope ये दिख रहा है आपको। ये भूता तो है, बहुत ही भूता है ये यार, ये बोर्ड कभी लाल चलता है, देखो कभी लाल चलने लगता है, कभी नीला चलने लगता है, ठीक है, ये पूरा वाटर है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो प्लांट होता है उसका बाकी का पार्ट तो नीचे होता है, ठीक है, इसमें प्लांट जो है उसका बाकी का पार्ट तो इस तरीके से पानी के अंदर है, पर इसने चालाकी ये खेली कि इसका जो फ्लावर होता है ना बच्चों, इसका जो इसका जो फ्लावर होता है वो पानी के बाहर आ जाता है, ये इस तरीके से पर्पल कलर के सुंदर फ्लावर्स होते हैं इसके पास, इसका जो फ्लावर होता है वो पानी के बाहर आ जाता है। समझे बात को? इसमें जो ऊपर वाला, जो ऊपर का जो मेल फीमेल पार्ट है वो सब पानी के ऊपर आता है, बाकी सारा पानी के नीचे है। बट फ्लावर ने चालाकी दिखाई और फ्लावर जो है वो पानी के ऊपर ऐसे तैरने लगा। आपने देखा होगा यार, वाटर हाइसिंथ तो मतलब इतने भयंकर वाटर ब्लॉकिंग करते हैं, आपको देखना चाहिए, वो तो पूरा पर्पल कलर के फैले रहते हैं पूरे पानी में। अब क्या होगा, ध्यान से सुनो, अब यहाँ से पोलन ग्रेन हवा के माध्यम से उड़ता हुआ आएगा, ये पोलन ग्रेन उड़ते हुए आ रहे हैं और यहाँ पे पॉलिनेशन हो जाएगा। तो actually they are water hyacinth and water lily, ये हैं तो एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स, पर ये हाइड्रोफिली फॉलो नहीं करते। ये क्या फॉलो करते हैं, दे फॉलो, ठीक है, दे फॉलो एंटोमोफिली, ठीक है, anemophily, sorry, they follow entomophily, anemophily दोनों, ठीक है, एनीमोफिली। समझ आई बात क्या बोला मैंने? सो, ये क्या है, जरूरी नहीं है कि हर एक्वेटिक एंजियोस्पर्म हाइड्रोफिली फॉलो करे। दो एग्जाम्पल आपने ऐसे भी देखे जिनका ऊपर वाला जो पार्ट है, जो इसमें स्टाइल स्टिग्मा ये सब लगा हुआ है, वो एक्सपोज्ड है पानी में। अब उसमें जो है बहुत सारे सरफेस कीड़े मकोड़े भी आ सकते हैं जो पॉलिनेशन कर सकते हैं, और विंड पॉलिनेशन भी इसमें हो सकता है।
सो ये तो झूठा हुआ। बताओ, पानी में रहते हुए भी ये पानी वाले पॉलिनेशन से नफरत करते हैं। बताओ ऐसा कोई होता है? परिवार में रहकर भी, भी तुम परिवार वालों से नफरत करो, पर होते हैं कुछ लोग यार ऐसे, कुछ तो होना चाहिए। सो यहाँ पर आपने देखा कि जो आपका वाटर लिली और वाटर हाइसिंथ था वो तो भैया पानी में रहते हुए पानी में पॉलिनेशन करना, पानी से पॉलिनेशन करना, पानी के थ्रू नहीं पसंद कर रहे हैं। आप समझो प्योरली वाटर जो हाइड्रोफिली फॉलो करते हैं, अब भैया हाइड्रोफिली पानी में रहने वाले भी दो प्रकार के हो सकते हैं ना। कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो फ्रेश वाटर होते हैं, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म बोलती हूँ बार बार, कुछ ऐसे प्लांट्स एंजियोस्पर्म्स होते हैं जो फ्रेश वाटर होते हैं बच्चों, ठीक है। बहुत सारे ऐसे एंजियोस्पर्म्स हैं जो फ्रेश वाटर हैं, बहुत सारे ऐसे एंजियोस्पर्म हैं जो मराइन वाटर हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे एंजियोस्पर्म्स भी हैं जो मराइन वाटर हैं। माटर लिख रही हूँ देखो, वाटर है। इनमें किस प्रकार से आपका पॉलिनेशन होगा, देखिए ये समझ गए ना, वाटर हाइसेंथ और वाटर लिली, इसलिए पूरे सरफेस पे फैली रहती है। तो बाकी इसका सारा पार्ट स्टेम स्टेम नीचे है, बाकी इसका फ्लावर वाला पार्ट ऊपर है, ताकि मुझे कोई आए और पॉलिनेट कर दे, रोती रहती है। सोचो पानी में रहकर पानी का माध्यम नहीं यूज कर रही, एयर और इंसेक्ट्स का माध्यम यूज कर रही है, ठीक है। अब प्योरली जो वो हाइड्रोफिली फॉलो करते हैं वो एंजियोस्पर्म दो एनवायरनमेंट में रह सकते हैं, या तो वो रह सकते हैं फ्रेश वाटर में, या तो वो रह सकते हैं मराइन वाटर में। सीधी बात है ना यार। अब फ्रेश वाटर में आपको कौन सा एग्जाम्पल पढ़ना है वो देखिए। फ्रेश वाटर में जो एग्जाम्पल हम डिस्कस करेंगे वो है वेलिसनेरिया, वेलिसनेरिया, ठीक है, वेलिसनेरिया से याद रखिएगा। और दूसरा जो एग्जाम्पल हम डील करने वाले हैं वो है हाइड्रिला, जो आपके एनसीईआरटी में दिया है। देखो बेटा, Biology का को पढ़ने में मजा बहुत है, ठीक है। आपको मैंने ये बताया कि वाटर हाइसेंथ और वाटर लिली ये बड़ी सुंदर दिखती हैं, पर्पल कलर की होती हैं। इनको नहीं पसंद है कि इनको कोई दबोच कर पानी के नीचे रखे, इसलिए अपनी मुंडी निकालकर पानी के ऊपर रहती हैं, ठीक है। अब ताकि उनको उनका राजकुमार आए और उठाकर ले जाए। अब उनका राजकुमार को पानी के अंदर ढूंढना पड़ेगा अपनी रानी को, तो दिक्कत होगी, इसलिए वो अपने राजकुमार के इंतजार में पहले ही पानी के बाहर आके बैठी हैं। ये तरीके होते हैं याद करने के Biology में। एग्जैक्टली ये कहानी नहीं है, आपको पता है बॉडी जो नेचर में इनका अरेंजमेंट ऐसा है कि इनका जो ऊपर वाला पार्ट होगा वो पानी के बाहर होगा, तो हाइड्रोफाइट होने के बावजूद ये हाइड्रोफिली फॉलो नहीं करती। सो, ये हमारे एनवायरनमेंट का नेचर होता है, नेचर का ये गुण है कि हर जो एंजियोस्पर्म जो प्लांट्स होते हैं उनको सर्वाइवल के लिए अलग अलग एडवांटेजेस मिले होते हैं, ठीक है। और वैसे भी हाइड्रोफिली जो है इतना सक्सेसफुल पॉलिनेशन है नहीं। नाउ अब आपको मैंने बताया, हाँ तो मैं आपको बता रही थी कि if you are studying about the biology, ध्यान से सुनो मेरी बात, Biology को पढ़ना बहुत आसान है, पर Biology को अगर आप इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ोगे ना यार तो वो बहुत ही मक्खन हो जाती है, बहुत मक्खन। आपने देखा होगा कि मैं बहुत ही स्लो पढ़ाती हूँ ताकि जब भी मैं बच्चों को पढ़ाऊँ तो एकदम रट जाए यार। तुम जब मेरे लेक्चर दे लगा के जाओ तो तुम्हारा मुंह ऐसे होना चाहिए, हाँ यार मजा आ गया यार, ऐसा होना चाहिए एक्सप्रेशन, ऐसा नहीं चाहिए क्या था, ऐसा नहीं। I don't want this type of expression बच्चों, I want वाह यार क्लास हो तो ऐसी हो। और अगर आप चाहते हो कि आपके एक्सप्रेशन ऐसे आए तो पहला काम आपको ये करना चाहिए कि आपको प्रॉपरली अपनी नोटबुक लिख के देना चाहिए। देखो I have already सारे नोट्स हैं मेरे पास, पर उसके बाद I write I that I know that कि मेरा इतना इतना सुंदर हैंड राइटिंग नहीं है, ठीक है, पर फिर भी मैं ट्राई करती हूँ कि मैं आपके सामने लिखूं ताकि आप मेरे साथ लिखो और इतना लिखो इतना लिखो कि सब कुछ रट जाए, इसलिए मैं लिखती हूँ। नहीं तो ये सब चीजें मैं स्लाइड में बना के लाई हूँ, कोई टेंशन नहीं, सब पढ़ा दूंगी आपको। पर जब भी टीचर लिखता है तो बच्चे का खुद मोटिवेट होता है कि जब मैम इतना लिख रही तो हम क्यों नहीं लिख रहे। तो मैं चाहती हूँ कि जब आप मेरी क्लास में आए तो प्रॉपरली आपके नोट्स बने और एनसीईआरटी की एक एक लाइन मेरे बच्चों मेरे साथ आप रीड करते जाओ। इसलिए मैं प्रेफरेबली वो लगा के लाती हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, आप बिल्कुल मतलब, मतलब आपको एनसीईआरटी का सब कुछ क्लियर हो। और जो हाई लेवल का पढ़ाना है वो तो पढ़ाती हूँ, जैसे ये आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया बट मुझे पता है कि हो सकता है कभी आपसे पूछा जाए, इसलिए मैंने आपको पढ़ाया, ठीक है। सो वेलिसिनेरिया और हाइड्रो आपका हाइड्रिला, ये दो एग्जाम्पल हैं जिसको जो कि प्योरली हाइड्रोफिली फॉलो करते हैं और ये फ्रेश वाटर होते हैं। आपको मेराइन वाटर में एक एग्जाम्पल बता रही हूँ, जोस्ट्रा, ठीक है, क्या बता रही हूँ, जोस्ट्रा, ठीक है, ये हो गया जोस्ट्रा, ये मेराइन वाटर एंजियोस्पर्म्स हैं, ठीक है। आइए इसको हम सी ग्रास भी कहते हैं, इनको हम कहते हैं सी ग्रास, बहुत सारे सी, सी ग्रास, ठीक है, सी ग्रास भी कहते हैं। डन। अब आइए एक एक करके हम लोग शुरू करते हैं कहानी। सबसे पहले हम लोग फ्रेश वाटर एंजियोस्पर्म में हाइड्रोफिली पढ़ेंगे, ठीक है। Let's start with the fresh water angiosperm hydrophily. Fresh water angiosperm की हाइड्रोफिली, ठीक है। अच्छा, तुमको पता है कि जो फ्रेश वाटर एंजियोस्पर्म है वो हाइड्रोफिली में भी एक टाइप फॉलो करते हैं, पता क्या? एपी हाइड्रोफिली। एपी हाइड्रोफिली, मैम ये क्या बता रही हो आप, ये क्या आपने इतने जोर से अंग्रेजी में बोला? Epihydrophily, they follow the epihydrophily, और जो मराइन वाले हैं दे शोज द हाइपोहाइड्रोफिली। क्या होता है ये देखते हैं, देखो ध्यान से। वेलिसिनेरिया मैं, चलो मैं बना के दिखाती हूँ आपको। सबसे पहले वी हैव टू बनाओ द पानी, हाईलाइट कर लेते हैं ताकि जल्दी हो जाए, ठीक है। ये देखो पानी बना लेती हूँ मैं, ये है पानी, ब्लू है पानी, पानी, ठीक है। ये पानी बना लेती हूँ इधर और इधर पानी बना लेती हूँ। बना इसलिए रही हूँ ताकि मुझे बनाना ना, ये पानी है ना, कोई, कोई गुंडा कान नहीं लाएगा कि ये क्या बना दिया। ये पानी है बच्चों, ठीक है, ध्यान से देखना। I hope ये पानी में बीच बीच में क्या हो रहा है, ठीक है। ये बना दिया मैंने पानी, ठीक है। I hope आपको पानी पसंद आ रहा है। ध्यान से देखना क्या बोल रही हूँ मैं। इसमें क्या होता है, ये वाले में जो आपका वेलिसिनेरिया का एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं। वेलिसिनेरिया में इनका जो फीमेल पार्ट होता है, कौन से कलर से बनाऊं, कलरलेस होते हैं। हाइड्रोफिली में भी हमको, अगर मैं हाइड्रोफिली का कैरेक्टर लिखना चाहूं, अगर मैं हाइड्रोफिली का कैरेक्टर लिखना चाहूँ तो इसमें भी हमको कोई भी बेटा कलरफुल होने की ज़रूरत नहीं है, कलरफुल नहीं चाहिए। यहाँ नहीं लिखती हूँ, कहाँ लिखूँ, यहाँ लिख देती हूँ। यहाँ पर भी हाइड्रोफिली में भी हमको colour, colour, scent, colour, scent, nectar, ये सब कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए हमको, ठीक है, कोई जरूरत नहीं है इसमें भी। ओके, आगे बढ़े आप। अब सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ वेलिसिनेरिया का एग्जाम्पल। वेलिसिनेरिया जो एग्जाम्पल है आपका, उसका स्टेम देखो, फीमेल वाला बना रही हूँ। ये फीमेल वाइटिश कलर के फ्लावर होते हैं वेलिसिनेरिया के, और उनमें पत्तियों टाइप का स्ट्रक्चर होता है। पत्ती वत्ती बना ले क्या, बना लेती हूँ, चलो देखो, ऐसी ऐसी लंबी लंबी इसकी पत्ती होती है। I hope it is visible नहीं होगा आपको। तो ऐसी ऐसी लंबी लंबी, ये देखो मैं इसको क्या कर रही हूँ, ये क्या हो रहा है, मर रहा है ये। ऐसी लंबी लंबी इसकी पत्तियां होती, ये देखो ऐसी, और ये सारी पानी के नीचे होती सारी। और बच्चों इसका वाइट कलर का, अब वाइट तो मैं बना नहीं पाऊंगी तो मैं किस कलर से बनाऊं, ब्लू से बना दे रही हूँ, ठीक है। ये इसका स्टेम है और इसके ये, ये इसके पर्पल कलर के फ्लावर्स हैं, ठीक है। तो ये इसके फ्लावर, ये इसके फ्लावर जुड़े हुए हैं, ठीक है, बाहर, ठीक है। अब आपने इसमें क्या देखा वो देखो, वेलिसिनेरिया या जो आपके फ्रेश वाटर एंजियोस्पर्म्स हैं उनका जो फीमेल पार्ट है वो एक्सपोज्ड रहता है। समझ में आई बात? इसमें आपने क्या देखा, इसमें मैम हमने देखा कि जो फीमेल पार्ट है वो एक्सपोज्ड है। ये क्या हो जाता है, ये भूते बोर्ड को ना मुझे लगता है कि मुझे आना चाहिए, तो इस पूजा पाठ एक अपनी करा लेनी चाहिए। तुम्हें क्या लगता है प्लीज मुझे कमेंट में बताना है ना। जब भी वैसे सारे टीचर्स इस बोर्ड को यूज करते हैं तो कुछ नहीं होता यार, जब मैं बोर्ड कर यूज करती हूँ तो क्या देखो, ठीक है, ये है फीमेल एक्सपोज्ड, ठीक, कुछ तो गड़बड़ है इसमें, फीमेल एक्सपोज्ड, ठीक है, ओके। इसमें जो फीमेल वाला पार्ट है, मतलब जो इसके फ्लावर हैं वो एक्सपोज्ड रहते हैं। फीमेल का जो पार्ट है, जो फ्लावर का ऊपर वाला हिस्सा है फीमेल फ्लावर का, वो ऊपर एक्सपोज रहता है। इसमें जो मेल पार्ट है, कौन से कलर से बनाऊं, इसमें जो मेल पार्ट है, ये देखो, ये बना रही हूं मैं, उसमें मेल पार्ट जो है इस प्रकार से सबमर्ज्ड रहता है, ठीक है। और ये क्या हुआ, ये देखो, ये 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 पूरा सबमर्ज्ड है, ठीक है। और यहां पर क्या प्रोड्यूस हुए बच्चों, पोलन ग्रेन, ठीक है, ये पोलन ग्रेन प्रोड्यूस हो गए।
पोलन ग्रेन प्रोड्यूस हो गए। डन, समझ आ गई बात। एक मेल पार्ट क्या है देखो, सबमर्ज्ड है, ध्यान से देखो, मेल पार्ट कैसा है बच्चों, सबमर्ज्ड, ठीक है, अंदर घुसा हुआ है, जबकि फीमेल पार्ट क्या है, एक्सपोज्ड है। अब through the film of water, ठीक है, आप देखोगे, आप देखोगे कि ये जो पोलन ग्रेन है, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूं मैं, मैंने ये बोला कि ये जो आपका पोलन ग्रेन है, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूं मैं, ठीक है, ये बना रही हूं, ठीक, ये जो पोलन ग्रेन है यहां से तैरता हुआ, ये वाटर चाहिए यहाँ पे, बिना वाटर के काम नहीं चलेगा, ओके, यहाँ पे पूरे में वाटर चाहिए। ये वाटर की फिल्म से तैरता हुआ कहाँ पहुंचा मेरे बच्चों, मेरे लल्ला कहाँ पहुंचा, ये पहुंचा फीमेल के पास, ठीक है, ये कहाँ पहुंचा बच्चों, ये पहुंचा फीमेल के पास, ठीक। अरे यार ये क्या हो रहा है, ये पहुंचा फीमेल के पास। अब मैं बहुत ज्यादा सुंदर बनाने के चक्कर में नहीं हूं। और फिर यहाँ पर पॉलिनेशन हुआ, पॉलिनेशन, समझ में आई बात। आपने क्या देखा कि इसमें है तो आपका विंड पॉलिनेशन ही, वाटर पॉलिनेशन ही, पर यहाँ पर हमें क्या क्या चाहिए, यहाँ पर हमको देखना ये है कि female part is totally exposed, female वाला पार्ट, मेल पार्ट सबमर्ज्ड है, उसने अपने पोलन ग्रेन को यहाँ छोड़ दिया, पोलन ग्रेन पानी के सरफेस पे तैरने लगे और फिर पानी के माध्यम से वो फीमेल पार्ट के पास चले गए। समझ में आई बात। इसका, इसे हम एपीहाइड्रोफिली क्यों कहते हैं, why it is called as epihydrophily. हम इसे एपी का मतलब क्या होता है, एपी का मतलब होता है पानी के ऊपर। समझ में आई बात, एपी का मतलब क्या होता है बच्चों, पानी के ऊपर। तो आपने क्या देखा कि इसमें जो फीमेल वाला पार्ट है वो पानी के ऊपर है, समझ में आई बात, और मेल वाला पार्ट पानी के नीचे है, पर मेल वाले पार्ट को ही पोलन ग्रेन बनाना है, तो पोलन ग्रेन जो है पानी के माध्यम से तैरता हुआ चला जाएगा। अब आपके मन में एक सवाल आना चाहिए, मैडम पानी के ऊपर तैरेगा तो पोलन ग्रेन गीला नहीं हो जाएगा क्या? अब आइए एक और चीज बढ़ाती हूं मैं। देखो हाइड्रोफिली में कुछ कैरेक्टर आपके पास होने चाहिए, ठीक है। अगर आप पानी के माध्यम से पोलन ग्रेन को ट्रांसफर करा रहे हैं मेरे लल्ला, तो हाइड्रोफिली होने के लिए आपके पास कुछ कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए। जैसे आपके पास उसमें थे ना एनीमोफिली में, एयर के थ्रू अगर आप, सो, जैसे एनीमोफिली में आपने देखा था कि एयर के थ्रू अगर हम पॉलिनेशन कर रहे हैं तो आपका पोलन ग्रेन लाइट होना चाहिए, नॉन स्टिकी होना चाहिए और ड्राई होना चाहिए, ये सारी चीजें हमने देखी थी। पर अगर आप हाइड्रोफिली के थ्रू ट्रांसफर कर रहे हो तो सबसे पहला आपका होना चाहिए आपका स्टिग्मा, आपका stigma and stigma and pollen grain, ये दोनों कैसे होने चाहिए, नॉन वेटेबल, ठीक है। ये दोनों कैसे होने चाहिए बच्चों, इस सब के नोट्स भी लाई हूं तो किसी को मेरी हैंडराइटिंग नहीं समझ में आ रही हो तो कोई टेंशन नहीं है। ये देखो भूत है बोर्ड को देखो, ये होने चाहिए नॉन वेटेबल। वेटेबल का मतलब गीले नहीं होने चाहिए, समझ में आ रही बात। पानी के अंदर रहने के बावजूद इनमें ये प्रॉपर्टी होनी चाहिए इनके पोलन ग्रेन्स में कि ये गीले नहीं होने चाहिए। मैम ऐसा क्या है इनके पास बेटा, ये देखो अगर इसका ये पोलन ग्रेन है ना, ये देखो सपोज दैट इसका ये पोलन ग्रेन है, तो इसके पोलन ग्रेन के ऊपर एक म्यूसिलेजिनस, इसके पोलन ग्रेन के ऊपर एक म्यूसिलेजिनस ऐसे कवरिंग होती है। समझ में आ रही बात? क्या बोला मैंने? नॉन वेटेबल हम कैसे बनाएंगे? ये होती है इनके पोलन ग्रेन के ऊपर एक म्यूसिलेजिनस कवरिंग, ठीक है। क्या होती है बच्चों? म्यूसिलेजिनस कवरिंग होती है, जिसकी वजह से ये पानी जो है, इनके चारों तरफ पानी रहेगा भी तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये गीले नहीं होंगे, ठीक है। और क्या होना चाहिए पॉलिनेशन के लिए? इनके पास ये प्रॉपर्टी होनी चाहिए कि फ्लोट करें, ठीक है। इनके पोलन ग्रेन्स के पास क्या होनी चाहिए? फ्लोटिंग प्रॉपर्टी होनी चाहिए, फ्लोट करें, ठीक है, फ्लोटिंग प्रॉपर्टी होनी चाहिए। और दूसरी बात ये है कि इनके जो पोलन ग्रेन होते हैं वो पैसिवली मूव करते हैं, ठीक है। पोलन ग्रेन कैसे मूव करते हैं मेरे लल्ला? पैसिवली मूव करते हैं। समझ में आई बात? पोलन ग्रेन पैसिवली वाटर के थ्रू मूव करते हैं, ठीक है, water through, okay, movement, passively move करते हैं, पानी के थ्रू तैरते हुए फीमेल में चले जाते हैं। डन हो गई इतनी बात, ठीक है। तो ये इनकी प्रॉपर्टी होनी चाहिए अगर आप ट्रांसफर कर रहे हो पानी के थ्रू। तो ये हो गई एपीहाइड्रोफिली, पानी के ऊपर होता है इसका फीमेल फ्लावर का एक्सपोज पार्ट, जिसमें पानी के माध्यम से पोलन ग्रेन तैरते हुए इसके पास चले जाते हैं, ठीक है। और कैसा मूवमेंट होगा पोलन ग्रेन का? पोलन ग्रेन का पैसिव, कैसा मूवमेंट होगा? पोलन ग्रेन का पैसिव मूवमेंट होगा, ये आपको पता होना चाहिए। पैसिव मूवमेंट होगा पोलन ग्रेन का। डन हो गई, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं ना। अब हम लोग बात करते हैं मेराइन वाटर एंजियोस्पर्म की हाइड्रोफिली के बारे में। चलिए देखते हैं। मराइन वाटर में कुछ नहीं है, मराइन वाटर हाइड्रोफिली, ठीक है। अब हम देखने वाले हैं बच्चों मराइन वाटर हाइड्रोफिली के बारे में। इसका एग्जाम्पल हम लोगों ने क्या पढ़ा था? सी ग्रास या जोस्ट्रा, जोस्टरा, जोस्टेरा, जोस्टेरा सॉरी, और सी ग्रास इसी को हम कहते हैं, कोई टेंशन नहीं। इसका दूसरा नाम और पता है क्या होता है, है? इस प्लांट का और नाम क्या है? इसको हम सीवीड के नाम से भी जानते हैं। इसे हम कहते हैं हाइपोहाइड्रोफिली। क्या कहते हैं? देखो तो, देखो इसे भूते को, इसे हम कहते हैं हाई <laughs> इसे हम कहते हैं हाइपोहाइड्रोफिली। कभी कभी मेरे को ना बहुत ही गुस्सा आता है इसके ऊपर, ठीक है <laughs> ठीक है, इसे हम कहते हैं हाइपोहाइड्रोफिली। देखो सिलेक्ट ब्लू है पर चलता ब्लैक है, और ये सबके साथ नहीं करता, ये मेरे साथ ही करता है, बड़ी परेशानी है इसके साथ यार, ठीक है। देखो इसमें क्या होता है, सबसे पहले रंगो, रंगो ब्लू, पानी पानी रंग लो, ठीक है। सबसे पहले पानी रंग लो, ठीक है, पानी रंगना बहुत जरूरी है, बिना पानी रंगे कैसे जो है तो हाइड्रोफिली समझोगे यार, है ना। तो आपको समझना है। अभी आप हमको बायोटिक एजेंट्स भी पढ़ने हैं यार, है ना। चलो देखो ये हो गया, थोड़ा एक और लेयर पानी बना लें हम लोग, ठीक, अब ध्यान से समझना मेरी बात। इसमें, इसमें जो मेल और फीमेल है, जैसे ये बना लिया हमने male part, this is female flower, ठीक है, देखो ध्यान से, <clears throat> इसमें ये बनाओ पहले, इसको बना लो आप फीमेल वाला पार्ट, ठीक है, ये फीमेल है, डन, ये इसके फीमेल, ये इसके फ्लावर्स हैं, ठीक है, ये इसके फ्लावर्स हो गए, डन। ये फीमेल वाला पार्ट इसका बना हुआ है। आपको पता है कि इसके जो पोलन ग्रेन्स रहते हैं वो इस टाइप के फिलामेंटस होते हैं यार, ये इसका पोलन ग्रेन है, ठीक है, फिलामेंटस पोलन ग्रेन, ठीक है। और इसके ऊपर क्या होती है, म्यूसिलेजिनस कवरिंग, वो भी लगा लो। ये देखो इनका फिलामेंटस होता है पोलन ग्रेन, लिखें क्या लिखें, चलो इसमें मेल और फीमेल, इनको हम हाइपोहाइड्रोफिली क्यों कहते हैं? हाइपो का मतलब होता है नीचे। What is the means of hypo मेरे बच्चों? हाइपो का मतलब होता है नीचे, पानी के नीचे, ठीक है। इसमें मेरे बच्चों मेल एंड फीमेल पार्ट, ध्यान से सुनो मेरी बात, मेल एंड फीमेल, ध्यान से सुनो, male and female both part, both parts, male and female both parts submerged, merged, submerged in the, in the marine water. समझ आई बात, क्या बोला मैंने इसमें? इसमें हमें ये पता चला कि जो मेल और फीमेल दोनों पार्ट है वो पानी के नीचे हैं, इसलिए इसे हम हाइपोहाइड्रोफिली कहते हैं। इसमें जो पोलन ग्रेन है वो फिलामेंट टाइप का होता है। पोलन ग्रेन कैसा होता है? फिलामेंटस होता है, लंबे लंबे होते हैं, ठीक है। और इनके ऊपर म्यूसिलेजिनस कवरिंग होती है ताकि ये गीले नहीं हो। ये, ये क्या है? ये म्यूसिलेजिनस कवरिंग है, ठीक है, ये इनकी म्यूसिलेजिनस कवरिंग है, ठीक है, तो ये ताकि ये गीले नहीं हो। अब क्या होगा, ऐसे लंबे लंबे रहेंगे तो पानी से ऐसे ऐसे तैरते जाएँगे, यहाँ फंस जाएँगे, फंस जाएँगे तो पॉलिनेशन आसान हो जाएगा। समझ में आ गई बात आपको? Hydrophily is done, hydrophily we have done. So ये हमारे एग्जाम्पल हो गए हाइड्रोफिली के। हमने ये पढ़ लिया कि पानी में रहने के बावजूद ये लोग एनीमोफिली या एंटोमोफिली फॉलो करते हैं और ये ऑर्गेनिज्म पानी में रहते हैं और पानी के माध्यम से ही पॉलिनेशन करते हैं। पर इनका रेट जो है ना वो बड़ा ही लेस है बच्चों, बहुत ही लेस है, मतलब ये बहुत ही, हम्म, ये बहुत ही, ये बहुत ही लेस होते हैं। कभी-कभी मैं बहुत परेशान हो जाती हूँ इस बोर्ड से, बहुत तंग करता है मुझे यार, ठीक, पर इतना महँगा आता है तो सोचती हूँ कि चला लेते हैं। ओके, आओ आगे बढ़े। So we have done with the hydrophily बच्चों, we have done with the hydrophily. अब हम लोग किसके बारे में बात करने वाले हैं? चलो अब हम लोग बात करने वाले हैं बायोटिक एजेंट्स के बारे में, या अब हम बात करने वाले हैं जूफिली। जूफिली, ठीक है, जूफिली। जूफिली के क्या कैरेक्टर होने चाहिए पहले वो बात करते हैं, उसके बाद फिर ये बहुत छोटा है, अगर वो समझ गए हो ना वो वाला तो आप समझ जाओगे। जूफिली के मेरे बच्चों क्या कैरेक्टर होने चाहिए बोलो? अगर हमें किसी इंसेक्ट को अट्रैक्ट करना है तो क्या होने चाहिए फ्लावर में? जैसे वाई वाई हम चाहते हैं कि हमारे पास इंसेक्ट आ जाए। सबसे पहला सवाल तो हमारा ये है कि हम क्यों चाहते हैं कि इंसेक्ट आ जाए? मैडम हम इंसेक्ट इसलिए चाहते हैं कि उनके बॉडी में जो पोलन ग्रेन लगे रहते हैं ना, हम वो चाहते हैं कि हमारे पास गिर जाए, पर वो तुम्हारे पास क्यों आएगा अगर तुम खूबसूरत दिखोगे तो, ठीक है। तो यहाँ पर कैरेक्टर जूफिली के लिए क्या होने चाहिए कि जो पेटल्स होने चाहिए वो बड़े ही कलरफुल होने चाहिए, ठीक है। पेटल्स कैसे होने चाहिए? पेटल्स शुड बी कलरफुल। समझ में आई बात? पेटल्स कैसे होने चाहिए मेरे बच्चों? कलरफुल। देखो यार सुंदरता के पीछे तो दुनिया पागल है, तो ये क्यों ना रहे, ठीक है। तो पेटल्स कैसे होने चाहिए? जो पंखुड़ियां होनी चाहिए वो बड़ी सुंदर होनी चाहिए। तो इंसेक्ट बोलेगा ओ, ओ, ओ ये तो बड़ा ही सुंदर फ्लावर, इसके पास तो जाना पड़ेगा। अब फ्लावर क्या चाहता है? फ्लावर तो सिर्फ ये चाहता है कि तुम तुम कुछ भी करने आओ, बस हमें पोलन ग्रेन दे जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कैसा होना चाहिए? बहुत ही सेंटेड होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? सेंटेड, सुगंध होनी चाहिए। आप लोगों ने देखा होगा कि जनरली जो रात वाले फ्लावर होते हैं, जो रात में खिलते हैं, वो कैसे होते हैं? व्हाइट कलर के होते हैं, पर फिर भी वो सुगंध बहुत तेज देते हैं जो रात में पॉलिनेशन होता है। तो ऐसा थोड़ी कि इंसेक्ट उनके पास जाता नहीं, इंसेक्ट उनके पास बराबर जाता है बच्चों, ठीक है। अगर तुम्हें ये लगता है कि इंसेक्ट उनके पास नहीं जाता, तो इंसेक्ट उनके पास बराबर जाता है, ठीक है। पर रात वाले फ्लावर फिर कलर तो नहीं होता उनमें, भैया रात में कलर दिखेगा कैसे, तो इसलिए व्हाइट कलर के होते हैं, पर उनकी सुगंध इतनी भयंकर होती है कि इंसेक्ट उनकी सुगंध ही सुन के पगला जाता है। हाँ, चलो चलो चलो, ठीक है। तो सेंटेड होने चाहिए, कलरफुल होने चाहिए, और उनके पास होना चाहिए नेक्टर, और नेक्टर को देखकर ही, नेक्टर को फील करके ही सारे वो आते हैं, ठीक है। तो ये तीन प्रॉपर्टी तो मस्ट होनी ही चाहिए अगर आप जूफिली को करवाना चाहते हैं। जूफिली मतलब the pollination by the organisms और एनिमल। जूफिली कितने टाइप का है ये अपन लोगों ने कर लिया है, I hope कि आपको पता है। जूफिली कितने टाइप का है ये अपन लोगों ने कर लिया है बच्चों। जूफिली में हम लोगों ने सबसे पहले क्या किया है, एंटोमोफिली, ठीक है, एंटोमोफिली। अभी हमको कुछ एग्जाम्पल्स भी पढ़ने हैं इसके, ठीक है। एंटोमोफिली, एंटोमोफिली, एंटोमोफिली मतलब आपको इंसेक्ट्स के थ्रू करना पड़ेगा, ठीक है। इंसेक्ट कौन कौन से हैं, ठीक है। एंटोमोफिली में हमने क्या पढ़ना है, इंसेक्ट, इंसेक्ट, देखो अब ये पगला रहा है, ठीक है, अब ये पगला रहा है, इंसेक्ट के थ्रू करना पड़ेगा।
मत रो यार, मेरा साथ दो। इंसेक्ट के थ्रू करना पड़ेगा। कौन कौन से इंसेक्ट है वो देख लेते हैं। सबसे पहले इंसेक्ट होगा बच्चों बटरफ्लाई, या मैं नहीं, सबसे पहले अपन हनी बी, हनी बी तो बेस्ट है यार। हनी बी, बटरफ्लाई, बटरफ्लाई, कोई भी फ्लाई, वैस्प, ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल हैं इंटोमोफिली के। फिर हम लोगों को क्या करना है भाई, आ, फिर उसके बाद ऑर्निथोफिली, ऑर्निथोफिली, ऑर्निथोफिली मतलब बर्ड्स के थ्रू आप, बर्ड्स क्या करती हैं कि ऐसे उड़ती उड़ती जाती हैं, उनके ऐसे उड़ती उड़ती जाती हैं, कहीं पे किसी पेड़ में बैठ गई, पोलन ग्रेन चिपक गया, कहीं जब उड़ी तो झाड़ते हुए चली गई, ठीक है। इसमें आपके एनसीईआरटी दो एग्जाम्पल देती मेरे लल्ला, कौन कौन से, sunbird, sunbird and humming bird, sunbird and humming bird, ये दो एग्जाम्पल हो गए इसके, सनबर्ड एंड हमिंग बर्ड, ठीक है। उसके बाद क्या बताया था मैंने आपको, उसके बाद जूफिली में और कौन से आ सकते हैं, जूफिली में रेप्टाइल्स भी आ सकते हैं, बहुत सारी लिजार्ड्स इसके एग्जाम्पल्स हैं। उसके बाद रेप्टाइल्स के बाद मैमल्स भी आ सकते हैं, मैमल्स, मैमल्स और भी बहुत सारे लोग आ सकते हैं, ठीक है। मैमल्स में लीमर इसका एग्जाम्पल दिया हुआ है, लीमर, ड्रैको नाम की छिपकली इसमें आ सकती है, ठीक है। ये है आपकी जूफिली। जूफिली के क्या कैरेक्टर आप समझ गए। मेन ऑब्जेक्टिव जूफिली का ये है कि एनिमल जो है, ध्यान से सुनो, what is the objective of zoophily, यहाँ लिख रही हूँ देखो ध्यान से। जो ऑब्जेक्टिव क्या है जूफिली का, दोनों को फायदा होना चाहिए। देखो भैया, एनिमल को क्या मिलना चाहिए, एनिमल को मिलना चाहिए नेक्टर, नेक्टर, और प्लांट को क्या मिलना चाहिए एनिमल से बच्चों, पोलन ग्रेन। यही है, बोलो यही है ना, उसके अलावा तो कुछ नहीं है। डन हो गई इतनी बात, डन है जूफिली। आई इसमें आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी पढ़ने हैं जिसमें आपको ये पता चलेगा कि दोनों का फायदा होना बहुत जरूरी है, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल्स पढ़ाती हूँ, आइए देखते हैं। सो, सबसे पहले एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन जो है दो प्रकार का है। अब जिनको भी मेरी सुंदर हैंडराइटिंग नहीं समझ में आई हो वो यहाँ से लिख सकता है। एबायोटिक एजेंट में wind, water used by the small proportion of plant, ठीक है। ये आपको मैंने पहले ही बताया कि अगर आप इस एनवायरनमेंट में हैं तो जनरली एबायोटिक एजेंट के थ्रू पॉलिनेशन कम होता है, मेनली एंजियोस्पर्म्स में, ठीक है। वैसे तो अगर मैं बात करूं ब्रायोफाइटा की, एल्गी की और टेरिडोफाइटा की, तो पानी के थ्रू ही पूरा फर्टिलाइजेशन होगा, पानी के बिना काम नहीं हो सकता। बायोटिक एजेंट में animal used by majority of the plant, majority of plant जो है वो एनिमल का इस्तेमाल करते हैं। एबायोटिक एजेंट्स देखते हैं विंड और एनीमोफिली, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, एक एक लाइन बच्चों आप देखना, आप एक एक लाइन देखना जो मैंने तुमको पहले पढ़ाया, फिर तुमको मैं स्लाइड से पढ़ाऊंगी, फिर उसके बाद तुमको एनसीईआरटी रीड कराऊंगी। उसके बाद पॉलिनेशन ऐसा हो जाना चाहिए कि तुमको दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, आप सिर्फ इसके सवाल लगाना, ठीक है। ये लेक्चर देखने के बाद कोई बच्चा जो है नोट्स बना लेना, आप प्रॉपरली छोटे छोटे नोट्स बना लेना और फिर सीधे जाके सवाल लगाना, सीधे सवाल लगाना, आप सीधे एमसीक्यू सॉल्व करना, कुछ और करने की जरूरत नहीं है, ठीक है।
विंड एनीमोफिली ये मोस्ट कॉमन है एबायोटिक पॉलिनेशन का। विंड पॉलिनेशन के क्या क्या कैरेक्टर होने चाहिए रे, चलो शुरू हो जाओ। पोलन ग्रेन लाइट होना चाहिए, ड्राई होना चाहिए, मतलब नॉन स्टिकी होना चाहिए। लाइट होगा, ड्राई होगा तो आसानी से हवा के थ्रू एयर करंट में मूव कर सकता है। फ्लावर में जो स्टेमन और स्टिग्मा होने चाहिए वे बिल्कुल वेल एक्सपोज होने चाहिए, ताकि जब हवा आए और पोलन ग्रेन मतलब जब एंथर डाइसेंस शो करेगा, जब एंथर फटेगा तो पोलन ग्रेन एनवायरनमेंट में आएगा, हवा चलेगी तो पोलन ग्रेन उड़कर फीमेल पार्ट में चले जाएंगे, ठीक है, ताकि विंड करंट से आसानी से वो डिस्पर्स हो सके। आगे बढ़े, नाउ ध्यान से देखो, यहाँ पर stigma is feathery and ideally adapted to catch the pollen grain. यहाँ पे स्टिग्मा स्टिकी हो गया है, फेदरी हो गया है, ताकि आसानी से पोलन ग्रेन से जो एंथर आ रहे हैं वो हमारे पास आ सके। Anther is loaded with the pollen, dangle loosely from the filament, then exposing to the pollen. ऐसे देखो, जैसे हवा चलेगी खट से उड़ के चला जाएगा, ठीक है, समझ गया है, कोई दिक्कत कोई परेशानी। Flowers have large feathery stigma, stigma feathery होना चाहिए और स्टिकी होना चाहिए ताकि आसानी से पोलन ग्रेन को ट्रैप कर सके। किसी भी विंड पॉलिनेशन शो करने वाले और वाटर के थ्रू पॉलिनेशन मतलब कि एनीमोफिली और हाइड्रोफिली शो करने वाले प्लांट्स को सुंदर दिखने की भी कोई आवश्यकता नहीं है, सेंटेड होने की भी कोई आवश्यकता नहीं है और नेक्टर होने की भी कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये जो पॉलिनेशन है ये एक्सीडेंटली होते हैं और इसमें फेलियर के चांसेस भी इसीलिए ज्यादा है, ठीक है। Presence of single ovule in each ovary, ठीक है, पर जनरली विंड पॉलिनेशन जो होता है वो किस में होता है, इनफ्लोरेसेंस में होता है। इनफ्लोरेसेंस मतलब एक ओवरी में एक ही ओव्यूल है, पर अगर आपके पास मल्टीपल फ्लावर होंगे तो मल्टीपल ओवरी होगी, तो मल्टीपल ओव्यूल होंगे, तो एक ही बार में बहुत सारे सीड्स बन सकते हैं, जैसे मेज, ठीक है, flower packed into the inflorescence, ठीक है, मतलब बहुत सारे फ्लावर पैक रहते हैं ग्रुप में। Examples maize, wheat, sugarcane, bamboo, ये तो पहले ही कर चुके थे अपन। आगे बढ़े, वाटर या हाइड्रोफिली, मेरे आंखों में खुजली हो रही है। वाटर और hydrophily, pollination by the water is quite rare, बहुत ही कम होता है, सिर्फ उन्हीं और उन्हीं प्लांट्स में होता है जो जनरली किस में होता है, जनरली क्या है यार, हाइड्रो का मतलब ही पानी है, जनरली पनरली कुछ नहीं, पानी में होने वाले जो जीव हैं उनमें हाइड्रोफिली होती है। पर आपको मैंने वाटर हाइसेंथ और सी लिली का एक ऐसा एग्जाम्पल बताया जो एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स होने के बावजूद हाइड्रोफिली को प्रेफर नहीं करते, ठीक है, पर सिर्फ किसमें लिमिटेड, ओनली थर्टी जेनेरा में। मोनोकॉट्स में जैसे कि मैंने आपको बताया एंजियोस्पर्म्स में मोनोकॉट और डाइकॉट होते हैं। फ्रेश वाटर मोनोकॉट जैसे कि Vallisneria, Hydrilla, marine water plant like Zostera, जिसको हम सी ग्रास भी कहते हैं। अगर आप देखो कि इसमें फीमेल फ्लावर एक्सपोज्ड है और मेल फ्लावर पानी के अंदर है, पानी के अंदर ऊपर आएगा फिर तैरते हुए इसके पास जाएगा। ये कौन सी है, एपी हाइड्रोफिली, एग्जाम्पल is Vallisneria, ठीक है, ओके, वेलिसिनेरिया बताया मैंने आपको और हाइड्रिला, ठीक है। नाउ नेक्स्ट इज लाइट, क्या characteristic if you are showing the hydrophily, आपके पास क्या कैरेक्टर होने चाहिए, लेट मी शो यू। आपका पोलन ग्रेन लाइट होना चाहिए। देखो भैया, आपको पोलन ग्रेन को यहां से वहां पहुंचाना है, अगर आपको पोलन ग्रेन यहां से वहां पहुंचाना है तो आपका पोलन ग्रेन लाइट होना चाहिए और गीला नहीं होना चाहिए। समझ में आई बात? गीला होगा तो वहीं से पूरा पानी सोख लेगा और वहीं पे डूब जाएगा। समझ में आ गई बात? सो आपका पोलन ग्रेन कैसा होना चाहिए, एकदम लाइट होना चाहिए और गीला नहीं होना चाहिए। Generally surrounded by the mucilaginous covering. Mucilaginous जो है कवरिंग उसको क्या कहता है, वाटर प्रूफिंग कर देता है, जिसकी वजह से वो गीले नहीं होते, ठीक है।
उसके बाद इनका स्टिग्मा भी लंबा होना चाहिए। अगर हम हाइपो एपीहाइड्रोफिली शो कर रहे हैं, वेलिसनेरिया की बात कर रहे हैं, तो आपका जो पेडिसिल होना चाहिए, जो स्टिग्मा होना चाहिए, एकदम लंबा होना चाहिए और उसका फीमेल फ्लावर पानी के बाहर आना चाहिए। समझ में आ गई बात? आगे बात करें, पॉलिनेशन बाय वाटर में अगर टू प्लेसेस, समझ में आई बात? पॉलिनेशन वाटर में जो होता है ये दो प्लेसेस में हो सकता है। सबसे पहले हो सकता है on the surface of water, जिसमें क्या होना चाहिए, फीमेल का स्टिग्मा लंबा होना चाहिए ताकि फीमेल फ्लावर बाहर आ सके, मेल अंदर ही रहते हैं पानी के अंदर, ठीक है। The female flower have a very long pedicel, therefore they reaches the surface of water. The male flower after the breakage float into the surface of water. जो एंथर उनका वो होगा और अपना पॉलिनेशन, पॉलन ग्रेन वो पानी के माध्यम से फ्लोट कर देंगे, ठीक है। So look at this, the female flower बाहर है, यहाँ पर मेल प्लांट अंदर है, इसने अपने पोलन ग्रेन छोड़े और ऐसे तैरते हुए चलेगा, ठीक है। Pollen grain are released on the surface of water, they carried passively by water current, ठीक है, और फिर फीमेल स्टिग्मा में पहुंच जाता है। आगे बढ़े, अब हम बात कर रहे हैं हाइपोहाइड्रोफिली की। एग्जाम्पल जोस्टा और सी ग्रास, फीमेल फ्लावर और मेल फ्लावर दोनों सबमर्ज रहते हैं, ठीक है, okay. Pollen grains are long ribbon like होते हैं, ये भी बता दिया मैंने आपको, ठीक है। और वो रिबन लाइक ऐसे ऐसे तैरते हुए, अब रिबन लाइक रहेंगे तो पानी में ऐसे तैरते हुए जाएंगे, फंस जाएंगे फीमेल पार्ट में, तो पॉलिनेशन आसान हो जाएगा, ठीक है। सो क्या, and they are carried passively inside the water, some of them reach the stigma and achieve the pollination, ठीक है। देखो यार, वाटर की मैं बात करूं चाहे एयर की बात करूं, इसमें फेलियर के चांसेस बहुत होते हैं, ओके। इन द मेजोरिटी, इसीलिए, इसीलिए इसमें हमेशा पॉलिनेशन मल्टीपल इन्फ्लोरेसेंस में होता है, मल्टीपल फ्लावर्स में होता है, एक फ्लावर में नहीं होता, ठीक है। The majority of aquatic plant, the flower emerge above the level of water and pollinated by the insect और विंड, ठीक है। देखो वाटर हाइसेंथ और वाटर लिली, ठीक है। तो बहुत सारे पानी वाले ऐसे एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं जो पानी के ऊपर होते हैं, बाकी पार्ट अंदर होता है स्टेम स्टेम, तो ये, अ, इंसेक्ट या विंड के थ्रू भी पॉलिनेशन कर सकते हैं। बोथ, बोथ, अब एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन है बच्चों, इस क्वेश्चन का आंसर है ये, है ना। देखो क्या है, both wind and water pollinated flowers are not very colourful, do not produce nectar. क्या रीजन हो सकता है इसका, बताओ मुझे, क्या रीजन हो सकता है? जरूरत ही नहीं है ना यार, जरूरत ही नहीं है। एबायोटिक एजेंट को कभी ये थोड़ी फील होगा, भाई हवा ये थोड़ी सोचेगी कि आ हा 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 बड़ा सुंदर दिख रहा है, आ हा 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 बड़ा सुंदर सुगंधित है, हवा सोचेगी, पानी सोचेगा। जब किसी को फील ही नहीं होना तो जरूरत है क्या? नहीं है, ठीक है। Flowers pollinated by abiotic agents बहुत कलरफुल नहीं होते, ठीक है, और बहुत नेक्टर नहीं प्रोड्यूस कर सकते, बहुत ब्राइट कलर नहीं होते, क्योंकि इनको इंसेक्ट को अट्रैक्ट नहीं करना, करना पड़ता है, ठीक है। एक्चुअली किसी भी फ्लावर में अगर आपके पास नेक्टर है, कलर है, तो ये आपके लिए रिवॉर्ड है, ये आपके लिए एडिशनल फीचर है कि आप अपनी सुंदरता से लुभा सकते हो इंसेक्ट को, ठीक है। Pollen grains are coming in contact with the stigma is a chance factor in both wind and water pollination. To compensate these uncertainties and associated loss of pollen grains, the flower produce enormous amount of pollen as compared to the, as compared to the this nectar wale plant. And इतने सारे पोलन ग्रेन जो है, देखो विंड वाले जो पॉलिनेटर्स होते हैं या जो आपके एबायोटिक के एजेंट्स के थ्रू जो पॉलिनेशन करते हैं, उनमें आपने देखा कि बहुत सारे पोलन ग्रेन प्रोड्यूस होते हैं। बहुत सारे पोलन ग्रेन प्रोड्यूस होने का फायदा ये है कि एक्सीडेंटली एक नहीं गिरेगा, दो नहीं गिरेगा, कभी ना कभी ओव्यूल के पास तो आएगा ही ना यार वो पोलन ग्रेन, ठीक है। तो बहुत सारे पोलन ग्रेन, ये भाई कॉम्पनसेट तो करना है, तुम्हारे पास कलर है तो क्या हम इतने सारे पोलन ग्रेन बना देंगे कि सारे ओव्यूल को फ्यूज कर डालेंगे, ठीक है। Biotic agent. Majority of flowering plant use a range of animal pollinating agent. Bees, butterflies, flies, beetle, wasp, ants, moths, birds, sunbird and hummingbird example of NCERT, bats, बहुत सारे pollinating agent हैं, ठीक है। सबसे पहले insect entomophily, common biotic agent, सबसे कॉमन बायोटिक एजेंट यही है। Bees are the most common insect जो कि पॉलिनेटिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है। बहुत सारे और इंसेक्ट जैसे butterflies, flies, wasp, beetle, moths, ये सब भी आपके काम करते हैं एज अ पॉलिनेटिंग एजेंट। क्या क्या होना चाहिए अगर आप इंसेक्ट के थ्रू पॉलिनेशन करवाना चाहते हैं? सबसे पहले आपके पास रस होना चाहिए, नेक्टरीज होनी चाहिए। फ्लावर के बेस पर बहुत सारी नेक्टर प्रोड्यूस करने वाली ग्लैंड होती हैं जो इंसेक्ट को अट्रैक्ट करती हैं, ठीक है। Majority of insect pollinating flower are large size, बहुत बड़े बड़े होते हैं ताकि उसमें इंसेक्ट घुसे। देखो भैया लार्ज साइज होगा, सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ, अगर लार्ज साइज होगा, ठीक है, तो इंसेक्ट को घुसने में आसानी होगी। जब वो घुसेगा तो पोलन ग्रेन तो उसके आसपास से चिपकी जाएंगे, ताकि लार्ज साइज होगा तो घुसने में आसानी होगी, नेक्टर चूसने में उसको आसानी होगी और हमें पोलन ग्रेन देने में उसको आसानी होगी। Foul odour flowers if pollinated by flies and beetle, odour होना चाहिए, अब सबको अलग अलग पसंद है भैया। Small size flower are clustered into the inflorescence. अगर आप चाहते हैं कि एंट जो है वो सबको पॉलिनेट करे तो आपका जो फ्लावर है वो इनफ्लोरेसेंस में होना चाहिए, मतलब ग्रुप में होना चाहिए। स्टिकी पोलन ग्रेन होनी चाहिए ताकि वो चिपक सके, और सुगंध होनी चाहिए ताकि जिसको सूंघकर वो आपके जो एंट्स हैं, जो आपके ऑर्गेनिज्म है वो पास आ सके, ठीक है। फ्लोरल रिवॉर्ड टू इंसेक्ट, देखो इस अर्थ में, इस एनवायरनमेंट में बहुत सारे ऐसे फ्लावर्स होते हैं जिन्होंने अपना अरेंजमेंट ऐसा कर रखा है कि तुझे भी फायदा हो, इंसेक्ट को भी फायदा हो और मुझे भी फायदा हो। जैसे कि एक एमॉर्फोफैलस, एक एमॉर्फोफैलस एक फ्लावर होता है जो कि छह फीट लंबा होता है। अगर आप देखो अंदर, ठीक है, इसको कितनी गहराई में है ये, आपको पता है कि इस अमॉर्फोफैलस के अंदर जो इंसेक्ट होते हैं वो अपने अंडे देते हैं। अब क्यों अंडे देते हैं? ताकि उनके अंडों को कोई खा ना ले। अमॉर्फोफैलस छह फीट लंबा एक फ्लावर है और ये इतना लंबा होता है कि अंडे दे दे देते हैं इस पे जो आपके इंसेक्ट रहते हैं, ताकि दूसरे ऑर्गेनिज्म इनके अंडों को देखे नहीं, खाए नहीं। तो इससे क्या होता है कि भैया उनको, भाई एक फ्लावर में छह फीट थोड़ी अंदर कोई खाने जाएगा, तो एक फ्लावर ने एक शेल्टर दिया फॉर the अंडा ऑफ द इंसेक्ट, और इंसेक्ट ने बदले में उसके पोलन ग्रेन ले लिए और सब जगह फैला दिए, ठीक है। सो फ्लोरल रिवॉर्ड इंसेक्ट को क्या मिलता है? किसी भी फ्लावर से नेक्टर और पोलन मिलते हैं। Safe place to lay egg ये देता है। एग्जाम्पल कहाँ पे दिया आपने? छह फीट लंबा एक फ्लावर है जिसका नाम है अमॉर्फोफैलस। डन हो गई, आगे बढ़े।
एक और एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहती हूँ, which is the moth and एक बेहतरीन एग्जाम्पल है Pronuba moth and yucca plant, ठीक है। मॉथ एंड युक्का प्लांट का ये बहुत बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है। क्या है देखो, Pronuba moth lays it eggs in the ovary of yucca plant and its flower get pollinated by the moth. सीधी बात है, जो आपका मॉथ है वो इसकी ओवरी के अंदर जाके अपने अंडे दे देता है। अब ओवरी बोलती है ठीक है कोई बात नहीं, मैं तेरे अंडे रख लूंगी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और इस हाँ सो पर मॉथ बोलती ठीक है कोई दिक्कत नहीं, मैं तेरे अंडे रख लूंगी, कोई टेंशन नहीं मुझे, पर बदले में तू पापी पुरुष अगर तूने मेरे अंडे, मेरे पास अपने अंडे रखवाए तो तू मेरा पोलन ग्रेन क्यों नहीं लेके जाता है, तो तू मेरा पोलन ग्रेन लेके जा, और पोलन ग्रेन लेके जाएगा और सब जगह दूसरे फ्लावर में छोड़ता जाएगा, ठीक है। Both organism can not complete their life cycle, they are symbiotic relationship वाले हैं कि मैं तेरे अंडे रखूंगा तू मेरे पोलन ग्रेन लेके जा, ठीक है। तो ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है। अंडे कहाँ देता है, जो ओवरी का लोक्यूल होता है, ओवरी का जो स्पेस होता है जहां पर ओव्यूल्स पाए जाते हैं उसको हम लोक्यूल कहते हैं। तो ओवरी के लोक्यूल में, अ, जो ओव्यूल्स पाए जाते हैं वहीं पर इसके अंडे दिक-, निकलते हैं, ठीक है। So both organism cannot complete their life cycle without each other. Moth deposit their egg on the locule of the ovary of the flower, और जैसे ही वो देने जाएगा साथ में पोलन ग्रेन चिपका के ले आएगा। The larva of the moth came out from the egg as seed start developing, ठीक है। जैसे ही लार्वा बाहर आएगा सीड डेवलप होने लगेगा, ओके। जैसे एक्चुअली सीड जैसे जैसे डेवलप होता है वैसे वैसे उसका लार्वा भी डेवलप होता है। अब बेटा ये हो गया, खत्म हो गया एजेंट ऑफ पॉलिनेशन। अब मैं आपको थोड़ी एनसीईआरटी पढ़ा दूं। Plants use two biotic water and wind and biotic animals agent to achieve the pollination. पढ़ लिया हम लोगों ने। Majority of plant use biotic agent use करते हैं, स्मॉल प्रपोर्शन जो है प्लांट यूज करते हैं abiotic agent. Pollen grain coming in contact, in contact with the stigma is a chance factor, ठीक है। देखो भैया ऐसा है कि जिस प्रकार से ह्यूमन का भी हमें फर्टिलाइजेशन कराना है तो हम तीन, तीन मिलियन स्पर्म्स को रिलीज करते हैं और वो तीन मिलियन स्पर्म्स जो है उसमें कुछ ही स्पर्म्स जो होते हैं वो फ्लावर के पास पहुंचते हैं, ए फ्लावर बोल रही ओवरी, ओ, ओ, आपके that egg के पास पहुंचते हैं, कुछ ही के पहुंचते हैं पर उसमें फर्टिलाइज सिर्फ एक ही होता है। तो वो तो चांस है कि कौन सा स्पर्म जाएगा। यहाँ पर भी वैसा ही है। अगर मान लो मेज के बारे में बात कर रही हूँ मैं, तो एक मेज के इन्फ्लोरेसेंस में अगर पाँच सौ, पाँच सौ मैंने ज़्यादा बोल दी, दो ढाई सौ फ्लावर्स हैं, तो भैया पोलन ग्रेन तो मिलियन में रिलीज होते हैं, पर उसके बावजूद हर फ्लावर फर्टिलाइज नहीं हो पाता। इसका मतलब ये कि चांस फैक्टर है कि आपका ओव्यूल फर्टिलाइज होगा या नहीं होगा। जब भी हम एबायोटिक एजेंट के बारे में बात करते हैं विंड और वाटर के, तो चांसेस ऑफ फेलियर ज्यादा हो जाते हैं, क्योंकि हवा को ये नहीं पता है कि उसे कहाँ जाना है, हवा तो अपने रुख में चली जा रही है, अब पोलन ग्रेन गिरे नहीं गिरे भाड़ में जाए, इसलिए चांसेस ऑफ फेलियर ज्यादा होते हैं। बायोटिक एजेंट मतलब इंसेक्ट को, बर्ड्स को, लिजार्ड को, इन सबको पता होता है कि नहीं कहाँ जाना है, विंड और वाटर को तो नहीं पता। चलो ठीक है, both wind and water. Pollen, to compensate for this uncertainty, इसी कॉम्पनसेशन के लिए हम लोग जो भी आपके एबायोटिक फैक्टर्स के थ्रू पॉलिनेशन करते हैं वो वाले प्लांट बहुत ज्यादा पोलन ग्रेन करते हैं कि चलो एक नहीं गिरेगा उसके पास दूसरा नहीं गिरेगा, दसवां, एक हजारवां, कभी ना कभी कुछ ना कुछ तो गिरेगा, इसलिए वो plant enormous amount of pollen grain produce करते हैं। ठीक है, आगे बढ़े। Next is what, pollination by wind is more common amongst abiotic pollinator. ठीक है, अगर मैं बात करूं कि विंड और वाटर में ज्यादा कॉमन कौन है तो विंड है। ठीक है, wind pollination also requires that pollen grains are light होने चाहिए ताकि वो उड़े और गिरे, नॉन स्टिकी होने चाहिए ताकि उड़ते समय कहीं चिपक ना जाए। They also transported by the wind current. ठीक है, आसानी से उड़ पाए, उड़ पाए मतलब वाटर उन्हें उड़ा पाए, ए, हवा उन्हें उड़ा पाए। Pollens are easily disperse into the water currents. ठीक है, as large often feathery stigma होना चाहिए। क्या होना चाहिए मेरे बच्चों? फेदरी स्टिग्मा होना चाहिए। और क्या होना चाहिए? स्टिकी स्टिग्मा होना चाहिए ताकि वो पोलन ग्रेन को ट्रैप कर सके। Wind pollinated flowers are often have a single, wind pollinated जो फ्लावर होते हैं उनके पास सिंगल ओव्यूल होता है एक ओवरी में, पर एक्चुअली इनके पास बहुत सारी ओवरी होती है क्योंकि इनके पास बहुत सारे फ्लावर्स होते हैं और ये फ्लावर इनफ्लोरेसेंस में पाए जाते हैं। Numerous flowers packed into, NCERT में कौन सा एग्जांपल दिया देखो, बहुत सारे, ये देखो देखो, A wind pollinated plant showing the compact inflorescence and well exposed stamen है ना, एक्सपोज्ड तो आसानी से हवा आएगी, पोलन ग्रेन उड़ा के ले जाएगी। An inflorescence, a familiar example is the corn cob. Corn cob, maize, देखो कॉर्न कॉब जिसको आप खाते हो ना खप खप करके, वो कॉर्न कॉब कहलाता है। द टैसल्स, जो ऐसे ब्राउन ब्राउन कलर के मैंने पढ़ाया ना आपको, टैसल्स कहते हैं, जो आपको भुट्टा खाते हो और भुट्टे में जो ऐसे ब्राउन ब्राउन कलर के विदेशी जैसे बाल दिखते हैं उन्हें हम कहते हैं टैसल। आपको पता है ये क्या है? ये कुछ नहीं है, ये स्टाइल और स्टिग्मा है जो कि एक्सपोज्ड है। समझ में आई बात? दे आर नथिंग बच्चों, they are style and stigma जो कि क्या है, एक्सपोज्ड है, ताकि हवा आए और पोलन ग्रेन को उड़ा के ले जाए। ठीक है, अब उड़ा तो स्टिग्मा के पास तुम्हारे पास नहीं पहुंचेगा, दूसरे बाजू वाले कॉर्न के पास पहुंच जाएगा। ठीक है, now to trap the pollen grain, wind pollination is quite common in grasses, बहुत कॉमन होता है ग्रासेस में तो बहुत ही कॉमन है। ठीक है, now pollination by the water is quite rare, सिर्फ कितने में पाया जाता है? थर्टी जेनेरा में। आगे देखो, और <clears throat> वाटर से जो पॉलिनेशन करते हैं मेरे बच्चों वो जनरली क्या होते हैं? मोनोकॉटिलिडन। ये नीट में ये सवाल बहुत पूछा जा सकता है, मतलब इसकी पॉसिबिलिटी है कि आ सकता है कि बताइए वाटर से पॉलिनेशन करने वाले जो प्लांट होते हैं वो कैसे होते हैं, तो आपको बताना पड़ेगा मोनोकॉट्स होते हैं। ठीक है, As against this, you would recall the water is a regular mode of transport of male gamete among, among the lower plant group, जैसे कि ब्रायोटेरिडोफाइटा। ये मैं आपको कितने बार बता चुकी हूँ एक ही लेक्चर में। इसके ओ, ओ इसके बारे में हम कई बार डिस्कशन कर चुके हैं कि वाटर जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है गैमेट ट्रांसफर के लिए in the Bryophyta and Pteridophyta. It is believed particularly for some bryophytes and pteridophytes that distribution is limited because of the need of water for the transportation of male and female gamete and fertilization. Basically इतने ज़्यादा है नहीं प्लांट और उनको एक सूटेबल डायरेक्शन में ही जाना है, उनको इधर उधर पूरी दुनियादारी में जो है तो मगजमारी करनी नहीं है, इसलिए उनको पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाना है, इसलिए वो वाटर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, Some example of water pollinated plant is Vallisneria and Hydrilla, which is which grows in the fresh water, and several marine sea grasses such as Zostera. Not all aquatic plants are used water for the pollination. In the majority of aquatic plants such as water hyacinth and water lily, the flowers are emerged above the level of water and pollinated by the insect or the wind. ठीक है, ये पढ़ा हम लोगों ने कि ये पापी लोग जो होते हैं, होते तो हाइड्रोफाइट्स ही हैं, पानी के अंदर रहते हैं, पर अपना जो फीमेल पार्ट है वो एक्सपोज करके रखते हैं, जिससे आपका विंड के थ्रू पॉलन ग्रेन आते हैं और आपके <clears throat> इंसेक्ट्स के थ्रू पॉलन ग्रेन आ सकते हैं। As in most of the land plants, ठीक है, जैसे कि लैंड प्लांट्स में होता है वैसे इनमें भी होता है। In the Vallisneria the female flower जो होता है वो ऊपर रहता है, सरफेस ऑफ वाटर पे रहता है, क्योंकि इसके पास एक लॉन्ग पेडिसिल होता है, लॉन्ग स्टॉक होता है, जिससे अपना ये मुंडी बाहर निकालती हैं। जबकि मेल फ्लावर और पोलन ग्रेन्स जो होते हैं वो पानी के नीचे रिलीज होते हैं और पानी के माध्यम सरफेस ऑफ वाटर पे रिलीज होते हैं। और फिर ये आ सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेल फ्लावर और pollen grains are released on to the surface of water. ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि बताइए कि वेलिसनेरिया में दोनों की पोजीशन क्या है। तो आपका जो फीमेल फ्लावर है वो है वाटर सरफेस के ऊपर और वाटर सरफेस से ही तैरते हुए आपके पोलन ग्रेन आते हैं फीमेल के पास। ठीक है, they are carried passively by the water current. ठीक है, some of them eventually reach the female flower and the stigma. ठीक है, देखो ये रहा। सो, अगर आप फीमेल फ्लावर का पेडिसिल देखें तो कितना ऊपर है, ये सरफेस ऑफ वाटर पे तैर रहा है, ये देखो देखो देखो। और ये अगर आप बात करें फिर ये देखो ये, ये तैर रहे हैं वाटर सरफेस पे और यहाँ जाके पॉलिनेट कर लेंगे। ठीक है, आगे बढ़े। In another group of water pollinated plants such as sea grasses, female flowers male flower दोनों सबमर्ज रहते हैं और पोलन ग्रेन रिलीज रहते हैं, रिलीज होते हैं पानी में। Pollen grains in many such species are long ribbon like and, and they carried passively inside the water. ठीक है, तो इनका जो पोलन ग्रेन रहता है रिबन लाइक रहता है, म्यूसिलेजिनस शीथ से कवर रहता है और पैसिवली तैरता हुआ चला जाता है और पॉलिनेशन को अचीव करता है। In most of the water pollinated species pollen grains are protected from the wetting. ये सब तुम क्या देख रहे हो? <clears throat> तुमने ये देखा कि तुम्हारी प्यारी शिप्रा मैम ने सब कुछ पढ़ा दिया, सब कुछ। ठीक है, So the pollen grains are protected from wetting by the mucilaginous covering होती है, ठीक है। Both wind and water pollination pollinated flower are not very colourful. क्यों होते हैं इसका आंसर भी मैंने आपको बताया, ठीक है। नहीं होते तो क्या हुआ, इसके पास एडवांटेज क्या है, एडवांटेज ये है कि मल्टीपल बहुत सारे पोलन ग्रेन प्रोड्यूस करते हैं। Majority of flowering plant use a range of animals such as as a pollinating agent, जैसे कि बीज, बटरफ्लाइज, बीटल्स, मुझे जैसे दिख नहीं रहा, इधर आ जाती हूँ मैं, bees, butterflies, beetles, wasp, ants, moths, birds, ठीक है। बर्ड्स में कौन से, sun bird and humming bird, ये दोनों एग्जांपल याद रखिएगा। And bats are common pollinating agent. Among the animals insect particularly bees, देखो बीज से पॉलिनेशन हो रहा है ना, particularly bees are the dominant bio, biotic pollinating agent. Bees जो है सबसे कॉमन और सबसे पॉपुलर, अरे यार ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, ठीक है, ओहो, बीज जो होती हैं ये सबसे ज्यादा कॉमन डोमिनेंट पॉलिनेटिंग एजेंट है। Even larger animals such as some primates, lemur से, आर्बोरियल ट्री ड्वेलिंग, जो ट्री ड्वेलर आर्बोरियल मतलब जो ब्रांच से ब्रांच कूद कूद के चलते हैं, रोडेंट से, रेप्टाइल्स में gecko lizard and garden lizard, ये दो एग्जांपल याद रखना है आपको। रेप्टाइल्स बताया उससे भी पॉलिनेशन हो सकता है, लिजार्ड पेड़ों के ऊपर चलेगी, अपने पैरों में चिपका चिपका के पोलन देती जाएगी। And also have also been reported as a pollinator in some species. Often flowers of animal pollinated plants are specifically adapted for the particular species of animal. ठीक है, ओके। हर पोलन ग्रेन किसी स्पेसिफिक स्पीशीज के लिए बना है, ऐसा नहीं कि गेंदे का पोलन ग्रेन गुलाब के पोलन ग्रेन का पॉलिनेशन कर सकता, नहीं। मेजॉरिटी ऑफ इंसेक्ट पॉलिनेशन जो फ्लावर्स होते हैं, इंसेक्ट जो से जो पॉलिनेट होते हैं, उन्हें कैसा होना चाहिए, लार्ज बड़े बड़े होने चाहिए, फ्लो सुंदर होना चाहिए, कलरफुल होने चाहिए, नेक्टर प्रोड्यूस करने वाले होने चाहिए, सुगंधित होने चाहिए। When the flowers are small, number of flowers are clustered into the inflorescence. अगर फ्लावर छोटे हैं तो वो क्लस्टर में पाए जाएंगे, जिसे हम इन्फ्लोरेसेंस कहते हैं, और मेक देम कंस्पिशियस, ठीक है। Animals are attracted to flowers by the colour and fragrance, ठीक है। एनिमल्स क्यों अट्रैक्ट होते हैं, क्योंकि कलर्स और फ्रेग्रेंस होता है। The flowers pollinated by the flies and beetle secrete foul odour to attract these animal, ठीक है। जिसको जिस बीटल और जो बीटल और आपके दैट फ्लाइज होते हैं गंदी जगहों पे ज्यादा बैठते हैं, तो ऐसे फ्लावर्स जो गंदी स्मेल प्रोड्यूस करते हैं। To sustain animal visit the flower have provide rewards to the animal. अगर जो फ्लावर है वो चाहता है कि एनिमल कुछ देर तक रुके मेरे पास, तो प्लांट कुछ रिवॉर्ड देता है। क्या रिवॉर्ड देता है? नेक्टर एंड पोलन ग्रेन, जो कि फ्लोरल रिवॉर्ड है किसके लिए, इंसेक्ट के लिए, ठीक है। For harvesting the rewards from the flower, animal visitor come and contact with the anthers and the stigma. The body of animal get coated with the pollen grain, which are generally sticky in the in animal pollinated flower. तो जब वो आया नेक्टर के लालच में आया कि अब मैं तुझे खा लूंगा, जैसे ही नेक्टर के लालच में आया वो उसके ऊपर बैठा, पूरा पोलन ग्रेन से कोट हो गया, ठीक है। When the animal carrying the pollen grain on his body come in contact with the stigma, it brings about the pollination. इससे पॉलिनेशन होता है। In some species floral rewards are providing safe places to lay egg. Nectar तो एक रिवॉर्ड हुआ, साथ में कुछ ऐसे Amorphophallus, the floral itself six feet height का होता है, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ नेक्टर देते हैं, उसको शेल्टर भी देते हैं कि तुम आओ मेरे अंदर अंडे दे दो। एक रिलेशनशिप होता है युक्का और मॉथ के बीच में। मॉथ उसके ओवरी के लोक्यूल, युक्का प्लांट के ओवरी के लोक्यूल में अपने अंडे देती है, ठीक है, और दोनों एक दूसरे अपना लाइफ साइकिल पूरा नहीं कर सकते। The moth deposit the legs into the ovary और लोक्यूल, और उसके बदले में मॉथ जो है उसे पॉलिनेट कर देता है, चिपक के लाता है, पॉलिनेट उसको दे देता है। The larva of moth came out the egg, the egg as the seed start developing, ठीक है, लार्वा जैसे बढ़ेगा वैसे सीड बढ़ेगा, ठीक है, जैसे सीड बढ़ेगा वैसे लार्वा बढ़ेगा, okay. Why don't you observe the some flowers of flowering plants, others available to you? Cucumber, mango, peepal, coriander, papaya, onion, lobia, cotton, tobacco, rose, lemon, eucalyptus, banana. Try to find out which animal visit them and whether they could be pollinators. You will have the patiently to observe the flower over a few days and at a different times of the day. You could also try, try to see whether there is any correlation in the characteristics of a flower to the animal that visit. Carefully observe if any of the visitor came in contact with the with the anthers and the stigma, as only such visitor can bring about the pollination. ठीक है, many insect may consume the pollen or nectar without bringing about the pollination. ठीक है, पॉलिनेशन नहीं करते फिर भी खा खू के चले जाते हैं nectar. Such floral visitor refer to as pollen nectar robbers. ये याद रखिएगा, नीट का ये सवाल हो सकता है। पोलन नेक्टर रॉबर्स कौन होते हैं, क्या समझा अभी आपको बताती हूं मैं। देखो, इससे आपने मेरे बच्चों ये सीखा कि एनसीईआरटी में वो जो क्वेश्चन दिया हुआ है कि आप इतने सारे प्लांट्स को देखो, गार्डन में जाओ, रेगुलरली ऑब्जर्व करो, देखो उनके पास कौन-कौन आता है, क्या सिर्फ एक ही आता है पॉलिनेटर एजेंट या कोई और भी आता है, कितने देर तक समय बिताते हैं। तो मतलब ये कि जो इंसेक्ट आ रहा है वो पॉलिनेशन कर रहा है, पर अगर बहुत समय तक उसके फ्लावर नहीं आ रहे हैं तो मतलब ये है कि ये जो इंसेक्ट आ रहा है ये क्या है, उसका पॉलिनेटिंग रॉबर हो सकता है, चोर हो सकता है। तो पोलन रॉबर्स वो होते हैं जो पॉलिनेशन नहीं करते और नेक्टर अलग चुरा के ले जाते हैं। तो एनसीईआरटी के मेरे बच्चों एक एक लाइन इतनी इंपॉर्टेंट है, इतनी इंपॉर्टेंट है, इतनी इंपॉर्टेंट है कि क्या बताऊं कितनी इंपॉर्टेंट है, बहुत भयंकर इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी के अंदर हम लोगों ने विंड पॉलिनेटिंग एजेंट्स पढ़े थे, विंड के बारे में पढ़ा था और वाटर के बारे में पढ़ा था। विंड अगर एज अ पॉलिनेशन के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं it is called as anemophily, और अगर हम वाटर का इस्तेमाल कर रहे हैं it is called as hydrophily, जिसमें हमने विभिन्न प्रकार के प्लांट्स का एग्जाम्पल पढ़ा कि कौन से प्लांट्स विंड के थ्रू पॉलिनेट होते हैं और कौन से प्लांट पानी के थ्रू पॉलिनेट होते हैं। फिर हमने बायोटिक एजेंट्स के बारे में पढ़ा, जिसमें मैंने आपको बताया एंटोमोफिली इंसेक्ट के थ्रू पॉलिनेशन, ऑर्निथोफिली बर्ड्स के थ्रू पॉलिनेशन, और बहुत सारी और भी चीजें हम लोगों ने पढ़ी थी। मतलब अगर कोई लिविंग थिंग के थ्रू या किसी ऑर्गेनिज्म के थ्रू पॉलिनेशन हो रहा है तो उसे हम बायोटिक एजेंट के अंदर कंसिडर करेंगे। लास्ट क्लास में जो लेक्चर हम लोगों ने कंप्लीट किया था उस लेक्चर में से हो सकता है कि आपको नीट में एक से दो सवाल मिले, और एक से दो सवाल में ही तो आदमी का खेल बदल जाता है यार। एक सवाल गलत करके आओगे पता चला आपकी रैंक ही नीचे गिर गई, क्योंकि उस एक सवाल में कंसिडर होते हैं बहुत सारे बच्चे। और आपको पता है 45 से 55 लाख, लाख लोगों को देना है नीट, और उसमें एक क्वेश्चन जो है बहुत सारे लोग गलत करते हैं और बहुत सारे लोग उसी क्वेश्चन को सही करके अपनी रैंक बढ़ा लेते हैं। सो प्लीज़ उस लेक्चर को आपको ध्यान से देखना है। जो लोग भी प्लांट को बहुत ही सस्ते और हल्के में लेते हैं उनके लिए वार्निंग है कि प्लांट अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। ह्यूमन बीइंग को आपने बहुत इंटरेस्ट से देखा कि ह्यूमन का रिप्रोडक्शन कैसे होता है, बच्चे कैसे पैदा होते हैं, डिलीवरी कैसी होती है। फिर आपको प्लांट में भी इंटरेस्ट होना चाहिए क्योंकि प्लांट का भी इक्वल वेटेज है आपके नीट के एग्जामिनेशन में। सो आज हम पढ़ेंगे पोलन पिस्टल इंट्रैक्शन। बच्चों पोलन पिस्टल क्या इंटरेक्शन है, क्या बोल रहे हो? देखो याद रखो, हमेशा फीमेल और मेल्स में आप लोगों ने पढ़ा, ह्यूमन बीइंग के रिप्रोडक्शन में आप लोगों ने पढ़ा था ना कि ऐसा है कि जो जोना पेलुसिडा होती है ओवा के ऊपर, ये बेसिकली जानती है कि ये मेरा स्पर्म है या मेरा स्पर्म नहीं है। समझ में आ गई बात? आप ह्यूमन बीइंग में इसके से गधे के बच्चे पैदा नहीं कर सकते, ह्यूमन बीइंग से ह्यूमन बीइंग के ही बच्चे पैदा होंगे, क्योंकि ह्यूमन बीइंग का एग ये जानता है कि ये मेरा स्पर्म है। तो भैया ऐसा यहाँ पर भी है, गुलाब जो है कभी भी गेंदे का या चाइना रोज का फ्लावर नहीं दे सकता। यहाँ पर भी पहचानने की क्षमता होती है, इसे ही हम पोलन पिस्टल इंटरेक्शन कहते हैं। वहां पर हम जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा था interaction between sperm and ova, वैसे यहाँ पर भी हमें पोलन पिस्टल इंटरेक्शन के बारे में पढ़ना पड़ेगा if we want to learn the double fertilization और the fertilization between the ova and the pollen grain. समझ में आई बात? तो पहले इंटरेक्ट तो करो। पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा भैया? पहले हम लोगों ने पढ़ा स्ट्रक्चर। किसका स्ट्रक्चर पढ़ा हम लोगों ने? इस चैप्टर को किस किस पार्ट में डिवाइड किया था वो देख लो पहले, नहीं तो भूल जाओगे। एक बार अपन लोग देखते हैं कि इस चैप्टर को हम लोगों ने किस किस पार्ट में डिवाइड किया था। सबसे पहले हमने क्या क्या पढ़ना था, देखो इस चैप्टर को sexual reproduction in flowering plants. देखो इस चैप्टर को हम लोगों ने किस किस पार्ट में डिवाइड किया था, कौन कौन से पार्ट हम लोगों ने पढ़ लिए हैं और कौन कौन से बाकी हैं वो अभी देख लो, ताकि आपको कम से कम चैप्टर से कनेक्टेड रहें कि कौन से टॉपिक हो गए कौन से बचे हैं। ठीक है, देखो sexual reproduction, sexual reproduction in in flowering plant, flowering plant, ठीक है। इस चैप्टर में हमने क्या क्या पढ़ना था, क्या क्या कंप्लीट हो गया है और क्या क्या बचा है वो अभी हम जानते हैं। Sexual reproduction in flowering plants के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले what we have to learn, क्या लर्न किया रे हम लोगों ने, बताओ तुम लोग ही है पढ़ चुके हो, जिसने नहीं पढ़ा है और आज पहले ही कुदक के आ गए हैं कि आज ही का लेक्चर लगाएंगे मैडम का। तो पहले लेक्चर में बेटा हम लोगों ने कवर किया था फ्लावर, समझे? पहले लेक्चर में हमने क्या कवर किया था, फ्लावर कवर किया था। फिर हम लोगों ने मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कंप्लीट किया था, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट पूरा कंप्लीट किया था, रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है, डन। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में हम लोगों ने पूरा एंथर वेंथर की कहानी कंप्लीट की थी और हमने देखा था कि पोलन ग्रेन का फॉर्मेशन कैसे होता है। फिर हम लोगों ने फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को कंप्लीट किया, जिसमें हम लोगों ने देखा कि एक एग सेल का फॉर्मेशन, एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन किस प्रकार से होता है, ठीक है। तो फिर हम लोगों ने फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को बेटा कंप्लीट कर लिया। ये तीन टॉपिक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा बेटा, दोनों के डेवलपमेंट पढ़ लिया। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा पॉलिनेशन और पॉलिनेटिंग एजेंट के बारे में।
जो लास्ट लेक्चर में ही हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है, पॉलिनेशन के बारे में। पॉलिनेशन होगा तो फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है। पॉलिनेशन के बाद क्या आएगा? फर्टिलाइजेशन आएगा। फर्टिलाइजेशन के बाद बच्चों, फर्टिलाइजेशन में हम लोगों को तीन मुख्य टॉपिक पढ़ने हैं। अगर आप चाहते हैं कि फर्टिलाइजेशन प्रॉपरली हो तो आपको इसमें तीन मुख्य टॉपिक्स को इंक्लूड करना पड़ेगा। ये सब हो गया बेटा, ये चारों टॉपिक्स हम लोगों ने कर लिए हैं बेहतरीन तरीके से। फर्टिलाइजेशन में आप लोगों को करना पड़ेगा पोलन पिस्टल इंटरेक्शन, ठीक है। सबसे पहला, it is not very big topic यार, मुश्किल से 10-12 मिनट का टॉपिक है, पर आपको जानना पड़ेगा, ठीक है। So this is the number one is the pollen pistil interaction. सबसे पहले हम जानेंगे पोलन पिस्टल इंटरैक्शन, ये बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे बेटा किसके बारे में, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन के बारे में। आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन बहुत ही, बहुत ही बेहतरीन टेक्निक है, ठीक है। हम लोग सोचते थे कि भैया हम लोग डिजायर सन पाना है तो टेस्ट ट्यूब बेबी कर लो, इनविट्रो फर्टिलाइजेशन कर लो, यहाँ पर भी ऐसा हो सकता है। One is, second is artificial fertilization, और इसी के अंदर फिर हम आखिरी में बात करेंगे double fertilization, very important topic double fertilization, ठीक है। और उसके बाद हम बात करेंगे फ्रूट की, सीड की। उसके बाद क्या बनेगा बोलो, उसके बाद क्या बनेगा, उसके बाद सीड बनेगा। फर्टिलाइजेशन के बाद सीड के बाद हम फ्रूट पढ़ेंगे, फ्रूट पढ़ेंगे, और फ्रूट के बाद लास्ट एक टॉपिक है पॉलीएम्ब्रियोनी, पॉलीएम्ब्रियोनी और एपोमिक्सिस। ये है आपके एनसीईआरटी की समरी जो आपको पढ़नी है। सो, कहाँ कहाँ तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया मेरे लल्ला, ध्यान से देखो, ये कंप्लीट हो गया अपना flower, male reproductive part, female reproductive part, pollination, ये टॉपिक्स हमने कंप्लीट कर लिए इस चैप्टर के। आज हम लोग बात करेंगे इस वाले टॉपिक के बारे में, मुश्किल से 2 से 3 क्लास और चैप्टर, ठीक है, फिर एमसीक्यूज करेंगे। सो पोलन पिस्टल इंटरेक्शन शुरू कर लेते हैं। आइए देखते हैं पोलन पिस्टल इंटरेक्शन क्या है मेरे बच्चों। देखो, ओ हो हो हो, ये बार बार ये स्लाइड्स क्यों आती है, I don't like this slides, ठीक है, देखते हैं चलो। सो, अरे यार फिर देखो, इसको मैं डिलीट कर देती हूँ, रुको मेरे बच्चों, थोड़ा सा सब्र रखो जीवन में। ओके now अब हम लोग शुरू कर रहे हैं मेरे लल्ला पोलन पिस्टल इंटरैक्शन। आओ वाह मैम, आप तो ऐसा लग रहा है कि टेढ़ी लाइन, ये बोर्ड जो है थोड़ा सा मुझसे दूर रहता है एक्चुअली, इसलिए सीधा नहीं लिखा था। वैसे भी मैडम आप पास भी रहते तो कौन से सीधे सीधे लिखती हो, एंड तो लिखती हो। पोलन ग्रेन लिख रही हूँ, पोलन पिस्टल इंटरैक्शन, ये टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है बेटा, शुरू करें, आ जाओ। अगर हमको पोलन पिस्टल इंटरैक्शन डिस्कस करना है तो सबसे पहले आपको एक पिस्टल का फॉर्मेशन करना पड़ेगा बेटा। बिना पिस्टल को बनाए आप पोलन पिस्टल इंटरैक्शन कैसे पढ़ोगे रे, है ना, ये कहानी है। बिना ये टी एक बनाओ पिस्टल, बन गया पिस्टल, कोई दिक्कत कोई परेशानी? इसमें कलर कर लेंगे, क्या बोलते हो, क्या बोलते हो, क्या बोलती जनता? कलर कर लो थोड़ा सा सुंदर दिखे। ये पिस्टल है। बेसिकली आज इस टॉपिक में हमें ये डिस्कस करना है कि भैया पोलन जो है वो पिस्टल के ऊपर बहुत सारे टाइप के पोलन बैठ सकते हैं ना भाई। ऐसा ये किसने बोला कि जो भी पॉलिनेटिंग एजेंट है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रकार का पोलन लाएगा? वो डिफरेंट टाइप के पोलन ग्रेन्स ला सकता है, पर सिर्फ वही पोलन ग्रेन क्यों पोलन ट्यूब बनाते हैं जो उसके स्पीशीज के होते हैं? भाई पोलन ग्रेन को ये कैसे पता कि मुझे ही पोलन ट्यूब बनाना है? कुछ तो होता होगा इससे, ठीक है। आओ देखते हैं। अब बेटा मैं सोच रही हूँ इसको थोड़ा बड़ा बनाती हूँ ताकि ये सुंदर दिखे और क्लियर दिखे, है ना। सो let me बनाओ थोड़ा बड़ा, ठीक है। डोंट वरी, जल्दी बन जाएगा, डोंट वरी मेरे बच्चों, जल्दी बन जाएगा। ओके, नाउ दिस इज बड़ा, नाउ दिस इज बड़ा, ओके नाउ दिस इज बड़ा, ठीक है। This is the pistil, let me colour this pistil, let me colour करो दिस पिस्टल। ये देखो पिस्टल में कलर करना बहुत जरूरी है क्योंकि अभी हम इसमें एक कॉन्ट्रास्ट कलर यूज करेंगे और एक एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन करेंगे। अच्छा, इसको पढ़ने से पहले बेटा आपको पिछला लेक्चर, मतलब आपको कौन सा लेक्चर पता है, मीगा स्पोरोजेनेसिस का लेक्चर लगा के आना। अगर कोई बच्चा ये लेक्चर लगाना चाहता है मेरे लल्ला, तो आपको पहले मीगा स्पोरोजेनेसिस का लेक्चर लगाना पड़ेगा, ठीक है। बिना मीगा स्पोरोजेनेसिस का लेक्चर लगाए आपको ये नहीं बनेगा, ठीक है। चलो अब ये हो गया एक पिस्टल। अब याद करो वो दिन, याद करो वो दिन आप लोगों को मैंने ये पिस्टल हो गया, ठीक है। पिस्टल के अंदर क्या होता है, पिस्टल के अंदर क्या होता है मैम? पिस्टल के अंदर होता है ओव्यूल, ठीक है। पिस्टल के अंदर क्या होता है? ओव्यूल होता है। होता है कि नहीं होता पिस्टल के अंदर ओव्यूल? बोलो मेरे साथ, पिस्टल के अंदर ओव्यूल होता है कि नहीं होता? तो बनाओ ना ओव्यूल, क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये आप ओव्यूल बनाओ, ये हो गया आपका ओव्यूल, डन, ठीक है। थोड़ा अजीब सा बना ओव्यूल, ये हो गया आपका ओव्यूल, ठीक। ये बना लिया हम लोगों ने ओव्यूल, डन, ठीक, ओके। नाउ याद करिए वो दिन जब मैंने ओव्यूल के अंदर आपको थोड़ा सा मोटा ओव्यूल बनाना पड़ेगा, देखो थोड़ा मोटा बना लेती हूँ ताकि विजिबिलिटी अच्छी रहे। सो, मैंने आपको यहाँ पे पढ़ाया था ओव्यूल, ठीक है, ये ओव्यूल डन, ठीक है, दो लेयर का ओव्यूल, इंटेग्यूमेंट भी बना लो। चलो ये बन गया ओव्यूल। सो, ये है आपकी ओवरी और ये है आपका ओव्यूल। याद करो, याद करो, जिसको नहीं याद है वो मीगा स्पोरोजेनेसिस का लेक्चर लगा के आए भैया, और अगर मीगा स्पोरोजेनेसिस का लेक्चर नहीं लगा के आओगे तो ये जीवन में कभी समझ में नहीं आएगा कि मैं क्या डिस्कस कर रही हूँ, ठीक है।
लेबल तो मैं कर दूंगी, लेबलिंग में क्या है, चलो आओ कर देती हूँ। सो, मेरे बच्चों ये क्या है बच्चों, ये है style, this is the style, this is the stigma जो कि स्टिकी होता है ताकि पोलन ग्रेन उस पर चिपक सके, ठीक है। दिस इज द ओवरी, ये क्या है, ओवरी, ठीक है। ओवरी के अंदर एक्चुअली ओवरी, ओवरी ये जो ब्लैक वाला बाहर layer, this is the ovary, ये है लॉक्यूल ऑफ द ओवरी जहां पर क्या पाया जाएगा, ओव्यूल, या the purple one is ovule, ये क्या है बच्चों, ओव्यूल है, डन है। अब इस ओव्यूल के अंदर ये जो कवर दिख रहा है ये क्या है बच्चों, this is the integument, integument जो बाद में चल के क्या बनाएगा, सीड कवर। ये पढ़ा है हम लोगों ने, जिसको नहीं पता है वो मीगा स्पोरोजेनेसिस का लेक्चर लगा के लगा के आए। This is the future seed cover मेरे बच्चों, ठीक है। ये ओके इंटेग्यूमेंट हो गया, प्रोटेक्शन देने का काम करता है। अब याद करो, याद करो ये जो आपका स्ट्रक्चर है, ध्यान से देखो, ये है, this structure is called as embryo sac, ठीक है। ये स्ट्रक्चर क्या कहलाता है मेरे लल्ला, this is the embryo sac, this is the embryo sac, embryo sac है ये, डन हो गई इतनी बात। अब ध्यान से सुनो, एम्ब्रियो सैक के चारों तरफ, एम्ब्रियो सैक के चारों तरफ कौन सी सेल्स होती हैं, दिस इज द न्यूसेलस, भरा हुआ है न्यूसेलस, डिप्लॉइड सेल्स हैं ये सारी। ये जो ब्लू वन बना रही हूँ इसे हम क्या कहते हैं, एम्ब्रियो सैक हो गया। ये जो आपको ब्लू वन दिखाई दे रहा है दिस इज द न्यूसेलस, जिसकी सेल्स क्या होती हैं, डिप्लॉइड होती हैं, और ये डेवलपिंग एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन देता है। आई होप कि आपको ये क्लियर हो रहा है। The blue one is called as nucellus मेरे बच्चों, न्यूसेलस, ये हो गया न्यूसेलस, डन हो गई इतनी बात। अब ये जो आपको embryo sac the red one दिख रहा है, इसके अंदर क्या पाया जाता है बच्चों, इसके अंदर मैम स्ट्रक्चर होता है। कौन सा स्ट्रक्चर होता है बोलो जल्दी। यहाँ पर एक सेल होती है, ये एक सेल है, ये एक सेल है, ठीक है, थोड़ी बड़ी बनाती हूँ, बड़ी बड़ी सेल्स होती हैं ये, बड़ी बड़ी सेल्स, इन्हें हम सिनर्जिड्स कहते हैं। और यहाँ पर लगा होता है एक एग सेल, ये ये ये, ठीक है, तीन सेल्स हो गई। चलो लेबल कर लेते हैं। द रेड वन को हम क्या कहते हैं बच्चों, सिनर्जिड, ठीक है, ये सब हम पढ़ चुके हैं बच्चों। द रेड वाली को हम क्या कहते हैं, सिनर्जिड्स कहते हैं, ठीक है, ये अपन लोग पढ़ चुके हैं, इसको ध्यान से देखना। द ब्लैक वन को हम क्या कहते हैं, एग सेल कहते हैं, जो बाद में चल के जायगोट बनाएगी और फिर सीड बनाएगी। उसके बाद सेंटर पर एक सेल होती है जिसे हम कहते हैं सेंट्रल सेल या पोलर न्यूक्लियाई, सेंट्रल सेल, और इसके न्यूक्लियस को हम कहते हैं पोलर न्यूक्लियाई। और लास्ट में मेरे बच्चों थर्ड नंबर पे आखिरी में बिल्कुल तीन सेल पाई जाती हैं जिन्हें हम एंटीपोडल सेल के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं, एंटीपोडल सेल के नाम से। डन हो गया। ये स्ट्रक्चर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए। सो, ये एक पिस्टल का डायग्राम है। पिस्टल के अंदर जो नीचे सॉलिड हिस्सा होता है इसको ओवरी कहते हैं। ओवरी के अंदर purple one is ovule, ovule के अंदर होता है एम्ब्रियो सैक, ओव्यूल और एम्ब्रियो सैक के बीच में जितना टिश्यू होता है इसको कहते हैं न्यूसेलस। पूरा न्यूसेलस कैसा होता है, डिप्लॉइड होता है, जबकि पूरा एंडोस्पर्म कैसा होता है मेरे लल्ला, पूरा एंडोस्पर्म कैसा होता है? हेप्लॉइड होता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। न्यूसेलस जो होता है ये डेवलपिंग एम्ब्रियो को जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा तो उसको न्यूट्रिशन देने का काम करेगा। डन हो गई इतनी बात। चलो उसके बाद ये स्टिग्मा है। अब समझो मेरी बात क्या बोल रही हूं मैं। कोई भी पॉलिनेशन हुआ और यहाँ पर I don't have very much colours, let me use the pink one, the purple one. यहाँ पर बहुत सारे पोलन ग्रेन गिर गए, ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे पोलन ग्रेन गिरे हुए हैं। अब ये, ये तो बिल्कुल भी जरूरी नहीं कि यहाँ पर जो पोलन ग्रेन गिरे हुए हैं, ध्यान से सुनो, यहाँ पर जो पोलन ग्रेन गिरे हुए हैं वो पोलन ग्रेन सिर्फ उसी स्पीशीज के हो, ठीक है। जैसे मान लो कि हम चाइना रोज की बात कर रहे हैं, जो इंसेक्ट आया है और पोलन ग्रेन गिराया है, जरूरी थोड़ी कि वो चाइना रोज का ही, वो किसी और भी पोलन ग्रेन का तो हो सकता है कि नहीं हो सकता, मतलब और भी किसी प्लांट का हो सकता है कि नहीं हो सकता। तो पहले इन दोनों के बीच में, मतलब आपके ओव्यूल या आपके फीमेल और मेल पार्ट के बीच में होगा इंटरैक्शन। समझ में आई बात? क्या होगा? इंटरैक्शन होगा। और ये जो इंटरैक्शन होता है वो होता है कीमोट्रॉफिक इंटरैक्शन। समझ में आई बात? पोलन ग्रेन और पिस्टल के बीच में क्या होगा बच्चों? पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन और पिस्टल के बीच में होगा इंटरैक्शन, ठीक है। क्या होगा मेरे लल्ला? पोलन ग्रेन और पिस्टल के बीच में होगा इंटरैक्शन। इंटरैक्शन होगा, इसका मतलब ये है कि हमें इससे ये पता चलेगा कि हमें इस पोलन ग्रेन को यहाँ पहुंचाना है कि नहीं पहुंचाना है। ये जो इंटरेक्शन होता है मेरे बच्चों, ये कैसा होता है? कीमोट्रॉफिक इंटरेक्शन। कैसा होता है बच्चों? कीमोट्रॉफिक इंटरेक्शन। कीमोट्रॉफिक इंटरेक्शन का मतलब ये है कि इसकी जो सिनर्जिड सेल्स होती हैं ये निकालती हैं कुछ केमिकल्स। क्या निकालती हैं? कुछ केमिकल्स निकालती हैं और उन केमिकल्स को ये पोलन ग्रेन सेंस कर लेता है और फिर उसी जगह पर पोलन ट्यूब को डेवलप करता है। अगर आप और देखें तो यहाँ पर सिनर्जिड्स के पास होते हैं filiform apparatus. Look at this, यहाँ पर ये जो आपको दिखाई दे रहा है this is a filiform apparatus. ये जो ऐसे ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस दिखाई दे रहे हैं इसे हम कहते हैं फिलीफॉर्म अपैरेटस। फिलीफॉर्म अपैरेटस जो है वो डायरेक्शन देता है, ठीक है। क्या देता है? डायरेक्शन। पोलन ग्रेन सब अंदर आए जा रहे हैं पर पोलन ग्रेन पोलन ट्यूब को इधर उधर एंट पेंट कहीं और ना घुसा दे, इसीलिए फिलीफॉर्म उसको ऐसे ऐसे करके बोलते हैं आ जा आ जा आ जा, ठीक है, ये बताते हैं। नाउ सिनर्जिड्स के पास ये कैपेसिटी होती है कि वो पहले ये पहचानती ओ तू मेरा है, ठीक है, पहले वो पहचान जाती है कि मेरा है या नहीं है। पहले अगर वो पहचान जाएगी कि मेरा है तब तो ठीक है, पर अगर उसको लगा कि मेरा नहीं है तब तो वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देगी। सो सिनर्जिड्स जो है वो पहले पहचानती कि तू मेरा है या नहीं है, और अगर तू मेरा है तो वो कुछ केमिकल्स निकालेगी जिससे पोलन ग्रेन अट्रैक्ट होकर नीचे आ जाएंगे। डन हो गई इतनी बात, और अपना पोलन ट्यूब डेवलप करेंगे। और फिलीफॉर्म अपैरेटस से जो का काम ये होता है कि वो पोलन ट्यूब को बोलता है इधर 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 उधर मत जा रे, इधर आ इधर आ, तो वो सिनर्जिड से पोलन ट्यूब अंदर घुसती हुई अंदर आ जाएगी। सो फिलीफॉर्म अपैरेटस का काम ये होता है कि पोलन ग्रेन को सही डायरेक्शन दो, और जो केमिकल्स होते हैं उनका ये मतलब होता है कि पोलन ट्यूब जर्मिनेट करो, ये तुम्हारी स्पीशीज है। समझ में आई बात? This is called as pollen pistil interaction मेरे बच्चों। डन हो गई इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं ना।
अब मैं इसको थोड़ा सा मिटाना चाहती हूँ, ठीक है। I wanted to rub this, मुझे इसको मिटाना है ताकि मैं ये बता सकूं कि हमें पोलन ट्यूब को किस प्रकार से डेवलप करना है। अदरवाइज आपको कभी भी समझ में नहीं आएगा कि पोलन ट्यूब डेवलप कैसे हुई, ठीक है। देखो डबल फर्टिलाइजेशन हम यहाँ नहीं पढ़ेंगे, ओके, डबल फर्टिलाइजेशन हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब क्योंकि क्लास लंबी हो जाती है फिर मजा नहीं आता है। सो ये हमारे पास बहुत सारे पोलन, अ, ग्रेन यहाँ पे पड़े हुए हैं, ठीक है। अब सिनर्जिड्स की सेल ने बुलाया, तू इधर आ, इधर आ, उधर मत जाना, तेरा मेरा वाला है ये, तू, तू कहाँ जा रहा है इधर उधर। पर अगर सिनर्जिड्स को ये लगा कि ये मेरा नहीं है तो बोले भाड़ में जा, तू हमारा नहीं, तू, तू निकल ले इधर से, ठीक है। अब क्या होगा वो ध्यान से देखो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ ये मिटा दूं, ये हमको क्लियर हो गया ना, ये सब अब मैं मिटा रही हूँ, ठीक है। फ्यूचर एम्ब्रियो सैक, स्टिग्मा, स्टाइल, ये सब आपको पता है ना, इतने मेरे लाल हो तुम, इतना पढ़ाया मैंने, इतने होशियार होने चाहिए, ठीक है। चलो देखो बेटा, अब उसके बाद ये जरूरी नहीं है कि पोलन ग्रेन सिर्फ एक ही पोलन ट्यूब डेवलप करेगा मेरे लल्ला, बहुत सारे पोलन ट्यूब्स एक साथ डेवलप होंगे। आई बात समझ में? बहुत सारे पोलन ट्यूब एक साथ डेवलप होंगे। अब देखो ध्यान से, यहां पर अब आपको थोड़ा सा कहानी और समझनी है। याद करो वो दिन, याद करो वो दिन जब मैंने आपको एक पोलन ग्रेन की संरचना समझाई थी, याद है? Pollen grain is the gametophyte of the female, ठीक है। ये एक पोलन ग्रेन की संरचना है मेरे बच्चों, पोलन ग्रेन, ठीक है। तो पोलन ग्रेन की संरचना बनाओ, इसको भी थोड़ा सा हाईलाइट कर लो तो ये थोड़ा, अरे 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 अरे, हाँ। सो ये एक पोलन ग्रेन की संरचना है बेटा, ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं, ये तो बस आपके लिए क्विक रिवीजन है, पर क्योंकि हमको पोलन पिस्टल इंटरेक्शन पढ़ना है तो पहले पोलन ग्रेन की संरचना तो पढ़नी ही पड़ेगी, अदरवाइज आपको समझ में नहीं आएगा कि पोलन ग्रेन होता क्या है। अब याद करो ये ऐसा पोलन ग्रेन अपन ने बनाया था और आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया था कि ये जो बड़ी वाली सेल होती है इसको हम कहते हैं वेजिटेटिव सेल बच्चों, ठीक है। ये जो ब्लैक वाली बड़ी वाली सेल है, this cell is called as vegetative cell. क्या कहलाती है ये? This is called as vegetative cell, ठीक है। ये है अपनी वेजिटेटिव सेल, डन। और इस वेजिटेटिव सेल के अंदर मेरे बच्चों एक और सेल तैरती रहती है, ध्यान से सुनो, इस वेजिटेटिव सेल के अंदर एक और सेल तैरती रहती है और इस सेल को, ये एक हो गया वेजिटेटिव सेल, इसका न्यूक्लियस हो गया, और ये हो गई एक और सेल जो इसके अंदर तैर रही है, इसे हम कहते हैं जनरेटिव सेल। क्या कहते हैं बच्चों? जनरेटिव सेल। ये याद है आप लोगों को? ये एक प्रॉपर पोलन ग्रेन की संरचना है 60% एंजियोस्पर्म्स में। ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूं मैं, 60% एंजियोस्पर्म्स में यही पोलन ग्रेन पाया जाता है। समझ में आई बात? 60% एंजियोस्पर्म्स में यही वाला पोलन ग्रेन मेरे बच्चों पाया जाता है। डन हो गई इतनी बात। 60% एंजियोस्पर्म में यही वाला पोलन ग्रेन पाया जाएगा। डन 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 डन। अब ये पोलन ग्रेन जो है ये सब पूरे यहाँ पर यही वाली, ये वाले जो पोलन ग्रेन आपको दिखाई दे रहे हैं वो यही वाले हैं। डन है। सबसे पहले पोलन ग्रेन हुआ, पोलन ग्रेन जो है उसको केमिकल के थ्रू अट्रैक्ट किया गया टुवर्ड्स द एम्ब्रियो सैक। अब अगर आपको याद होगा then this end is called as micropylar end, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं माइक्रोपाइलर एंड। माइक्रोपाइलर एंड वो एंड होता है जहां से पोलन ट्यूब की एंट्री होती है। कहां क्या होता है बच्चों? यहाँ पर, यहाँ पर होती है entry of pollen tube. Done है। यहां से पोलन ट्यूब की एंट्री होगी बच्चों, कहां से? माइक्रोपाइलर एंड से। You have to remember these things always. Done है। माइक्रोपाइलर एंड से पोलन ट्यूब की एंट्री होगी। तो जैसे ही पोलन ट्यूब स्टिग्मा में रिलीज होंगे केमिकल के थ्रू, सिनर्जिड्स बहुत सारे केमिकल्स निकालता है जिसको अट्रैक्ट किया जाएगा पोलन ग्रेन्स को, और pollen grain start making आओ and pollen grain start making what? Pollen grain बनाना शुरू कर देंगे। क्या बोलो? पोलन ग्रेन, ओहो, पोलन ग्रेन बनाना शुरू कर देंगे। क्या बच्चों? पोलन ग्रेन बनाना शुरू कर देंगे, पोलन ट्यूब, ठीक है, एंट्री ऑफ पोलन ट्यूब, ठीक है। चलो अब अपन बात करते हैं, इसको अपन वो करते हैं। अब मान लो कि ये पोलन ग्रेन गिरे हुए हैं। सबसे पहले मैं इसको मिटाऊंगी क्योंकि मुझे ये अच्छे लग नहीं रहे हैं पोलन, है ना, ये देखो, ठीक। अब यहाँ पर मान लो कोई पोलन ग्रेन है, कौन से कलर का बनाऊं? ब्लैक ही बनाती हूँ, ठीक है। ये पोलन ग्रेन अपने, ये पोलन ग्रेन अपने पास मेरे लल्ला गिरे हुए हैं, ये गिरे हुए हैं, ये गिरे हुए हैं, ये गिरे हुए हैं, ठीक है, ओके। अब क्या होगा? अब ये एक पोलन ग्रेन जो है हमारा, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूं मैं, ये पोलन ग्रेन क्या बनाने लगेगा? मान लो ये पोलन ग्रेन बनाने लगेगा पोलन ट्यूब, ठीक है। यहाँ पर जो पोलन ग्रेन है मेरे बच्चों, ये क्या बनाने लगेगा? Pollen tube. ये पोलन ग्रेन ने क्या बनाने लगा बच्चों? Pollen tube. अब ये पोलन ट्यूब को कैसे पता चलेगा कि हमें यहीं जाना है? क्योंकि सिनर्जिड बहुत सारे केमिकल्स निकाल रहा है। It is called as what? It is called as chemotrophic attraction, ठीक है। और बेटा इसके अंदर न्यूक्लियस होंगे दो, ठीक है। इसके अंदर क्या होंगे बच्चों? न्यूक्लियस होंगे दो, एक हो गया ये, एक हो गया ये, ठीक है, डन है। पर याद होगा यहाँ पर पोलन ट्यूब वेजिटेटिव जो सेल है उसने पोलन ट्यूब बनाई, इसके अंदर एक और सेल थी जिसे हम क्या कहते हैं? जनरेटिव सेल। ये हो गई जनरेटिव सेल। और ये जो न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है ये कौन से सेल का है? ये है वेजिटेटिव सेल न्यूक्लियस। ये क्या है बच्चों? This is the vegetative cell nucleus, ठीक है। ये क्या है मेरे बच्चों? This is the vegetative cell का न्यूक्लियस और ये है जनरेटिव सेल का न्यूक्लियस, ठीक है। पर जैसे ही, जैसे ही ये क्या होंगे, आगे बढ़ेंगे, इस जनरेटिव सेल में क्या होगा बोलो मेरे साथ? माइटोसिस। क्या होगा बच्चों? माइटोसिस। और माइटोसिस, और जैसे ही माइटोसिस होगा, अरे यार ये मिट नहीं रहा है, सिलेक्ट नहीं हो पा रहा है।
नहीं हो रहा है, चलो कोई बात नहीं। अब ये जो है ये दो न्यूक्लियस में डिवाइड हो जाएंगे। लेट मी बनाओ विच कलर, विच कलर, दो बना देती हूँ मैं यहाँ से। अब ये बन जाएगा एक न्यूक्लियस, ये हम्म, कलर विजिबल नहीं हो रहा है, ठीक है। इनमें माइटोसिस होगा और दो न्यूक्लियस ए बन जाएंगे। तो बेसिकली we have three nucleus, एक है वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस और दो है हमारे पास, अ, गैमीट्स। ये दोनों को क्या कहते हैं हम लोग बच्चों, गैमीट। ये दोनों को हम क्या कहते हैं, गैमीट। डन है, समझे बात को क्या बोला मैंने? मैंने ये बोला कि पोलन ग्रेन में जैसे ही पोलन ग्रेन इसके ऊपर डिलीवर होगा वैसे ही वेजिटेटिव जो आपकी सिनर्जिड सेल है वो अट्रैक्ट करेगी, आ जाओ मेरे पास, तुम्हें कहीं और नहीं जाना है। जैसे वो इसको ये बोलेगी पोलन ग्रेन जर्मिनेट होगा, जर्मिनेट होकर वो बनाएगा एक पोलन ट्यूब। क्या बनाएगा मेरे बच्चों, पोलन ट्यूब। पोलन ट्यूब जैसे ही बनेगी वैसे ही आपकी ये जो जनरेटिव सेल होती है इसमें होता है माइटोसिस और हमें दो न्यूक्लियस मिलते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, गैमीट्स। क्या कहते हैं, गैमीट्स। अब बेटा क्या होगा वो देखो, अब इसी पोलन ट्यूब की एंट्री होगी इस जगह से। देखो ये पोलन ट्यूब यहाँ पर घुस जाएगा और सिनर्जिड को नष्ट कर देगा, ठीक है। अब इसके पास कितने न्यूक्लियस हैं, हमको सिर्फ किससे मतलब है, वेजिटेटिव वाले न्यूक्लियस को छोड़ो, हमारे पास को सिर्फ मेल गैमीट से मतलब है, दो मेल गैमीट से हमको मतलब है। अब ये दोनों मेल गैमीट बच्चों कहाँ पर आ गए, ये दोनों मेल गैमीट एंडोस्पर्म्स के पा-, ए, क्या नाम है, एम्ब्रियो सैक के पास आ गए हैं, ठीक है। अब टू मेल गैमीट्स, ध्यान सुनो, two male gamete, gamete reach कर गए हैं कहां पर, reaches the, reaches the embryo sac. कहां रीच कर गए हैं, एम्ब्रियो सैक। ये होता है पोलन पिस्टल इंटरेक्शन, बस पोलन पिस्टल इंटरेक्शन कि भैया पिस्टल ही पोलन को बताती है कि तुझे मेरे पास ही आना है, तुझे कहीं और नहीं जाना है। पोलन ग्रेन जर्मिनेट होगा तो वो पोलन ट्यूब बनाएगा, जैसे ही पोलन ट्यूब जन-, बनेगी जनरेटिव सेल में माइटोसिस होगा, माइटोसिस से दो मेल गैमीट हमें मिलेंगे, पोलन ट्यूब की एंट्री सिनर्जिड से होगी, सिनर्जिड को नष्ट करते हुए अंदर घुसेगी पोलन ट्यूब, कौन से एंड से, माइक्रोपाइलर एंड से, और अब उसमें होगा फर्टिलाइजेशन जो अभी हमें नहीं पढ़ना है। सो इतना ही था पोलन पिस्टल इंटरेक्शन बच्चों, सब बस इतना ही है pollen pistil interaction, that's it, ठीक है। इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, ये ले लिया आपने स्क्रीनशॉट। आगे बढ़े हम लोग, अब आओ बेटा थ्योरी पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। चलो देखो, <clears throat> pollination does not guarantee the transfer of right type of pollen on the stigma. बिल्कुल सही बात है भैया, फीमेल और मेल के साथ क्या होता है कि जब भी कॉपुलेशन होता है, जब भी इंटरकोर्स होता है, तो फीमेल को ये पता होता है कि जो स्पर्म उसकी बॉडी में आ रहा है वो स्पर्म फीमेल का ही है, किसी और का नहीं है। पर यहाँ पर कहानी ये है कि जो स्टिग्मा के ऊपर जो पोलन ग्रेन गिर रहे हैं वो जरूरी नहीं है बच्चों कि वो उसी प्लांट के हो, किसी और के भी तो हो सकते हैं। भाई इंसेक्ट मेरे पास बैठा नहीं बैठा, मैरी गोल्ड का चाइना रोज का आ गया तो मैरी गोल्ड के पास तो फिर चाइना रोज के पोलन ग्रेन आ गए, पर क्या वो वहां पर जनरेट जर्मिनेट होंगे क्या बच्चों, बताओ मुझे, जर्मिनेट होंगे क्या? नहीं।
Often the pollen of the wrong type either from other species or from the same plant if it is self incompatible or land also land on the stigma. ज़रूरी नहीं है कि हमेशा, अच्छा दूसरे प्लांट का होगा, ध्यान सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ मैं, दूसरे प्लांट का होगा तो दूसरे प्लांट का होगा तब तो उसमें कोई लैंड होने का भी कोई मतलब नहीं हो सकता है कि कुछ फ्लावर जो उसके, उसी प्लांट में लगे हों वो फ्लावर ठीक तरीके से पोलन ग्रेन नहीं बना पा रहा हो, वो वाले पोलन ग्रेन भी उस फ्लावर में जो अच्छा है उसमें लैंड हो सकते हैं। तो कुछ भी हो सकता है, ये तो बस चांस, हिडन ट्रायल है भैया, ठीक है। The pistil has ability to recognize a pollen whether it is of the right type compatible or the wrong type incompatible. पर पिस्टल के पास ये प्रॉपर्टी होती है कि वो ये पहचान सकती है कि ये पिस्टल, ये जो पोलन ग्रेन है ये सही है, मेरा है या गलत है या मेरा नहीं है, ठीक है, समझ में आई बात। सो ये एक एनसीईआरटी का डायग्राम है जिसमें पोलन ट्यूब डेवलप हो रही है, जिसमें जो है पोलर न्यूक्लियाई, ये पूरा एम्ब्रियो सैक बना हुआ है, ये देखो ये आपका ओव्यूल बना हुआ है, दिस इज द, जहां से एंट्री लेना है पोलन ट्यूब को, वो माइक्रोपाइलर एंड होता है, ऑपोजिट चालाजल एंड होता है, ठीक है। आगे बढ़े, now the ability of the pistil to recognise, ध्यान से देखो, the ability of the pistil to recognize the pollen followed by the acceptance or rejection is the result of continuous chemical dialogue between the pollen grain and pistil. जो पोलन ग्रेन आ रहा है उसे एक्सेप्ट करना है या रिजेक्ट करना है, ये डिपेंड करता है उनके बीच में पाए जाने वाले केमिकल इंटरेक्शन के बीच में, इंटरेक्शन से, ठीक है। पोलन बोलेगा कि तू मेरा है, तू आ जा इधर, उधर कहाँ जा रहा है, और अगर पोलन, मतलब पिस्टल बोलेगी सॉरी कि तू आ मेरा है, केमिकल निकालेगी, अट्रैक्ट करेगी उसे तो ठीक है, और अगर नहीं निकालेगी तो नहीं है उसका, ठीक है। नाउ अब अगर बात करते हैं हम लोग किसकी, <clears throat> post pollination event after the compatible pollination are listed below, ठीक है। अगर एक बार पोलन ग्रेन हो गए, पोलिनेशन हो गया, तो उसके बाद क्या-क्या इवेंट होते हैं। पोलन ग्रेन अगर, अ, पिस्टल ने बोल दिया है कि तू मेरा ही है, तू आ जा, तू टेंशन नहीं ले, तू आ जा, तू टेंशन नहीं लेना बिल्कुल, ठीक है। अब पोलन ग्रेन जो है वो जर्मिनेट होगा स्टिग्मा में और एक पोलन ट्यूब बनाएगा। देखो पोलन ट्यूब, वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस नहीं दिखाते हैं जनरली लोग, क्योंकि उससे मतलब नहीं होता है। हम सिर्फ किसका दिखाते हैं, ये दो न्यूक्लियस दिखाते हैं जो कि मेल गैमीट्स होते हैं, ठीक है। Okay, the pollen grain germinate on the stigma to produce pollen tube through one germ pores, ठीक है। पोलन ट्यूब कहाँ से होती है, आपको पता है कि पोलन ग्रेन जर्म पोर क्या होता है, याद है ना आपको, याद है आपको कि सब भूल गया? याद करो वो दिन। आपके पोलन ग्रेन के ऊपर दो लेयर्स होती हैं बच्चों, एक होता है एक्साइन और एक होता है इंटाइन, ठीक है। एक्साइन जो होता है वो बहुत ज्यादा हार्ड होता है, तो उसके बीच बीच में ऐसे गैप्स पाए जाते हैं, ठीक है, जिससे हम क्या कहते हैं बच्चों, जिसे हम कहते हैं जर्म पोर, इसे हम क्या कहते हैं, जर्म पोर कहते हैं, जिससे पोलन ट्यूब बाहर आती है, याद रखना ये चीज, ठीक है, क्योंकि एक्साइन बहुत मोटा होता है। सो पोलन ग्रेन जर्मिनेट होता है स्टिग्मा में और पोलन ट्यूब प्रोड्यूस करता है जर्म पोर से। The content of the pollen grain move into the pollen tube, ठीक है। अब उसमें तीनों न्यूक्लियस रहेंगे, ठीक है, वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस रहेगा और गैमीट्स का भी न्यूक्लियस रहेगा। Pollen tube grows through the tissues of stigma, style and reaches the ovary. Pollen tube ovary की ओर जा रही है। बुला कौन रहा है बच्चों, बुला रहा है आपका ओवरी का सिनर्जिड, इधर आओ इधर आओ।
Growth of pollen tube is a chemotrophic, chemotrophic है। कीमोट्रॉफिक का मतलब समझ में आया कि भाई ये जो एम्ब्रियो सैक की सिनर्जिड सेल होती है ना, पापी कन्या निकालती रहती, रंबा जैसे नाचती रहती, ऊ, ऊ, इधर आ, इधर आ। तो केमिकल जो है, बहुत सारे केमिकल जिसमें बोरॉन होता है वो अट्रैक्ट करता है पोलन ग्रेन को, आओ इधर पोलन ट्यूब, इधर इधर उधर मत घुसना, ठीक है। अब पोलन ट्यूब जो है उसके अंदर पाई जाती है जनरेटिव सेल्स, जिसमें होगा माइटोसिस, जिससे मिलेंगे हमें दो male gamete during the growth of pollen tube in the stigma. If the pollen grain are also shed at two cell condition, ठीक है, समझ में आई बात। अच्छा याद रखो, मैंने आपको बताया था कि हो सकता है कि जो पोलन ग्रेन, देखो मैं हम लोगों ने दो प्रकार का पढ़ा था, 60% पोलन ग्रेन में हम लोगों ने ये पढ़ा था कि हो सकता है कि हमारे पास ऑलरेडी दो मेल गैमीट बने हों, हो सकता है कि जब पोलन ट्यूब जर्मिनेट हो तब जनरेटिव सेल में माइटोसिस हो, तब दो पोलन ग्रेन बने। ये जितनी अंग्रेजी मैं आपको बता रही हूँ ना, ये सब ऑलरेडी मैं पढ़ा चुकी हूँ। कहाँ देखोगे इसका लेक्चर बेटा, यही जो मेल गैमीट वाला वो है ना, male, male part of the female, male part of the flowering plant of the reproduction, आप देखना उसमें मैंने आपको पढ़ा रखा है उसमें कि मैंने आपको बताया कि 60% एंजियोस्पर्म में पोलन ग्रेन ऐसे रिलीज होते हैं, एक जनरेटिव सेल एक वेजिटेटिव सेल। पर जैसे ही पिस्टल बोलती है कि हम्म, ये तो मेरा है, उससे पोलन ट्यूब डेवलप होती है आपके पोलन ग्रेन से, और पोलन ट्यूब में, पोलन ग्रेन के अंदर जो जनरेटिव सेल है उसमें खट से माइटोसिस होता है और दो हमें मेल गैमीट मिलते हैं, ठीक है। Pollen grain shed on the three cell stage, the pollen tube carries two male gamete from the beginning, ठीक है, समझ में आ गई बात। अगर मान लो कि, मान लो, समझो मेरी बात को, क्या बोला मैंने, ये सेंटेंस क्या बोलना चाह रहा है, ये सेंटेंस ये बोलना चाह रहा है, ये सेंटेंस मेरे बच्चों, ये सेंटेंस ये बोलना चाह रहा है कि चलो ठीक है, अगर पोलन ग्रेन इस अवस्था में रिलीज हुआ, ध्यान से सुनो, अगर पोलन ग्रेन इस अवस्था में रिलीज हुआ, this is the vegetative cell, ठीक है, तो वेजिटेटिव सेल हमेशा बड़ी होती है, ठीक है, this is the vegetative cell and this is the generative cell, generative cell, ठीक है। तब ये जो जनरेटिव सेल है ये कब बनेगी, कब डिवाइड होगी, after the development of pollen tube, ठीक है। अगर ऐसा पोलन ग्रेन आपके स्टिग्मा पे रिलीज हो रहा है, जो कि 60% एंजियोस्पर्म्स में ऐसा ही होता है, ठीक है, तो आपकी जनरेटिव सेल कब डिवाइड होगी, जनरेटिव सेल, ध्यान से देखो, जनरेटिव सेल डिवाइड आफ्टर, आफ्टर लिख लो ये, the development of pollen tube, ठीक है, 60% में ऐसा ही होता है। पर अगर मान लो आपके पास पोलन ग्रेन ऐसा ही है, पोलन ग्रेन अगर आपके पास ऐसा ही है, ये हो गया, ये हो गई वेजिटेटिव सेल और ये दो हो गई जनरेटिव सेल, ये दो हो गई जनरेटिव सेल। तब तो कोई टेंशन नहीं है। अब आपके पोलन ट्यूब में तीन सेल भरेंगे, कोई टेंशन ही नहीं है, समझ गए। सो क्या लिखा है इसमें, the growth of pollen tube is chemotrophic, attract करता है पिस्टल की तू उधर ही आ। The generative cell divide and forms a two male gamete during the growth of pollen tube in the stigma. If the pollen grain are shed at the two cell condition, two cell में होगा तो ऐसा होगा। अगर पोलन ग्रेन तीन सेल में हुआ मतलब ऑलरेडी उसके पास दो मेल गैमेट बन चुके थे पहले, 40% एंजियोस्पर्म में ऐसा ही होता है, तो पोलन ट्यूब के पास पहले से ही दो मेल गैमेट होंगे। तो 60% एंजियोस्पर्म्स में मेल गैमेट पोलन ट्यूब के बनने के बाद, अ, जनरेटिव सेल डिवाइड होकर बनाती है और 40% एंजियोस्पर्म्स में पहले से ही मिलते हैं, ठीक है। सो ध्यान से देखो मेरे बच्चों, ये है पोलन ग्रेन, ये है आपका ट्यूब न्यूक्लियस, ठीक है, ये है आपकी जनरेटिव सेल, वेजिटेटिव न्यूक्लियस को हम ट्यूब न्यूक्लियस भी कहते हैं। और फिर जब pollen grain plus tube, pollen tube, ये पोलन ग्रेन में तीन न्यूक्लियस हैं, दो तो स्पर्म न्यूक्लियाई हैं जैसे मेल गैमेट कहते हैं, और एक होता है tube nucleus which is the vegetative cell का न्यूक्लियस, ठीक है। क्लियर हो गया कैसा होता है कहानी। आगे बढ़ते हैं, चलो देखो, entry of pollen tube into the ovule takes place through, क्या कहाँ से होगी आपको पता, माइक्रोपाइलर एंड से होती है, ठीक है। Micropylar end, progamy, this is the most common condition, takes place in most of the flowering plant. ऐसा हर प्लांट में मैक्सिमम एंजियोस्पर्म्स में माइक्रोपाइलर एंड से ही पोलन ट्यूब की एंट्री होती है, ठीक है। चलाजल, चलाजोगैमी एग्जाम्पल कैस्यूरिना, कैस्यूरिना का देखो इसमें पोलन ट्यूब चलाजल एंड से एंटर लेती है, ठीक है। इंटेग्यूमेंट, इंटेग्यूमेंट से भी हम एंट्री ले सकते हैं। Mesogamy example is Cucurbita. So maximum angiosperms में पोलन ट्यूब कहाँ से एंट्री लेती है मेरे बच्चों, ये लेती है माइक्रोपाइलर एंड से। पर कुछ जैसे कि आपकी कैज्यूराइना और वो कहाँ से, वहाँ उनके में कहाँ से एंट्री होती है, चलाजल एंड से, और इंटेग्यूमेंट से भी एंट्री हो सकती है, जो कवर है ओव्यूल का वहाँ से भी हो सकती है कुकुरबिटा में। खैर ये आता नहीं है पर आपको बता दिया मैंने। Now listen to me very carefully. अगर आप देखो, देखो ये एक ओव्यूल का डायग्राम है, ऐसा ही ओव्यूल का डायग्राम आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। हम लोगों ने ओव्यूल का डायग्राम कैसा बनाया है, हमने ओव्यूल का डायग्राम मैम सीधा बनाया है, ठीक है। हमने ओव्यूल का डायग्राम ऐसा बनाया है, पर ये जरूरी नहीं है बच्चों, आपका एनसीईआरटी में उल्टा है ना, ट्रोपस वाला दिया हुआ है, ठीक है। बहुत सारे टाइप के होते हैं, एम्फीट्रोपस, हेमीट्रोपस, एनाट्रोपस, ठीक है। ये होता है चलाजल पोल, एम्ब्रियो सैक आपको याद है कितने सेल स्ट्रक्चर होता है, याद है कि नहीं है? चलो गिन लो यार, तुम लोगों को ये भी गिनवाना पड़ेगा क्या। गिनो एम्ब्रियो सैक में कितने सेल्स हैं, 1 2 3, 3 सेल, 4 5 6, 6 सेल और एक 7 सेल। 7 सेल होता है एम्ब्रियो सैक। कितना होता है रे एम्ब्रियो सैक में कितने सेल होते हैं, ध्यान से देखो, एम्ब्रियो सैक में कितने सेल होते हैं, एम्ब्रियो सैक में 7 सेल होते हैं। न्यूक्लियस गिनो कितना होता है, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 न्यूक्लियस, ठीक है। ये स्ट्रक्चर है, यही स्ट्रक्चर है ना एम्ब्रियो सैक का, ये हम लोगों ने पढ़ भी लिया। I hope कि इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, सेंटर वाली सेल डिवाइड नहीं होती है, ठीक है। सो गिन लो ये, ये पूरी कहानी ये हमको क्लियर है। एग अपैरेटस की सिनर्जिड और आपका, अ, पोलर न्यूक्लियाई और सिनर्जिड जिसमें एक्सेल होते हैं, ये एग अपैरेटस बनाते हैं, ठीक है। Now listen to me very carefully. ये देखो पोलन ट्यूब आ रही है और माइक्रोपाइलर एंड से एंट्री ले रही है, ये यहाँ से आ रही है, ऐसे एंट्री ले रही है, ठीक है। आगे बढ़े, चलो। Now entry of pollen tube into the embryo sac, irrespective of the place of entry of pollen tube into the ovule, the tube irva-, irvariably enter the embryo sac at the micropylar end, degenerated the synergid cell. ठीक है, देखो यहाँ पर ऐसा होता है कि सिनर्जिड्स के पास होते, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूँ मैं, इधर आओ। सिनर्जिड्स के पास कहाँ है सिनर्जिड, ठीक है, सिनर्जिड के पास ऐसे ऐसे होते हैं फिलीफॉर्म अपैरेटस, ध्यान से सुनो, सिनर्जिड के पास ऐसे होते हैं फिलीफॉर्म अपैरेटस, वो ऐसे बोलते हैं तू आ जा, तू आ जा, मेरे पास आ जा, तू मेरे पास आ जा। और जैसे ही सिनर्जिड उसको बुलाती है, ये पोलन ट्यूब सिनर्जिड के अंदर से घुसती है, ठीक है, सिनर्जिड के अंदर से ऐसे घुसती है और उसको नष्ट करती हुई अंदर की ओर चली जाती है, ठीक है। Many recent study have shown that the filiform apparatus present on the micropylar part of the synergid guides the entry of pollen tube. यही बोला था मैंने, ठीक है। आगे बढ़े, ऑल these events, ये हो गया पोलन पिस्टल इंटरेक्शन होता है। Pollen pistil interaction is totally chemotrophic, the chemicals release by the pollen, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पोलन के थ्रू कुछ केमिकल रिलीज नहीं किया जाता है, पोलन के थ्रू भी केमिकल रिलीज किए जाते हैं जो उसे डायरेक्ट करते हैं कि तू तेरे को उधर ही जाना है, इधर उधर नहीं जाना। साथ में फिलीफॉर्म अपैरेटस, साथ में केमिकल्स निकाले जाते हैं जो आपके एम्ब्रियो सैक के द्वारा, वो भी डायरेक्ट करते हैं कि तुझे इधर ही आना और कहीं नहीं जाना है। All these events from the pollen deposition on the stigma until the pollen tube enter the ovule are together referred as pollen pistil interaction. जब तक कि पोलन ट्यूब एम्ब्रियो सैक के अंदर नहीं पहुंच जाती उसके पहले के और पॉलिनेशन के बाद के, ठीक है। देखो पोलन पिस्टल इंटरेक्शन में कौन-कौन से इवेंट आते हैं, आ, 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 हेडिंग डली हुई है, इवेंट्स देख लेते हैं कौन-कौन से इवेंट्स आएंगे पोलन पिस्टल इंटरेक्शन के इंटरेक्शन में। जितने भी इवेंट्स, ध्यान से सुनो, जितने भी इवेंट्स हैं अपने, events, events after pollination, after pollination, done, events after pollination ये वाले, ठीक है, और events, events before the fertilization, fertilization के पहले और पॉलिनेशन के बाद, ये जितने इवेंट हैं ये सारे पोलन पिस्टल इंटरेक्शन में होते हैं। पोलन ग्रेन की डिलीवरी से, पोलन ट्यूब का डेवलपमेंट से, पोलन ट्यूब की एंट्री से लेकर गैमेट छोड़ने तक की कहानी पोलन पिस्टल इंटरेक्शन में जानी जाती है और ये एक बहुत ही ज़्यादा डायनामिक प्रोसेस है, ठीक है। अब सुनो, ये जो कहानी अभी हम लोगों ने पढ़ी, ठीक है, ये जो कहानी हमने अभी पढ़ी ये पूरी नेचुरल है, ये पूरी नेचुरल है बच्चों, इसमें कोई भी मिलावट नहीं है, ये बिल्कुल नेचुरल है। अब बेटा आपको अगर मैंने ये कहानी पढ़ाई तो इसके ऊपर जो पोलन ग्रेन गिरे हुए हैं, ध्यान सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ मैं, इसके ऊपर जो पोलन ग्रेन गिरे हुए हैं मेरे लल्ला, ये कैसे हो सकते हैं? ये तो मिक्स्ड हो सकते हैं, कोई टेंशन नहीं, हर प्लांट के हो सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि जो पोलन ग्रेन आ रहे हैं वो स्वस्थ है, कई बार आपने देखा होगा कि प्लांट में बहुत सारे फ्लावर लगे रहते हैं पर सड़े मड़े उगते हैं, सही तरीके से नहीं उगते, उनके सीड सड़े हुए रहते हैं, उनका फ्रूट खराब रहता है। तो कभी आपने सोचा कि ऐसा क्यों होता है? नेचुरली, ध्यान से सुनो क्या बोल रही हूँ मैं, नेचुरली जो प्लांट्स उगते हैं या जो फर्टाइ-, फर्टिलाइजेशन नेचुरली करते हैं, एनवायरनमेंट में करते हैं, ज़रूरी नहीं कि 100% टाइम वो श्योर शॉट अच्छा और स्वस्थ ही हो। समझ रहे हो मेरी बात? ज़रूरी नहीं कि वो फर्टिलाइजेशन 100% स्वस्थ या श्योर शॉट ही हो। हो सकता है कि आज हम लोगों ने 50 लाख रुपए सेब की खेती में इन्वेस्ट कर दिया, पता चला कि जो पॉलिनेशन है वो ढंग से नहीं हुआ, पता चला उस खेत के सेब जिसमें हमने जो बीज बीज लगाए थे, पेड़ लगाए थे, उसके उसका मेल से मेल वाले पोलन ग्रेन आए नहीं, पता चला दूसरे खेत के आ गए। दूसरे खेत में जो सेब के प्ला-, प्लांट लगे थे वो तो सब सड़ल्ले थे, अब आपके जो सेब होंगे वो एकदम घटिया क्वालिटी के होंगे। तो अब ऐसा तो नहीं होना चाहिए, हम इस नेचुरल प्रोसेस का वेट तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक बार अगर फ्रूट बन गया तो हम फिर अगले साल ही वो बनेंगे भाई, नेक्स्ट ईयर ही बनेंगे, 2 साल बाद ही बनेंगे। अब ऐसी कंडीशन में हम क्या करें, क्योंकि हमने इतना पैसा इन्वेस्ट कर दिया है और हम चाहते हैं कि हमारा जो क्रॉप है वो अच्छा स्वस्थ हेल्थी हो और उसमें अच्छा फ्रूट बने ताकि अच्छा हमको रीसेल प्राइस मिल सके। तो आप लोगों को याद होगा कि जिन लोगों के, अगर हम लोगों की बात करें मनुष्यों की, मनुष्यों की मतलब इंसानों की, ह्यूमन बींग्स की, तो ह्यूमन बीइंग में जो फर्टिलाइजेशन होता है, ध्यान से सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ मैं, ह्यूमन बीइंग में जो फर्टिलाइजेशन होता है उसमें अगर किसी को बच्चा नहीं हो रहा है तो हम उसमें आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करते हैं। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में मेरे बच्चों हम क्या करते हैं, हम जो स्पर्म्स होते हैं वो उसको आर्टिफिशियली इंजेक्ट करा देते हैं फीमेल बॉडी में। अब हम, अब ऐसे गाय भैंसों में होता है, अगर कोई गाय ज़्यादा दूध नहीं दे रही है और उसका जो मेल पार्टनर है उसी ब्रीड का वो ज़्यादा दूध नेचुरली नहीं देता है, तो हम किसी ऐसे गाय का स्पर्म उसके अंदर एंट्री करवा सकते हैं, ऐसे बैल का जो कि अच्छा दूध देने वाली ब्रीड थी। ऐसी कंडीशन में जब जो गाय के बच्चे होंगे और जब वो बड़े होंगे तो वो ज़्यादा दूध देने वाले होंगे। तो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में हमने ये सीखा कि we can choose the desired quality of sperm and then inject the guy or the bhais so that they can produce more milk, which is beneficial for the farmer or anybody who can, uh, doing their business, ठीक है, for the better money, ठीक है, better income. यहाँ पर भी ऐसा ही होता है कि हमारी क्रॉप में अगर हमने बहुत पैसा इन्वेस्ट कर दिया है और अगर हम उसको नेचुरली पॉलिनेट होने के लिए छोड़ देते हैं तो पॉलिनेशन हर बार सक्सेसफुल हो, अच्छा हो, ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि स्टिग्मा के ऊपर बैठने वाले पोलन ग्रेन पर फ्लावर का कोई कंट्रोल नहीं है। हो सकता है कि वो उन्हीं पोलन ग्रेन को इंटरैक्ट कर ले या अट्रैक्ट कर ले कीमोट्रॉफिक मैकेनिज्म से, अ, फिलीफॉर्म अपैरेटस के द्वारा, जो उसके लिए सही ना हो। हो सकता है खराब हो पोलन ग्रेन, खराब फ्रूट बनेगा। ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, हम करते हैं in vitro pollen germination, man made germination. समझ में आ गई बात, इसमें कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं ना। इसमें तीन दो प्रोसेस होते हैं, मतलब हमको क्या करना है, इन विट्रो हाइब्रिडाइजेशन। ध्यान से सुनो, ये क्या हो जाता है यार बार बार इसमें, ध्यान से देखो क्या करना है इसमें, हम लोग कौन सा प्रोसेस पढ़ रहे हैं, ओहो, ओहो, something is wrong with this. ये देखो ब्लैक आ जाता है बार बार। रुको, लेट मी चुनो स्लाइड्स। हाँ अब आएगी। चलो अब ध्यान से देखो मेरी बात क्या बोल रही हूँ मैं, ध्यान से देखना है। इन विट्रो हाइब्रिडाइजेशन अगर हमें करना है, ये बहुत मोटा हो गया, अगर हमें इन विट्रो हाइब्रिडाइजेशन करना है मेरे बच्चों, ये देखो ये भी पगलाने लगा, मैं जिस बोर्ड में जाती हूँ वही पगलाता है। इन विट इंट्रो लिख दिया, देखो सही लिखा है मैम, इसीलिए मैं चल नहीं रहा था। इन विट्रो हाइब्रिडाइजेशन, ध्यान से देखना, इन विट्रो हाइब्रिडाइजेशन है ना। इन विट्रो हाइब्रिडाइजेशन की बात कर रहे हैं हम लोग, कैसे होता है वो देखो। इन विट्रो हाइब्रिडाइजेशन का मतलब होता है कि आप ऐसे पोलन ट्यूब का जर्मिनेशन ना टेस्ट ट्यूब या स्लाइड्स के अंदर भी देख सकते हो, पर इस प्रोसेस के अंदर आपको दो मेन स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। One is the emasculation, one is the emasculation and second is bagging. ये क्या हो गया मैम, ये क्या पढ़ा रही हो, अभी आपको समझ में आएगा। देखो कायदे से तो मुझे पोलन पिस्टल इंटरैक्शन के बाद सीधे सीधे फर्टिलाइजेशन पढ़ाना था, पर क्योंकि आपके एनसीईआरटी में घुसा दिया गया है टॉपिक तो आपको पढ़ना पड़ेगा, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। और क्वेश्चन भी आ सकता है, अगर एनसीईआरटी में दिया हुआ है तो क्वेश्चन आने के चांसेस हैं बेटा, ठीक है। सो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के अंदर हमें बेसिकली दो स्टेप्स को फॉलो करना है मेरे लल्ला। One is the emasculation and second is bagging. E madam बोल का रही हो, हमको तो यही नहीं समझ में आ रहा है अंग्रेजी में। आओ बेटा समझते हैं, टेंशन नहीं लेना चाहिए जीवन में, टेंशन देना चाहिए, मेरे जैसे बनो, टेंशन देती हूँ मैं सबको। सो पोलन जर्मिनेशन हम लोगों ने देखा कि पोलन जर्मिनेशन नेचुरली देखा कि पोलन ग्रेन गिरा, जर्मिनेट हुआ, पर हम आर्टिफिशियली भी ये कर सकते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि अगर हमने खेती में पचास लाख रुपया खर्चा किया है तो हमारे फ्रूट ऐसे बने जो सड़ल्ले मड़ल्ले हो, बाजार में जाएं और बिके भी नहीं, ठीक है। तो हम क्या करें, Pollen germination can be studied by the dusting pollen grain, pea, chickpea, uh, Crotalaria, balsam, vinca on a glass slide containing a drop of 10% sugar solution with the boric acid, calcium, magnesium and K plus salt. ठीक है, देखो <clears throat> पोलन ट्यूब, अगर तुमको ये लगता है कि पोलन ट्यूब सिर्फ और सिर्फ नेचुरली जर्मिनेट हो सकती, तो बेटा ऐसा नहीं है, ठीक है। आप अगर किसी ग्लास स्लाइड में क्या करें, टेन परसेंट शुगर सोल्यूशन लें और उसके बाद उस पर ये कोई भी पोलन ग्रेन जो उसमें लिखे हैं, पी हो गया, बाल्सम हो गया, इनके पोलन ग्रेन छिड़के और उसके बाद फिर उसको माइक्रोस्कोप के नीचे देखें तो आपको उसमें पोलन ग्रेन जर्मी, पोलन ट्यूब जर्मिनेट होती हुई दिखाई देगी, जो ये सिद्ध करती है कि ये ज़रूरी नहीं है कि हमेशा pollen grain naturally, pollen grain naturally ही पोलन ट्यूब डेवलप करे मेरे बच्चों, हो सकता है कि आर्टिफिशियली भी डेवलप कर सकते हैं, क्या टेंशन है, ठीक है। तो ये हमको ये बताता है कि अगर हम किसी शुगर सोल्यूशन में कैल्शियम, बोरिक एसिड, मैग्नीशियम और पोटेशियम सॉल्ट को लें with the ten percent sugar solution, तो ये जो पोलन ग्रेन है ये अपने पोलन ट्यूब को जर्मिनेट कर सकते हैं। समझ में आई बात? After 15 13 30 minutes pollen tube will be observe to came out from the pollen grains. इतनी बात आपको क्लियर हुई कि नहीं हुई? चलो इसका इमेज देखते हैं पहले। तो अब हम लोग ये समझ गए, मतलब कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ इंसानों में ही हम आर्टिफिशियली कुछ कर सकें, आपके फ्लावर्स में भी हम आर्टिफिशियली पोलन ट्यूब को जर्मिनेट कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो, so this germination of pollen grains in laboratory is called as hanging drop method. आपको पता है हैंगिंग ड्रॉप मेथड का मतलब क्या होता है? एक लेबोरेटरी में ना एक प्रोसेस होता है, ध्यान सुनना मेरी बात, हैंगिंग ड्रॉप प्रोसेस कैसे होता है? हम लोग क्या करते हैं, जैसे ये मैं अपने भी लैब में करती हूँ, मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस बताती हूँ कैसे होता है हैंगिंग ड्रॉप मेथड। ये देखो ऐसा होता है, क्या होता है, एक कोई हम लोग लिक्विड लेते हैं जिसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट होते हैं, उस लिक्विड में हम बैक्टीरिया को डाल देते हैं। उसके बाद मैं बता रही हूँ ये हैंगिंग ड्रॉप मेथड कैसे होता है और प्लांट्स में ये कैसे करते हैं वो भी बताऊंगी। उसके बाद उस पूरे बैक्टीरिया को उस लिक्विड में डाल देते हैं, उसके बाद उसे इंक्यूबेटर में रख देते हैं, 2-3 घंटे तक रखे, रहने देते हैं। न्यूट्रिशन को ले लेके बैक्टीरिया जो है वो डिवाइड होना शुरू कर देता है। डन हो गई इतनी बात। जैसे ही बैक्टीरिया डिवाइड होगा, ध्यान सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ, बैक्टीरिया डिवाइड हुआ, नंबर ऑफ बैक्टीरिया उस मीडियम में बहुत ज्यादा बढ़ गए, बढ़ गए कि नहीं बढ़ गए? अब क्या करना है तुम देखो। अब उसके बाद हमें करना है एक ड्रॉप लेनी है, ध्यान सुनना, एक ड्रॉप लेनी है, ठीक है। उस ड्रॉप को हमें कहाँ रख देना है, आपको वैसलीन लगाना है एक ग्लास स्लाइड के ऊपर, उसके बाद उस ड्रॉप को उसके ऊपर रख देना है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद कुछ नहीं करना है, ड्रॉप को के ऊपर कवर स्लिप लगा देना है, माइक्रोस्कोप की आती है, और उसके बाद फिर इसे माइक्रोस्कोप के नीचे उल्टा लटका के देखना है कि क्या एक्टिविटी हो रही है। It is a hanging drop method. हालांकि अभी इसको आपको इतनी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, पर जब भी हमको पोलन ट्यूब का जर्मिनेशन देखना है तो यही हैंगिंग ड्रॉप मेथड का इस्तेमाल हम करते हैं। Let us try to know how the pollination can be altered to obtain the superior varieties. अब हमको ये जानना है कि किस तरीके से हम लोग, अ, बेहतरीन टाइप की, अ, वैरायटीज़ को अचीव कर सकते हैं by doing the artificial hybridization. आइए देखते हैं, ठीक है। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन में मैंने आपको दो मेथड बताए, ठीक है। जैसे मान लो सपोज that यहाँ पे एक प्लांट बना देती हूँ मैं, सपोज that ये मेरे पास एक प्लांट है, ठीक है, ये एक प्लांट बना हुआ है मेरे पास। इस ये प्लांट जो है बहुत बेहतरीन वाला सीड देता है, पर जैसे ही बारिश आती है ये क्या होता है, डैमेज हो जाता है, गिर जाता है, ठीक है। ये जो प्लांट है ये बहुत बेहतरीन क्वालिटी का, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी के क्या देता है बच्चों, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी के, अ, सीड्स वगैरह देता है, पर जैसे ही इसमें क्या आती है बच्चों, जैसे ही इसमें आती है बारिश वैसे ही ये प्लांट गिर जाता है। तो अब देखो क्या होता है, ये एक फ्लावर भी लगा दिया इसमें। वैसे ही यहाँ पर एक दूसरा प्लांट है, ठीक है, ये एक दूसरा प्लांट है, ध्यान समझना, ये एक दूसरा प्लांट है। ये प्लांट जो है बेहतरीन क्वालिटी का सीड नहीं देता, पर इसमें रेजिस्टेंट वैरायटी जो है, मतलब रेजिस्टेंस इसका बहुत अच्छा है। समझ में आई बात? इसका रेजिस्टेंस जो है मेरे बच्चों, ये पेटल्स भी बना ही देती हूँ, ठीक है, इनका इसका जो रेजिस्टेंस है वो बहुत बेहतरीन है। डन हो गई इतनी बात। ये फ्लावर जो बहुत गंदा बना, बट let it be, अभी आपको इससे लेने देना नहीं है, ठीक है।
अब हम चाहते हैं, ध्यान सुनना, अब हम ये चाहते हैं कि ये प्लांट ए है और ये प्लांट बी है, डन है। अब हम ये चाहते हैं, ये क्या है, इसकी, इसके ये वाले प्लांट के क्या है बच्चों मेरे, इस प्लांट के बेटर सीड्स हैं, ठीक है, इसके क्या है, बेटर सीड है, और इस प्लांट का क्या है, बेटर रेजिस्टेंस है। समझो बात को, इस प्लांट का क्या है मेरे बच्चों, बेटर रेजिस्टेंस है। समझ में आई बात? तो एक का बेटर रेजिस्टेंस है और एक के बेटर सीड है, डन हो गई इतनी बात, better seed and better resistance. अब हम चाहते हैं कि हमें उस प्लांट में सीड तो मिले ही, पर इसकी क्वालिटी आ जाए, मतलब रेजिस्टेंस आ जाए, ठीक है। तो क्या करें हम लोग, बोलो बोलो बोलो, क्या करें? अब हमको करना ये पड़ेगा कि इसके जो पोलन ग्रेन्स हैं, ठीक है, इसके जो पोलन ग्रेन्स, देखो इसके पास तो नेचर था ही बेटर सीड प्रोड्यूस करने का, इसके ओवरी के पास वो जीन्स थे, कोई टेंशन परेशानी नहीं, पर हमको बेटर रेजिस्टेंस वाला चाहिए। ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना पड़ेगा वो देखो। सबसे पहले you have to cut the stamen, ठीक है, you have to cut the stamen. बच्चों ध्यान से देखो, हमको ये स्टेमन को कट करना पड़ेगा, ये स्टेमन को हटाओ, हमको ये स्टेमन को कट करना पड़ेगा। This process is called as emasculation. समझ में आई बात? क्या करते हैं, सबसे पहला मेथड, सबसे पहला हमें क्या करना है बच्चों, हमें करना है ईमैस्कुलेशन। यहीं पे लिख दूं मैं, number one we have to do what, हमें सबसे पहले करना है ईमैस्कुलेशन। डन, ईमैस्कुलेशन करना है। क्या होता है emasculation? Emasculation is just the removal of removal of removal of stamen. समझ में आई बात? ईमैस्कुलेशन क्या होता है मेरे बच्चों? Removal of stamen is known as emasculation. क्यों? क्योंकि हमें क्या करना है वो ध्यान से सुनो। हम चाहते हैं, हमको, हम चाहते हैं कि यहाँ पर सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं हो, ठीक है। हम क्या चाहते हैं कि हम ये चाहते हैं कि इस प्लांट में इसी के स्टेमन से सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं हो, हम चाहते हैं कि इसके स्टेमन से सेल्फ फर्टिलाइजेशन हो, या हम चाहते हैं कि इसका भी नहीं हो, कोई और पोलन ग्रेन हो उससे फर्टिलाइजेशन हो। तो सबसे पहले you have to remove this stamen मेरे बच्चों, आपको ये स्टेमन रिमूव करना पड़ेगा। आई बात समझ में? आपको ये स्टेमन रिमूव करना पड़ेगा ताकि सेल्फ फर्टिलाइजेशन रुके और फर्टिलाइजेशन में किसी भी प्रकार का इंटरफेरेंस ना हो। तो ईमैस्कुलेशन पहला प्रोसेस करते हैं हम। दूसरे में क्या करेंगे, इसके ऊपर यहां से पोलन ग्रेन लाओ, ठीक है, आपको खुद लाना पड़ेगा, और इसके ऊपर पोलन ग्रेन का छिड़काव कर दो। डन हो गई। उसके बाद पोलन ग्रेन का क्या कर दो, छिड़काव कर दो, और इसके बाद बच्चों इसे एक पॉलीथिन से पैक कर दो। समझ में आई बात? इसे एक पॉलीथिन से पैक कर दो, और इस प्रोसेस को हम कहते हैं बैगिंग, ठीक है। इस प्रोसेस को मेरे लल्ला हम क्या कहते हैं, बैगिंग, ठीक है, बैगिंग कर दो आप इसकी। समझ में आ गई बात? क्या किया हम लोगों ने? सबसे पहले हम चाहते हैं कि हम जो पोलन ग्रेन छिड़क रहे हैं प्लांट के ऊपर, हम नहीं चाहते कि इसी प्लांट का पोलन ग्रेन इससे फ्यूज करे, क्योंकि अगर ये ऐसा होता है तो उसकी रजिस्टिविटी खत्म हो जाती है। यहाँ पर क्या है, इस वाले प्लांट के साथ ये है कि इसके पास बहुत अच्छा रेजिस्टेंस है, तो हम ये चाहते हैं कि बेटर सीड तो उसके पास ये जीन्स तो हैं कि वो बेटर सीड प्रोड्यूस कर सकता है ये वाला प्लांट, पर अगर उसके पास ऐसे पोलन ग्रेन आ जाएं जिससे वो बेटर रेजिस्टेंस प्रोड्यूस कर सकता है, तो क्यों ना वो वाला पोलन ग्रेन दिया जाए मेरे बच्चों। तो हम क्या करते हैं कि इसके ऊपर पोलन ग्रेन का छिड़काव कर देते हैं और उसके बाद बैग रख देते हैं, ठीक है, बैग से ढक देते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा बैग में गैप रहेगा ताकि हवा ज-, थोड़ी बहुत इंसेक्ट जो है ना जा पाए। और अगर मैडम फिर इससे नीचे से पोलन ग्रेन जा सकता है, बेटा ऊपर से पोलन ग्रेन छिड़कोगे तो ज्यादा आसानी है ना फर्टिलाइजेशन में, नीचे कौन, नीचे से कौन पोलन ग्रेन घुसेगा यार, समझे मेरी बात को क्या बोल रही हूँ मैं। आपको क्या करना है, हमेशा पोलन ग्रेन ऊपर से आता है, नीचे से ऐसे, ऐसे, पहले पोलन ग्रेन ऐसे नीचे से थोड़ी घुसता है यार, समझ रहे हो बात को, नीचे से पोलन ग्रेन नहीं घुसेगा, पोलन ग्रेन हमेशा ऊपर से आता है, समझ में आई बात। इसलिए हम बैगिंग कर देते हैं ताकि कोई दूसरा पोलन ग्रेन इंटरफेयर ना करे और फर्टिलाइजेशन के बाद हमें डिजायर प्लांट मिल जाए। तो दो process, the emasculation and the bagging. Bagging में you have to cover when you छिड़को the pollen grain, after the छिड़को the pollen grain you have to cover the that, uh, part of the flower so that we can prevent the, we can prevent the fertilization. हमें मतलब डिजायर फर्टिलाइजेशन जो हम चाहते हैं वही हो, बाकी किसी और से फर्टिलाइजेशन ना हो मेरे मुन्ना। बस इतना ही सही प्रोसेस है बच्चों, ठीक है। It is a method of crop improvement in which crosses a male between the different varieties of species and genera in order to combine the desirable character in a single superior varieties. अच्छा, ये एक बार में सक्सेसफुल नहीं होता, ये भी मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये लगता है कि ये बहुत एक बार में सक्सेसफुल हो जाएगा तो ऐसा नहीं होता। दुनिया में एक बार में कौन सी चीज़ें सक्सेसफुल होती हैं यार, तो बार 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 आपको करना पड़ेगा, बार बार फ्लावर उगेंगे और आपको फिर देखना पड़ेगा कि आपकी जो क्वालिटी वो डिजायरेबल है या नहीं। तो क्या क्या किया आपने, सबसे पहले देखो ध्यान से मेरे, क्या किया बच्चों, सबसे पहले आपने एंथर को हटा दिया, डन है। उसके बाद आपने पोलन ग्रेन को ट्रांसफर कर दिया पिस्टल में, ठीक है। उसके बाद आप उसकी बैगिंग कर दो, बस। आगे बात करें, so artificial hybridization involves the following step. क्या क्या होता है, सबसे पहले आप सुटेबल पेरेंट्स ढूंढो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आज हमारा मन है कि हम आर्टिफिशियल जो है हाइब्रिडाइजेशन करेंगे, तो ऐसा नहीं होता है बच्चों। आपको एक सुटेबल पेरेंट ढूंढना पड़ेगा क्योंकि ये एक एक्सपेंसिव प्रोसेस है। आपने देखा होगा इंस्टाग्राम में बड़ा इस समय चलता है कि वो पेड़ से ही सेब को काटते हैं, उसमें बढ़िया रसीला फल निकलता है, पर जब वो सेब को निकालते हैं तो क्या आपने देखा कि सेब उनका एक पैक रहता है उसमें, पैकेट में। पता है क्यों हर सेब एक एक पैकेट में पैक रहता है? ताकि जो पोलन ग्रेन उसके पिस्टल में डाला गया है उसी पोलन ग्रेन से वो फर्टिलाइज करे और वहीं पर फ्रूट सीड सब डेवलप करे, इसलिए, ठीक है।
If the female parent bear bisexual flower in such crossing experiment, important to make sure the desired pollen grain are used for the pollination. अगर bisexual flower है तो आपको पत, आपको पहले क्या करना पड़ेगा, डिजायर पोलन ग्रेन को ढूंढना पड़ेगा और जो उसके पास ऑलरेडी थे उसको काट के हटाना पड़ेगा। सबसे पहले हमको क्या स्टेप करना है, emasculation, removal of anther from female parent और female, removal of anther from the female part, ठीक है, बिफोर द एंथर डायसेंस। ऐसा ना हो तुम तब एंथर काटने का जो पहले ही डायसेंस हो गया तो, तो पहले मैच्योर नहीं होने देना एंथर को, पहले ही काट देना, ठीक है। ये एंथर को आपने काट के अलग कर दिया, डन है। पोलन ट्रांसफर कर दीजिए और बैगिंग कर दीजिए। आगे बढ़े, नेक्स्ट आपने क्या किया, Bagging, covering of emasculated flower with a bag of suitable size generally made up of butter paper to prevent the contaminated contamination of stigma with the unwanted pollen. अच्छा, इसीलिए <laughs> जैसे जब मैं जब मैं छोटी थी और जब मैं इसके बारे में नहीं जानती थी और मैं थर्ड फोर्थ में थी, तो जनरली वो वाले किसान विसान का किसान टीवी आता था दूरदर्शन में, और मैं उसमें देखती थी कि फ्रूट जो है ये सारे पैकेट में क्यों बंद है कि प्लांट में, ये पागल हो गए क्या, इतने पैकेट क्यों बर्बाद करना है। जब मैं बड़ी हुई और मैं class 12th में आई, हालांकि मैं क्लास एट्थ में ही सीख गई थी ये, कि बैगिंग करने से हम कंटामिनेशन से, क्रॉस कंटामिनेशन से बचा सकते हैं। बैगिंग अगर हम कर देंगे तो अनवांटेड पोलन ग्रेन स्टिग्मा में लैंड नहीं होगा, हमें डिजायरेबल फर्टिलाइजेशन मिलेगा, हम जिस पोलन ग्रेन से फर्टिलाइजेशन चाहते हैं उसी से होगा। डन हो गई इतनी बात। बटर पेपर इस्तेमाल करिए, पॉलिथीन भी बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं। Dusting of pollen grains from the anther of the male parent on the stigma of the female parent when the stigma attain the receptivity. अच्छा, ये भी आ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ ऐसे है कि मान लो कि हमने, हम चाहते हैं, बहुत सारे जो आपके बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं, जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा, बहुत सारे बाइसेक्सुअल फ्लावर ऐसे होते हैं जिनमें एंथर और स्टिग्मा दोनों का मैच्योरिटी टाइम सेम रहता है, ठीक है। हम लोगों ने बहुत सारे बाइसेक्सुअल ऐसे फ्लावर, एंजियोस्पर्म्स में ऐसा होता है जो एंथर और स्टिग्मा होते हैं इनका मैच्योरिटी टाइम सेम होता है, ठीक है। अब हुआ क्या कि हमने एंथर को उड़ा दिया, समझो मेरी बात को, एंजियोस्पर्म्स में मैच्योरिटी टाइम हो सकता है एक हो, मेल और फीमेल एक साथ ही डेवलप होते हो, ठीक है। अब हम अगर एंथर मैच्योर हो गया तो वो फटने का चांस है, पोलन ग्रेन वहीं पर रिलीज हो जाएगा, क्या मतलब का तुम्हारा आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन। तो हम क्या करते हैं कि डेवलप होने से पहले इमेच्योर एंथर को ही काट के अलग कर देते हैं। पर मैडम अगर हम इमेच्योर एंथर को काट के अलग कर देंगे तो फिर फीमेल भी तो मैच्योर नहीं हुई अगर एक दोनों दोनों एक साथ डेवलप होने थे तो। तो बेटा कोई टेंशन नहीं है, एंथर जैसे ही काटोगे फीमेल को कवर कर दो, बैगिंग कर दो उसकी, ठीक है, ताकि कभी भी जैसे ही जैसे पिस्टल मैच्योर हुआ ऐसा ना हो कि कोई पोलन ग्रेन आकर जो है हाथ मार गया, ऐसा ना हो, बैगिंग कर दो काटने के बाद। अब अंदर ही अंदर क्या होगा भैया, अंदर ही अंदर पिस्टल मैच्योर होता रहेगा। उसके बाद पिस्टल जैसे मैच्योर हुआ बैग हटाओ, पोलन की डस्टिंग करो, फिर से उसे रीबैग कर दो, ठीक है। तो इससे पोलन ग्रेन कंटामिनेशन भी नहीं होगा और हम लोगों को चल जाएगा बढ़िया हमारी डिजायर क्वालिटी ऑफ क्रॉप मिलेगी, ठीक है। तो रीबैग्ड कर दो जब वो मैच्योर हो, पोलन ग्रेन डस्ट करो जब मैच्योर हुई, उसके बाद रीबैग कर दो, ठीक है। Fruit are allowed, then fruits are allowed to allowed to develop. फिर धीरे धीरे अंदर अंदर उसका सीड बनेगा, सीड से फ्रूट बनेगा। इसलिए मुझे वो पैकेट में अलग अलग फ्रूट लगे रहते हैं। If the female parent produce unisexual flower तो आपको इमेस्कुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है, इमेस्कुलेशन काटने की स्टेमन की जरूरत ही नहीं है। देखो फ्रूट लगे हुए इस तरीके से बैगिंग करते हैं। आगे बढ़े, अब पोलन पिस्टल इंटरेक्शन की मेरे लल्ला हम लोग पढ़ लेते हैं और आपके आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की हम लोग पढ़ लेते हैं। देखो पोलन पिस्टल इंटरेक्शन के जस्ट बाद मुझे डबल फर्टिलाइजेशन पढ़ाना था, पर मैं नहीं पढ़ा सकती थी क्योंकि एनसीईआरटी के बीच में घुस गया है टॉपिक आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन, तो मुझे पढ़ाना पड़ा, ठीक है। I hope you don't mind. चलो पोलन पिस्टल इंटरेक्शन देखते हैं। Pollination does not guarantee the transfer of right type of pollen grain, ठीक है। पॉलिनेशन गारंटी नहीं है कि राइट टाइप का पोलन जो फ्लावर है उसी का पोलन ग्रेन हो, ठीक है। Compatible pollen grain of same species as the stigma जरूरी थोड़ी है। Often the pollen of the wrong type either from uh, other species or from the same plant, so, same species. हो सकता है कि पोलन ग्रेन का हेल्थ अच्छा ना हो, पोलन ग्रेन का साइज अच्छा ना हो, पोलन ग्रेन की क्वालिटी अच्छी नहीं हो, उसी प्लांट के उसी फ्लावर से दूसरे फ्लावर में चली गई हो, दूसरे से दूसरे फ्लावर में चली गई हो, तो भी गड़बड़ पोलन ग्रेन है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, सेल्फ इनकम्पैटिबल। हमारा ही पोलन ग्रेन हम ही को अच्छा नहीं लगता है क्योंकि वो जिस फ्लावर से आ रहा है हमारे प्लांट में लगा था, तो दूसरे फ्लावर से आ रहा है, वो अच्छी नहीं थी उसकी quality. Also land on the stigma, ये भी गड़बड़ वाले भी लैंड हो सकते हैं। The pistil has the ability to recognise the pollen. Pistil मतलब फीमेल पार्ट के पास ये एबिलिटी होती है। ये सिर्फ प्लांट की ही कहानी नहीं रहे, ये ये कहानी जो है ये ह्यूमन बीइंग में भी है। आपको पता होना चाहिए कि Z P three protein which is present on the zona pellucida layer of ova, ये पहचान लेती कि ये मेरा है कि मेरा नहीं है। ये ऐसा तो नहीं घर का भेदी है, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता भैया। जो आपको पता होना चाहिए कि ह्यूमन ओवा भी फीमेल स्पर्म को, ह्यूमन फीमेल ओवा भी मेल स्पर्म्स को पहचान सकता है बच्चों, ठीक है। Okay, whether it is of right type compatible है या रॉन्ग टाइप है, इनकम्पैटिबल है। If it is of right type that the pistil accept the pollen and promotes the post pollination event. अगर उसने, अगर वो उसके टाइप का है तो पोस्ट पॉलिनेशन इवेंट होंगे, ठीक है। Now listen to me very carefully what I am saying. ये देखो, ये पोलन ट्यूब्स है इतनी सारी बच्चों, this is the pollen tube. ये देखो, ये आपके स्टिग्मा में आपके पोलन ट्यूब है, ठीक है। ये स्ट्रक्चर तो मैंने आपको क्लियर कर ही दिया है। आगे बढ़ते हैं। ये वाला स्ट्रक्चर अभी हम लोगों को, ये वाला स्ट्रक्चर अभी हम लोगों को शायद पढ़ना है, चलो देख लेते हैं। पोलन ग्रेन जो है कौन सा पहला है, डी ई, ये होगा, ठीक है। सो ए क्या है, सबसे पहला ए क्या है, पोलन ग्रेन जो ये मैंने आपको बताया ना, पोलन ग्रेन जो ये जर्मिनेट हो रहे हैं स्टिग्मा में, देखो जर्मिनेट हो रहे हैं, रेड रेड दिख रहा है। फिर सेकंड वाला क्या है, बी वाला is the pollen tube growing through the style. ये देखो इतनी सारी पोलन ट्यूब डेवलप हो रही हैं स्टाइल के अंदर, ठीक है। उसके बाद ये वाला स्ट्रक्चर तो क्लियर हो गया, सी वाला। डी वाला देखते हैं क्या है। डी वाला है एग अपैरेटस का इनलार्ज्ड व्यू है डी वाला, और इसमें हमें पोलन ट्यूब की एंट्री दिखाई दे रही है, ठीक है। पोलन ट्यूब, ये देखो पोलन ट्यूब एंट्री ले रहा है, ये वेजिटेटिव न्यूक्लियस है, ये दो मेल गैमीट्स हैं, यहाँ से एंट्री ले रहा है, सिनर्जिड सेल्स को नष्ट करते हुए अंदर जा रहा है, ठीक है। फिलीफॉर्म अपैरेटस दिख रहा है ना, जो आ रहा है बोलता है आ जाओ। उसके बाद ई वाला डायग्राम भी देख लो क्या है। ई वाला डायग्राम जैसे ही पहुंचा उसने देखो सिनर्जिड सेल को नष्ट किया और अपने मेल गैमीट को यहाँ पर दो मेल गैमीट्स को यहाँ छोड़ दिया। बाद में क्या होगा इसके बारे में हम पढ़ेंगे। चलिए क्या था इसके बाद एनसीईआरटी क्या बोल रही थी यार, हाँ हाँ, तो pistil accept the pollen and promote the post pollination event that leads to the fertilization, जिससे क्या होगा फर्टिलाइजेशन, जो कि इस क्लास में हम डिटेल में नहीं बात कर रहे हैं, ठीक है। If the pollen is one of the wrong type, ठीक है, हो सकता है कि पोलन रॉन्ग टाइप का हो तो पिस्टल उसे रिजेक्ट कर देगा और या उसे जर्मिनेट ही नहीं होने देगा स्टिग्मा के ऊपर, ठीक है। The ability of the pistil to recognize the pollen, pollen followed by its acceptance or rejection is the result of continuous dialogue, dialogue between the pollen grain and the pistil. ऐसा नहीं होता, देखो ये दोनों ना ऐसे इंटरेक्ट करते हैं, अच्छा तू मेरा है, हाँ तो ठीक है तू आ जा। पोलन ग्रेन बोलता है मैं आ गया हूँ, आऊँ कि नहीं आऊँ, तो वो बोलती है हाँ ठीक है ठीक है आजा आजा आजा। तो ये कंटिन्यूस इंटरेक्शन होता है, ठीक है। This dialogue is mediated by the chemical component of the pollen interacting with the those of the pistil. ये केमिकल इंटरेक्शन होता है, वो केमिकल रिलीज करेगा, मैं आ गया हूँ आ जाऊँ क्या, केमिकल रिलीज कर, वो तो बोलेगी अच्छा अच्छा आ गया तू आ जा, मेरा ही है, आ जा आजा, ठीक है। केमिकल्स के थ्रू बातें होती हैं यहाँ पे। It It is only in recent year that the botanists have been able to identify some of the pollen and pistil component and the interaction leading to the recognition followed by the acceptance or rejection. ठीक है, बहुत सारे लोगों ने इसको वो भी कर लिया है। As mentioned earlier, following compatible pollination, the pollen grain germinate on the stigma to produce a pollen tube through one of the germ pores. Germ pore से pollen tube बाहर निकलती है, ठीक है। आपको बताया था क्योंकि एक्साइन जो बड़ा हार्ड होता है उसमें थोड़ी छोटी जगह होती है जिसे हम जर्म पोर कहते हैं। The contents of pollen grain, grains move into the move into the pollen tube. Pollen tube में क्या क्या होगा बोलो, एक होगा वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस, दो होंगे male gamete. Pollen tube grows through the tissues of the stigma में ग्रो होता है एंड स्टाइल से रीच करता है और ओवरी के अंदर जाता है। You would recall that in some plant pollen grain are shed in two cell condition. Two cell condition मतलब एक जनरेटिव सेल एक वेजिटेटिव सेल। अगर दो सेल कंडीशन में है ऐसे सेल में फिर जनरेटिव सेल डिवाइड होती है पोलन ट्यूब बनने के बाद और दो मेल गैमीट बनाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पर कुछ प्लांट्स में जो पोलन ग्रेन होता है वो दो ही सेल में शेड होता है, तीन सेल में शेड होता है, दो मेल गैमीट उसमें पहले से बनते हैं। ऐसी कंडीशन में उनकी पोलन ट्यूब में दो मेल गैमीट और एक वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस होगा, ठीक है। Pollen tube after reaching the ovary enters the ovule through the micropyle end से, याद रखिएगा, एंटर करते हैं और हमेशा एक सिनर्जिड को नष्ट करते हैं क्योंकि सिनर्जिड पे होता है फिलीफॉर्म अपैरेटस जो उन्हें बुलाता है तू आजा मेरे पास, मिलता ना मौका रोज, ठीक है, ओके।
ठीक है, तो सिनर्जिड जो है वो पोलन ट्यूब के एंट्री को गाइड करता है। All these events from pollen deposition on the stigma until the pollen tube enter to the ovule are together referred as pollen pistil interaction. जब तक कि पोलन ट्यूब एंटर होकर वहां छोड़ नहीं देते, इसके पहले की सारी कहानी पॉलिनेशन के बाद की और इसके पहले की सारी कहानी पोलन पिस्टल इंटरेक्शन कहलाती है। Pollen pistil interaction is a dynamic process जिसमें पोलन ग्रेन को रिकॉग्नाइज किया जाता है, ठीक है, उसमें उसको बताया जाता है कि तुझे आना है या नहीं आना है, तुझे इनिबिशन होना है या तेरा प्रमोशन होना है। The knowledge gained in this area would help the plant breeder manipulating the pollen pistil interaction, even the incompatible pollination get desired hybrids, ठीक है। इससे अगर हम पोलन पिस्टल इंटरेक्शन को ढंग से स्टडी कर लें, ठीक है, हम लोग अगर किसी पोलन पिस्टल इंटरेक्शन को अच्छे से स्टडी कर लें, हाँ तो यार, हाँ, अगर हम किसी पोलन पिस्टल इंटरेक्शन को अच्छे से स्टडी कर लें बच्चों, तो भले ही पोलन ग्रेन उसमें ढंग का नहीं गिरा हो, पर फिर भी हम डिजायर हाइब्रिडाइजेशन कर सकते हैं। You can easily study the pollen germination by dusting some of the pollen such as pea, chickpea, crotalaria, balsam, vinca on the glass side containing drop of sugar solution about 10%. After about 15 to 30 minutes, observe the slide under the low power lens of the microscope. You would likely to see the pollen tube coming out from the pollen grain. पढ़ा दिया मैंने आपको कि पोलन ट्यूब ऐसा नहीं है कि पोलन ट्यूब हमेशा डेवलप होती है नेचुरली, पोलन ट्यूब आर्टिफिशियली भी डेवलप हो सकती है, ठीक है। पोलन ट्यूब डेवलप करने के लिए हम लोगों को एक ग्लास स्लाइड में शुगर सोल्यूशन लेना है, उसमें magnesium, calcium, potassium, boric acid डालकर देखना है। पच्चीस, पंद्रह से तीस मिनट के बाद उसमें पोलन ट्यूब हमें जर्मिनेट होती हुई दिखाई देगी, ठीक है। इसका मतलब ये कि पोलन ट्यूब आर्टिफिशियली भी जर्मिनेट हो सकती है। As you shall learn this chapter on the plant breeding, chapter 9 में हमें पढ़ना है, a breeder can interested on the crossing different species of in genera to combine desirable character to produce the commercially superior variety called as artificial hybridization. Artificial hybridization का एक पूरा आपको पढ़ना भी है, ठीक है, ठीक है। In such crossing experiment it is important to make sure that only desired pollen grain are used for the pollination. ऐसा नहीं होगा कि आप कुछ भी उठा के डाल दो, आपको पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा कि आपको कौन से पोलन ग्रेन से फ्यूज कराना है पिस्टल को, ठीक है। उसके बाद हमें कंटामिनेशन से उसे प्रोटेक्ट कराना है, इसलिए हम उसमें पहले इमैस्कुलेशन और बैगिंग टेक्निक्स फॉलो करते हैं। इमैस्कुलेशन में आप क्या करते हो, देखो, in female parent bear bisexual flower, ठीक है, अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर है और हम नहीं चाहते कि इसका एंथर उस स्टिग्मा से फ्यूज हो, वहाँ पे एंथर जो है वो जो आपके पोलन ग्रेन है वो उसी पिस्टल में चले जाए, तो आपको करना पड़ेगा क्या, इमैस्कुलेशन पर बिफोर डेहिसेंस। ऐसा ना हो कि मैच्योर हो गया तब काटने, नहीं, ठीक है। उसके बाद इमैस्कुलेटेड फ्लावर जो है, उसके बाद जब वो इमैस्कुलेशन हो गया तो उसको बैगिंग करना है। बैगिंग के लिए आप बटर पेपर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। When the stigma of bagged flower attain the receptivity, तो आप बैक कर दो पहले, जैसे ही वो मैच्योर हुआ, अगर दोनों एक साथ मैच्योर होते हैं तब तो गड़बड़ हो जाएगा काम, ठीक है। ये मैंने आपको पहले पढ़ा है कि जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है उनका मैच्योरिटी का टाइम एक साथ हो सकता है यार, ठीक है। तो पहले एंथर को काट, जब मैच्योर नहीं हो तभी एंथर को काट दो, तो फीमेल भी मैच्योर नहीं हुई होगी, पर बैक करके रखो, क्या पर आपको थोड़ी पता है एक आध दिन इधर उधर हुआ पोलन ग्रेन आ गया तो खेल तो जाना है। तो जब तक आपका पिस्टल मैच्योर नहीं होता उसको बैक करके रखो, जैसे ही मैच्योर हुआ वैसे ही बैग हटा दो, पोलन ग्रेन डस्ट करो और फिर से मैच्योर कर दो, डन हो गया इतना बार रीबैग, और उसके बाद धीरे धीरे इसमें फ्रूट डेवलप होने दे रहा है। If the female parent produce unisexual flower तब तो कोई टेंशन नहीं, इमेस्कुलेशन की जरूरत नहीं है। Female flower are bagged before the flower open, ठीक है, हमेशा याद रखिए फीमेल फ्लावर बड जो है, ध्यान से समझो, हमें अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, फीमेल और मेल वाला अलग अलग है, तब कोई टेंशन नहीं, इमेस्कुलेशन नहीं करना है, स्टेमन नहीं काटना है। पर ये याद रखना है फीमेल फ्लावर को बैग करके रखो और तब तक बैग नहीं खोलना जब तक कि वो बर्ड से थोड़ा सा खिल नहीं जाता, जैसे ही खिलेगा उसके ऊपर पोलन ग्रेन डाल दो, ठीक है। व्हेन द स्टिग्मा बिकम, अच्छा बैग करके रखने का कारण यह है कि आपको दो चार दिन भी अगर आगे पीछे हो गया और पोलन ग्रेन आ गया तब तो खेल हो जाना है, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। When the stigma become receptive, जैसे स्टिग्मा रिसेप्टिव होगा पॉलिनेशन, हमको क्या करना है, पोलन ग्रेन को डस्ट करना है, उसे रीबैक कर देना है, ठीक है बच्चों। सो आज हम लोगों ने सीखा द पोलन पिस्टल इंटरैक्शन, ठीक है। पूरे एनसीईआरटी, एनसीईआरटी में इसीलिए तेज चलाती हूँ क्योंकि ऑलरेडी हम वो सारी चीजें पढ़ चुके हैं, पर फिर भी आपको लगता है कि एनसीईआरटी नहीं पढ़ा, एनसीईआरटी हुई हुई हाय तौबा करते हो, धूम तनाना करते रहते हो, तो इससे अच्छा मैं सोचती हूँ कि एनसीईआरटी चलो पढ़ा देती हूँ। पर एनसीईआरटी पढ़ा देती हूँ इसका मतलब ये है कि ऑलरेडी मैं पहले बोर्ड में वो एक्सप्लेन करती हूँ, फिर मैं स्लाइड्स वही लाती हूँ, फिर मैं एनसीईआरटी वही पढ़ाती हूँ। तो अगर तीन बार में भी समझ नहीं आता तो लेक्चर को धीरे करके देखो। हालांकि मैं एक ही चीज को इतने बार बोलती हूँ कि लोग बोलते हैं टेन एक्स में देखो, टेन एक्स में देखो, टेन एक्स होता तो देख सकते थे आप, पर लेक्चर को जितना धीरे देखोगे वो धीरे धीरे आपके दिमाग में, जैसे आपको याद होगा कि मम्मियाँ घर पे घी बनाती हैं तो धीरे धीरे घी को छाना जाता है, जब तक घी को पूरा नहीं छान लिया जाता मम्मी उसके पीछे लगी रहती है। यहाँ पर भी वैसी है कि धीरे धीरे जब बोलूंगी तो दिमाग में जल्दी ऑब्जर्व हो, एब्जॉर्ब होगा, ठीक है। सो आज मैंने आपको पढ़ा है pollen pistil interaction and the artificial hybridization. एक और टॉपिक मुझे इस लेक्चर में लेना था but it is too long, एक घंटे का हो गया, इसलिए मैं और, और आगे नहीं पढ़ा रही हूँ। So this is all about the two topics. Next class में मैं डबल फर्टिलाइजेशन के बारे में आपसे बात करूंगी। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे मेरे बेहतरीन शानदार जबरदस्त लेक्चर आपको मिलते रहें, you can visit the website of the Magnet Brains. आपको सिर्फ magnet brain dot com type करना है, class 12 पे क्लिक करना है बच्चों, आपको मेरी फोटो दिखेगी, फोटो पे क्लिक करोगे तो लिस्ट निकलेगी, वॉच नाउ पे करोगे तो पहला लेक्चर खुल जाएगा। आपको ये सारे लिस्ट दी हुई है। If you want to see the lecture of sexual reproduction in flowering plant, you can click the chapter name और आपको पूरी लिस्ट मिल जाएगी, आपके लेक्चर शुरू हो जाएंगे। आप वॉच नाउ पे क्लिक करिएगा, फर्स्ट लेक्चर से खुलेगा, नेक्स्ट वीडियो करते जाइएगा, नेक्स्ट नेक्स्ट आते जाएंगे। कभी भी लेक्चर को स्किप करके मत देखिए, क्योंकि मैं हमेशा सीक्वेंस वाइज लेक्चर पढ़ाती हूँ, कभी भी कुछ भी उठा के घुसा के पढ़ाना नहीं शुरू करती हूँ। अगर आपको मेरे अच्छे लेक्चर लगते हैं तो नेक्स्ट क्लास में हम जरूर मिलेंगे बच्चों विद द डबल फर्टिलाइजेशन। बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक है, नीट के एग्जामिनेशन में डेफिनेटली इससे क्वेश्चन आता ही आता है। तो अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक थैंक यू सो मच बच्चों एंड बाय बाय।